उठी। बजने दो। विमल बोला। नीलम ने सहमति में सिर हिलाया। तभी कॉल बैल भी बज उठी। ऐसे कैसे कटेंगे तीन दिन, नीलम असहाय भाव से बोली। काटने ही होंगे। अब फोन उठाऊं या जाकर दरवाजा खोलूं? फोन बजने दो। दरवाजा खोलो। नीलम दरवाजे की ओर बढ़ गई। विमल ने हिचकिचाते हुए रिसीवर उठाया। आखिर यूँ घंटी बजने देना भी ठीक नहीं था। जरूरी नहीं था कि कॉल पहले वाली औरत की ही होती। कॉल उनके मतलब की भी हो सकती थी। हल्लो, वह बोला। यह मिसेस सिंह का नंबर है? दूसरी ओर से किसी स्त्री ने सावधानी से पूछा। आपने पहले भी फोन किया था कांताबाई के लिए? हाँ। आपको बताया नहीं गया था कि यह रॉन्ग नंबर है? विमल कर्कश स्वर में बोला, यह बांद्रा पुलिस स्टेशन का नंबर है। यह पहले किसी मिसेस सिंह का नंबर था, लेकिन अब नहीं है। अब मिसेस सिंह का क्या नंबर है? यह मिसेस सिंह से ही पूछना। कौन से नंबर पर फोन करके? विमल ने रिसीवर पटक दिया। फिर उसका ध्यान मुख्य द्वार की तरफ गया। नीलम दरवाजा खोल रही थी। वह बेडरूम की चौखट पर पहुँच गया। इस बार एक नई औरत आई थी। वह भी मिसेस सिंह की तलबगार थी। नीलम ने उसे बताया कि मिसेस सिंह दो तीन दिन के लिए पूना चली गई थीं। उसने यह भी बताया कि वह मिसेस सिंह की बहन थी। आपके फ्रिज में हमारा आइसक्रीम का डोंगा पड़ा है। वह औरत बड़े शिष्ट भाव से बोली, जरा दे दीजिए। आपका डोंगा? नीलम सकपकाई। जी हाँ, शीशे का बड़ा सा डोंगा है। आजकल हमारा फ्रिज खराब है, इसलिए कल वह डोंगा मैं आपके यहाँ रख गई थी। आज हमारे यहाँ कुछ मेहमानों का लंच है। अब उन्हें आइसक्रीम सर्व करनी है। अब मुझे क्या पता था कि वह आपका डोंगा था। क्यों? क्या हुआ? क्या टूट गया? नहीं, टूटा तो नहीं, लेकिन आज सुबह हमारा फ्रिज भी खराब हो गया था। हमने फ्रिज को मैकेनिक के पास भेजना था, इसलिए हमने उसका सारा सामान निकालकर बाहर रख दिया था।
नीलम ने देखा, मिसेस साराभाई फिर अपने फ्लैट के दरवाजे पर प्रकट हो गई थी और बड़े गौर से सारा वार्तालाप सुन रही थी। यानी कि हमारा डोंगा भी सुबह से फ्रिज से बाहर पड़ा है। जी हाँ। सत्यानाश। अब हम अपने मेहमानों को क्या खिलाएँगे? अब मैं क्या बताऊँ? आपको बताना तो चाहिए था कि आपका भी फ्रिज खराब हो गया है। मुझे क्या पता था उसमें आपका भी कोई सामान पड़ा था। नीलम झुंझलाई। अब मैं मेहमानों को डेजर्ट में क्या खिलाऊं? और मैं उन्हें कहकर आई हूं कि मैं आइसक्रीम का डोंगा लेने जा रही हूं। नीलम खामोश रही। अब लाइए तो सही हमारा डोंगा। नीलम डाइनिंग टेबल पर जमा फ्रिज से निकाले सामान में मौजूद शीशे का इकलौता डोंगा उठा लाई। उसने डोंगा औरत को सौंप दिया। उसने डोंगे का ढक्कन उठाया तो उसकी सूरत पर ऐसे भाव आए जैसे उसने अपने किसी नजदीकी रिश्तेदार का मरा हुआ मुंह देखा हो। आइसक्रीम लस्सी बनी हुई थी। लस्सी में फ्रूट के टुकड़े तैर रहे थे। उसने नीलम पर यही मेहरबानी की कि डोंगा उसके सिर पर नहीं पटका। आंखों से भाले बर्छियां बरसाती हुई और बुरी तरह से पांव पटकती हुई वह वहां से विदा हो गई। इसके घर में जो फ्रिज है। मिसेस साराभाई अपने फ्लैट के दरवाजे से ही बोली, उसे कोई कबाड़ी भी नहीं खरीदने वाला। तीन साल से खराब है। उसे ठीक कराने की जगह तीन साल से उसके खराब होने का हवाला देकर ये लोग दूसरों के फ्रिज इस्तेमाल कर रहे हैं। नीलम बड़े संकोचपूर्ण ढंग से हंसी। लेकिन सुबह तो तुम्हारा फ्रिज ठीक था। तुम तो उसे डिफॉस्ट कर रही थी। मैंने खुद उसे चलता देखा था। हाँ, लेकिन बाद में पाता नहीं क्या हुआ कि एकाएक ही बिगड़ गया। कंप्रेशर चलता ही नहीं। ओह! नीलम ने दरवाजा बंद कर लिया। वह वापस बेडरूम में लौटी। लगता है। वह भुनभुनाई, तुम्हारी बीवी इस इमारत की हाउसवाइफ्स की किसी यूनियन की प्रधान थी और सोशल सर्विस का जरूर कोई मेडल भी हासिल कर चुकी थी। विमल जबरन मुस्कराया। हमारा इतना एक्सपोजर हमारे लिए कोई समस्या न खड़ी कर दे। जो होगा देखा जाएगा। पहली तारीख तक हिलना हमने भी नहीं यहां से। ठीक है। नीलम गहरी सांस लेकर बोली। वे दोनों बेडरूम में जा लेटे और सो जाने की कोशिश करने लगे।
लेकिन टेलीफोन बज उठने या कॉल बेल बज उठने के सस्पेंस में दोनों में से किसी को भी नींद न आई। सुरजीत कौर की लाश रेफ्रिजरेटर में बंद पड़ी रही। रेफ्रिजरेटर चलता रहा। Asterisk asterisk asterisk. शाम को एक नई पेचीदगी पैदा हो गई। दिन ढलते ही सारे इलाके की बिजली गुल हो गई। रेफ्रिजरेटर बंद हो गया। पहले वे इसी इंतजार बैठे रहे कि अस्थायी तौर पर पीछे से बिजली बंद की गई थी, जो कि जल्दी ही चालू कर दी जाने वाली थी। लेकिन जब एक घंटा बीत गया और बिजली न आई तो वे घबराने लगे। नीलम ने किचन में से एक मोमबत्ती तलाश करके जला ली थी। उसी की रोशनी में विमल ने उस इलाके की बिजली की शिकायतें देखने वाले दफ्तर का नंबर तलाश किया और उस पर टेलीफोन किया। मालूम हुआ कि उस इलाके का फीडर ट्रांसफार्मर एकाएक जल गया था, जिसकी वजह से कम से कम चार पाँच घंटे तक तो इलाके की बत्ती चालू हो पाने का सवाल ही नहीं था, उससे ज्यादा वक्त भी लग सकता था। विमल ने रिसीवर रख दिया और वह मनहूस खबर नीलम को सुनाई। सत्यानाश! नीलम के मुंह से निकला। विमल खामोश रहा। उसके चेहरे पर गहन चिंता के भाव थे। अब क्या होगा? नीलम ने पूछा। लाश को यहां से निकालकर कहीं ठिकाने न लगाया तो बहुत बुरा होगा। ऐसा कैसे करेंगे हम? पता नहीं कैसे करेंगे, लेकिन कुछ तो करना ही होगा। नीलम खामोश हो गई। विमल सोच में पड़ गया। बहुत विकट समस्या थी। चलते रेफ्रिजरेटर में भी तीन दिन तक लाश का सलामत रह पाना उसे संदेहजनक लग रहा था। बंद में तो वह अब तक सड़ने भी लगी हो तो कोई बड़ी बात नहीं थी। तुरंत कुछ किया जाना निहायत जरूरी था। फिर वह कपड़े बदलने लगा। रिवॉल्वर उसने पतलून की बेल्ट में खोस ली और कोट के बटन ऊपर से बंद कर लिए। कुछ अतिरिक्त गोलियां उसने कोट की भीतरी जेब में रख लीं। कहाँ जा रहे हो? नीलम व्याकुल भाव से बोली। लाश के ही किसी इंतजाम की फिराक में जा रहा हूं। विमल बोला, मेरे लौटने से पहले तुम डाइनिंग टेबल पर पड़ा सारा सामान और फ्रिज के शेल्फ किचन में कहीं रख देना। लेकिन और होशियारी से घर में बैठना। यहां मैंने क्या होशियारी दिखानी है? फ्लैट को ताला लगाकर हम दोनों चलते हैं। क्या फायदा? मुझे नहीं पता। मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। क्यों? मुझे यहां डर लग रहा है।
बल्ले, तो अब तुम्हें भी डर लगने लगा है। मजाक मत करो। अंधेरे में यह फ्लैट मुझे भूत बसेरा मालूम हो रहा है। मुझे लगता है कि तुम्हारे यहाँ से जाते ही तुम्हारी बीवी रेफ्रिजरेटर से बाहर निकलेगी और मेरी गर्दन दबोच लेगी। तुम पागल हो गई हो। पागल ही सही, लेकिन मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी। मैं यहाँ लाश के साथ अकेली नहीं ठहरूंगी। ठीक है, चलो। नीलम तैयार होने लगी। उसके तैयार होने तक विमल से डाइनिंग टेबल का सारा सामान किचन में पहुंचा दिया। फिर उन्होंने मोमबत्ती बुझाई और फ्लैट को मजबूती से ताला लगाकर नीचे पहुंचे। वे टैक्सी स्टैंड पर पहुंचे। वहां से नीलम ने मालूम किया कि टेम्पो कहां से मिल सकता था। जो स्थान उन्हें बताया गया, एक टैक्सी पर ही सवार होकर वो लोग वहां पहुंचे। वहां एक टेम्पो वाले को उन्होंने बताया कि एक बड़ा रेफ्रिजरेटर सांताक्रूज एयरपोर्ट के पास ले जाना था और यह कि रेफ्रिजरेटर को दूसरे माले से उतारने के लिए लेबर की भी जरूरत थी। कुछ देर भावताव चला, फिर सौदा पट गया। टेम्पो वाले का एक आदमी अपना था, दो उसने अड्डे से पकड़ लिए। सब लोग टेम्पो पर सवार हो गए। टेम्पो हिल रोड पर रूपाबाई मेंशन के सामने आकर रुका। इलाके में तब भी अंधेरा था। सब लोग दूसरी मंजिल पर पहुंचे। नीलम ने फ्लैट का ताला खोला। मिसेस साराभाई के फ्लैट का दरवाजा भी खुला और वह चौखट पर प्रकट हुई। छोटी से छोटी आवाज सुन लेने के लिए प्रशिक्षित उसके कान इतने ढेर सारे कदमों की आहट भला कैसे न सुन पाते। अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर उसने पहले नीलम की सूरत पहचानी और फिर बोली, क्या बात है? कुछ नहीं, नीलम बड़े सहज भाव से बोली, बिगड़ा हुआ रेफ्रिजरेटर मरम्मत के लिए ले जा रहे हैं। जल्दी क्या थी? अपनी बहन को आ जाने देती, वो किस लिए? तुम इस शहर में नई हो, या तो किसी ऐसी उल्टी सीधी जगह फ्रिज दे आओगी जहां ठीक से मरम्मत नहीं होती होगी, और या फिर उजरत में ठगी जाओगी। कोई बात नहीं, फ्रिज मुझसे बिगड़ा है, इसलिए मैं इसे बहन जी के लौटने से पहले ठीक करा लेना चाहती हूं। यह तो इत्तफाक है। फ्रिज मिसेस सिंह के होते भी बिगड़ सकता था, लेकिन नहीं बिगड़ा। कोई बात नहीं आंटी, दस बीस रुपए फालतू ही तो लग जाएंगे, हम अफोर्ड कर सकते हैं। हमारे ये बहुत पैसे कमाते हैं।
क्यों नहीं? क्यों नहीं? नीलम फ्लैट में दाखिल हो गई। विमल ने मोमबत्ती जला दी थी। उसने फ्लैट में से एक एयरबैग तलाश किया। उसमें उसने अपनी बंधी बंधाई पगड़ी, फिफ्टी, दाढ़ी मूछ और एक छोटा सा शीशा रख लिया और कंधे पर टांग लिया। फिर उसने रेफ्रिजरेटर का प्लग वोल्टेज स्टेबलाइजर के सॉकेट से निकाल दिया। चार जन ने रेफ्रिजरेटर को उठाया। ड्राइंग रूम की चौखट पर पहुँचते पहुँचते एक मजदूर कह ही बैठा, तौबा। यह तो बहुत भारी है। इसमें क्या पत्थर भरे हैं, बाप? किचन का सामान ही है, भाई विमल सकपकाए स्वर में बोला। सामान तो निकाल लो, साहब। टेंपो वाला बोला। नहीं निकाल सकते, विमल खेदपूर्ण स्वर में बोला, इसकी चाबी खो गई है। अंधेरे में उसे ढूंढना मुहाल है और फ्रिज आज ही हमने सांताक्रुज पहुंचाना है। अपने फ्लैट के दरवाजे की चौखट पर खड़ी मिसेस साराभाई के कान खड़े हो गए। क्या माजरा था? उसके आदतन खुराफाती दिमाग ने सोचा। वे लोग फ्रिज के साथ सावधानी से सीढ़ियाँ उतर रहे थे। विमल सावधान की मुद्रा में उन पीछे चल रहा था और कभी जरूरत महसूस करता था तो सहारा भी लगा देता था। नीलम ने फ्लैट को ताला लगा दिया। वह बाकी लोगों के पीछे जाने को वापस घूमी तो मिसेस साराभाई ने उसे आवाज दी, सुनो। आकर सुनूँगी, आंटी, नीलम व्यस्तता जताती हुई बोली, अभी जरा जल्दी है। अरे, जरा तो रुको। अगर टेलीफोन करना है तो बेशक फ्लैट की चाबी रख लो। नहीं नहीं। वह बात नहीं। तो फिर मैं लौटकर बात करूँगी। तुम लौटोगी? क्यों नहीं लौटूँगी? नीलम हैरानी जताती हुई बोली, लौटूँगी नहीं तो और कहाँ जाऊँगी? मिसेस साराभाई चुप हो गई। नीलम बाकी लोगों के पीछे लपकी। सब लोग रेफ्रिजरेटर के साथ नीचे पहुँचे। रेफ्रिजरेटर टेंपो में लाद दिया गया। तीन मजदूर पीछे रेफ्रिजरेटर के साथ उसको थामकर बैठ गए। विमल और नीलम आगे ड्राइवर के साथ बैठे। टेंपो में सवार होने से पहले नीलम ने एक निगाह इमारत पर ऊपर की तरफ डाली। मिसेस साराभाई अपने फ्लैट की बालकनी में खड़ी थी और टेंपो को ही देख रही थी। अंधेरे में भी नीलम ने उसे साफ पहचाना।
टेंपो एक झटके के साथ वहां से रवाना हो गया। वे सांताक्रुज पहुंचे। विमल ने एयरपोर्ट से परे एक्सप्रेस हाईवे पर ही टेंपो रुकवा लिया। बस यहां उतार दो, विमल बोला, आगे इसे इंडियन एयरलाइंस की पिकअप वैन ले जाएगी। टेंपो वाले ने सहमति में सिर हिलाया। मजदूरों ने रेफ्रिजरेटर को सड़क के किनारे फुटपाथ पर रख दिया। विमल ने उनका भाड़ा चुकाकर उन्हें विदा कर दिया। मतलब? नीलम असमंजसपूर्ण स्वर में बोली। मतलब अभी समझ जाओगी, विमल बोला, अब तुम यहाँ फ्रिज के पास खड़ी हो वो। मैं कहीं और से कोई दूसरा टेंपो पकड़कर लाता हूँ। नीलम ने सहमति में सिर हिलाया। विमल वहां से विदा हो गया। थोड़ आगे जाकर उसने वापस घूमकर देखा। रात के समय तेज वाहनों वाली चलती सड़क के किनारे कद में अपने से बड़े रेफ्रिजरेटर के साथ अकेली खड़ी नीलम बड़ी अजीब लग रही थी। Asterisk asterisk asterisk. Mrs Sarabhai का पति बसंत साराभाई उतना ही दुबला पतला था जितनी कि मिसेस साराभाई मोटी थी और उतना ही धीर गंभीर था जितनी कि मिसेस साराभाई वाचाल थी। वह स्थानीय एल्फिंस्टन कॉलेज में सीनियर प्रोफेसर और हेड ऑफ फिजिक्स डिपार्टमेंट था और मिसेस साराभाई मुश्किल से मैट्रिक पास थी। उनकी इकलौती औलाद एक लड़का कनाडा में नौकरी करता था और वे बांद्रा उस फ्लैट में अकेले रहते थे। प्रोफेसर साहब साधारणतया आठ बजे तक घर आ जाते थे, लेकिन उस रोज वे दस बजे के करीब घर पहुंचे। सारे इलाके में रोशनी तब भी नहीं थी। मिसेस साराभाई ने उन्हें पानी पिलाया, उसके कपड़े तब्दील करवाने में उनकी मदद की और फिर किचन में चली जाने की जगह, जैसे कि वह साधारणतया करती थी, वह उनके सामने बैठ गई। प्रोफेसर साहब ने मोमबत्ती की रोशनी में अपनी बीवी के अत्यंत गंभीर और परेशान हाल चेहरे को देखा तो सशंक स्वर में बोले, क्या बात है? कोई बुरी खबर है? नहीं, मिसेस साराभाई बोली। तो फिर यूं उल्लूसा नक्शा क्यों ताने हुए हो? मुझे एक बात बताओ। पहले तुम मुझे एक बात बताओ। क्या आज खाना बनाया है या नहीं? बनाया है, अभी परोसती हूं, लेकिन पहले मेरी बात सुनो।
तुम्हारी बात इतनी जरूरी है कि उसे सुनाए बिना तुम मुझे खाना नहीं दोगी? उल्टा सीधा मत बोलो। जो मैं कहने जा रही हूं उसे गौर से सुनो। अच्छी बात है, बोलो। सुन रहा हूं मैं। सामने मिसेस सिंह के फ्लैट में ताजा ब्याहा हुआ जोड़ा आया है। लड़की अपने आप को मिसेस सिंह की छोटी बहन बताती है। बताती है क्या मतलब? क्या हकीकत में नहीं है? सुनते जाओ, बीच में मत बोलो। अच्छा। जब से वे लोग सामने फ्लैट में आए हैं तब से मिसेस सिंह दिखाई नहीं दी है। वे कहते हैं कि अपने पति की पेंशन के चक्कर में मिसेस सिंह को एकाएक पूना जाना पड़ गया है। तो क्या बड़ी बात है इसमें? मिसेस सिंह की बहन की ताज़ी ताज़ी शादी हुई है। वे लोग हनीमून मनाने पंजाब से यहाँ आए हैं। लेकिन मिसेस सिंह तो पिछले दो साल से एक दिन के लिए भी कहीं नहीं गई। क्या यह बात तुम्हें अजीब नहीं लगती कि मिसेस सिंह अपनी सगी बहन की शादी में शामिल होने न गई हो? नहीं लगती। मिसेस सिंह की अपने माँ बाप से नहीं बनती होगी या कोई और वजह होगी। और वजह क्या? शायद मिसेस सिंह की छोटी बहन ने लव मैरिज की हो। एकाएक बिना किसी को खबर किए। यह तो वह कहती थी। मिसेस साराभाई के मुंह से निकला। कौन? नीलम। नीलम कौन? मिसेस सिंह की छोटी बहन। क्या कहती थी वह? कि उसने लव मैरिज की थी, अपनी बिरादरी से बाहर। उसका पति सिख नहीं है। फिर अपनी शंक का समाधान तो तुमने खुद ही कर लिया। अभी आगे सुनो। अभी और भी शंकाएं हैं, सुनो तो। आज मुझे खाना नसीब होता नहीं दिखाई देता, अब सुनो भी या अपनी हाके जाओगे। वह झल्लाकर बोली। सुन तो रहा हूं, तुम कुछ कहो भी तो सही। मैं सुबह उनके यहां टेलीफोन करने गई थी। उन लोगों रेफ्रिजरेटर का सारा सामान उसमें से निकालकर डाइनिंग टेबल पर रखा हुआ था। मेरे पूछने पर नीलम ने मुझे बताया कि रेफ्रिजरेटर की सफाई कर रही थी। तो क्या बुरा कर रही थी? घर के कामकाज में जरूरी थोड़े ही है कि हर कोई तुम्हारी तरह लापरवाह हो।
हनीमून के लिए बंबई आई कोई लड़की बंबई में कदम रखते ही यूँ ऊटपटांग घरेलू कामों में जुट जाएगी। तब जुट जाएगी जबकि वह फ्लैट में अपने पति के साथ अकेली हो। अगर बहुत सुघड़ होगी तो जुट जाएगी। शांताबाई, तुम्हें मालूम नहीं है। पंजाबी औरतें घर के कामकाज में बहुत मुस्तैद होती हैं। होती होंगी, लेकिन मूर्ख भी। वो कैसे? वह रेफ्रिजरेटर को डिफ्रॉस्ट करने लिए उसे खाली किए बैठी थी, लेकिन बिजली का स्विच चालू था। अरे, वह भूल गई होगी बिजली का स्विच ऑफ करना, बेचारी की नई नई शादी जो हुई है। तुम्हें अपना याद नहीं, जब तुम्हारी नई शादी हुई थी तो तुम क्या कुछ नहीं भूल जाया करती थी। यह बात मैंने भी उसे कही थी, ऐसे ही कही थी। शांताबाई, प्रोफेसर साहब आहत भाव से बोले, जब हर सवाल का वाजिब जवाब तुम्हारे अपने ही पास है और तुम ऐसे जवाब भी इस्तेमाल कर चुकी हो तो अब मेरे कान क्यों खा रही हो? अभी आगे सुनो। शांताबाई ने आदेश दिया। अभी और भी सुनना है। हाँ, बोलो, और भी बोलो। रेफ्रिजरेटर आधे घंटे में डिफ्रॉस्ट हो जाता है और दस मिनट में उसकी झाड़पोंछ हो जाती है, लेकिन दोपहर तक भी उन्होंने उसे दोबारा चालू नहीं किया था। तुम्हें कैसे मालूम? चौथे माले की सावित्री का आइसक्रीम का डोंगा उनके रेफ्रिजरेटर में पड़ा था। दोपहर बाद जब वह उसे लेने आई थी तो वह तब भी रेफ्रिजरेटर से बाहर डाइनिंग टेबल पर पड़ा था। उसको वापस फ्रिज में न रखने की नीलम ने कोई वजह तो बताई होगी। वह कहती थी कि फ्रिज एकाएक खराब हो गया था। तो ठीक कहती होगी। इतनी मामूली सी बात में भी कोई झूठ बोलना जरूरी होता है। लेकिन जो फ्रिज चल ही नहीं रहा था, जो डिफ्रॉस्टिंग के लिए ऑफ किया हुआ था, वह खराब कैसे हो गया? होगी कोई वजह। आजकल चीज बिगड़ते पता लगता है। अब आगे सुनो। हे भगवान, अभी भी आगे सुनो। हाँ, मिसेस साराभाई ने हुक्म दंदनाया। सुनाओ। प्रोफेसर साहब असहाय भाव से बोले। सुनाओ। फिर शाम ढलते ही एकाएक सारे इलाके की बत्ती चली गई। टू जो रेफ्रिजरेटर सुबह से खराब था, बत्ती चली जाने के बाद एकाएक उन्हें उसे मरम्मत के लिए ले जाना सूझा।
अंधेरे से वे लोग बोर हो रहे होंगे, खुद मेरा अंधेरे में दिल घबरा रहो है, वह काम उन्होंने कभी तो करना ही था। उन्होंने सोचा होगा, क्यों न अभी कर डालें। कबूल। लेकिन वह रेफ्रिजरेटर, जिसका सारा सामान मैं अपनी आँखों से उससे बाहर डाइनिंग टेबल पड़ा देखा था, चार आदमियों से, चार हट्टे कट्टे मज़बूत आदमियों से उठाए नहीं उठ रहा था। इस बार प्रोफेसर साहब सकपकाए। उनकी रीढ़ की हड्डी एकाएक सीधी हो गई और वे सावधान की मुद्रा में तनकर बैठ गए। और सुनो, जब एक मजदूर ने शिकायत की कि रेफ्रिजरेटर बहुत भारी था तो नीलम का मर्द बोला कि वे रेफ्रिजरेटर के भीतर का सामान निकाल नहीं सकते थे, क्योंकि रेफ्रिजरेटर का ताला लगा हुआ था और उसकी चाबी उनके फ्लैट में कहीं इधर-उधर रखी गई थी, जिसे कि अंधेरे में ढूंढना मुहाल था। अच्छा, ऐसा कहा उसने? और मैंने अपने कानों से यह सुना था कि वे रेफ्रिजरेटर को मरम्मत के लिए सांताक्रुज ले जा रहे थे। अब तुम मुझे यह बताओ प्रोफेसर साहब कि बांद्रा में क्या रेफ्रिजरेटर की मरम्मत करने वालों की कमी है? प्रोफेसर साहब सोच में पड़ गए। जवाब दो। मिसेस साराभाई चैलेंज भरे स्वर में बोली, तुम कहना क्या चाहती हो? मैं कुछ नहीं कहना चाहती। तुम मेरे से कहीं ज्यादा पढ़े लिखे और ज्यादा समझदार आदमी हो। तुम बोलो, तुम क्या कहना चाहते हो? प्रोफेसर साहब कुछ क्षण खामोश रहे, फिर एकाएक उनके नेत्र फैल गए और वे आतंकित स्वर में बोले, शांताबाई, तुम यह तो नहीं कहना चाहती कि उन लोगों ने मिसेस सिंह की हत्या कर दी थी और उसकी लाश रेफ्रिजरेटर बंद की हुई थी? क्या ऐसा नहीं हो सकता? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? अगर उन लोगों का उद्देश्य मिसेस सिंह की हत्या ही करना था तो हत्या करने के बाद तक बाद ही नहीं, बल्कि बहुत बाद तक उनका फ्लैट में ठहरे रहना क्यों जरूरी था? उनके लिए लाश को फ्रिज में बंद करना क्यों जरूरी था? मुझे क्या मालूम? अपने खुराफाती दिमाग पर जोर दो, कोई जवाब सूझ जाएगा। फिर लगे मेरा मजाक उड़ाने। मैं तुम्हारा मजाक नहीं उड़ा रहा, मैं तुमसे एक सवाल कर रहा हूं। अगर वे लोग मिसेस सिंह के कोई रिश्तेदार नहीं थे और उनके यहाँ आने के पीछे उनका इकलौता उद्देश्य मिसेस सिंह की हत्या करना था तो हत्या कर चुकने के बाद भी वे फ्लैट में टिके क्यों रहे? उन्होंने लाश को फ्रिज में बंद करके फ्लैट से निकालने का निहायत खतरनाक और पेचीदा तरीका क्यों इस्तेमाल किया थी?
मैंने यह कब कहा कि फ्रिज में मिसेस सिंह की लाश? मिसेस साराभाई हड़बड़ाई। अच्छा। नहीं कहा? नहीं कहा। मैंने तो सिर्फ पूछा था कि क्या ऐसा नहीं हो सकता था। अगर यह बात नहीं थी तो फिर तुम ही बताओ कि और क्या बात हो सकती थी जिसकी वजह से फ्रिज चार आदमियों से उठाए नहीं उठ रहा था। चोरी का माल। मिसेस साराभाई के मुंह से निकला। क्या? मेरे ख्याल से वे दोनों कोई चोर थे जो मिसेस सिंह की गैर हाजिरी में उसके फ्लैट में घुसे थे। उन्होंने फ्रिज को खाली करके फ्लैट का सारा कीमती सामान उसमें भर लिया था। फिर यह जाहिर किया था कि फ्रिज खराब हो गया था और उसकी मरम्मत कराने के बहाने वे उसे यहां से ले गए थे। तुम पहले यह फैसला करो कि सामने फ्लैट में चोरी हुई है या कत्ल हुआ है। कुछ न कुछ तो हुआ ही है। यानी कि जो होना था वो हो चुका है। हाँ। जब सांप निकल गया तो फिर अब लकीर क्यों पीट रही हो? मेरे ख्याल से हमें पुलिस को खबर करनी चाहिए। किस बात की? चोरी की या कत्ल की? दोनों में से एक बात की। यो दोनों की। तुम्हारे ख्याल से अब वे लोग यहां नहीं आने वाले? सवाल ही नहीं पैदा होता। जो कुछ करने वे यहां आए थे उसे कामयाबी से अंजाम दे चुकने के बाद वे अब क्यों आएंगे यहां? प्रोफेसर साहब सोच में पड़ गए। उस छोकरी ने तो मेरे सर फ्लैट की चाबी तक मढ़ने की कोशिश की थी। अगर उनका लौटने का इरादा होता तो क्या वह फ्लैट की चाबी मुझे सौंप जाने की कोशिश करती? यह क्या बात हुई? मिसेस साराभाई ने बात बताई। हूं प्रोफेसर साहब इस बार गंभीर स्वर में बोले, शांताबाई, फर्ज करो तुम्हारी धारणा सही है। फर्ज करो सामने वाले फ्लैट में या चोरी हुई है या कत्ल हुआ है या दोनों हुए हैं या कोई और ऐसा अपराध हुआ है जिसे मिसेस सिंह के कथित रिश्तेदार कामयाबी से अंजाम दे चुके हैं और यहां से खिसक चुके हैं। ठीक ठीक, मिसेस साराभाई ने स्वीकार किया। इस लिहाज से तो वे यहां वापस लौटकर नहीं आने वाले। सवाल ही नहीं पैदा होता उनके लौटकर आने का। लेकिन अगर वो आ गए तो? वे हरगिज नहीं आने वाले। अपना मतलब हल करके एक बार यहां से खिसक जाने के बाद अब क्या करने आएंगे वो यहां? मैं कहता हूं अगर वो आ गए तो? वो नहीं आएंगे।
बेवकूफों जैसी अपनी जिद छोड़ो और मेरे सवाल का जवाब दो। अगर वे लौटकर आ गए तो? मिसेस साराभाई को जवाब नहीं सूझा। तो कबूल करो कि दूसरा मतलब यह होगा कि तुम्हारी सारी धारणाएँ बेबुनियाद थीं और तुम्हारे खुराफाती दिमाग की गैरजरूरी उपज थी। वह खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला। शांताबाई, हमने पुलिस को खबर की और बात कुछ भी निकली तो जानती हो हमारी कितनी खिल्ली उड़ेगी, तभी एकाएक सारे फ्लैट की बत्तियाँ जल उठीं। शुक्र है प्रोफेसर साहब ने चैन की गहरी सांस ली, अंधेरे में तो मेरा दम घुट रहा था। लेकिन अगर वे न लौटे, तब तो तुम पुलिस को खबर करोगे? हाँ, ज़रूर करूँगा। एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते करूँगा, एक पढ़ा लिखा समझदार आदमी होने के नाते करूँगा। और उसके लौटने का इंतज़ार कब तक करोगे? मिसेस साराभाई के स्वर में व्यंग्य का पुट आ गया। अगले हफ़्ते तक। शांताबाई, खाना तो खिला दो। उसके बाद कहोगी तो मैं सीधा पुलिस स्टेशन ही चला जाऊँगा। ठीक है। वह बोली और अपने स्थान से उठी। तभी बाहर सीढ़ियों पर पड़ते कदमों की आहट हुई। किचन की तरफ़ बढ़ती मिसेस साराभाई ठिठक गई। वह फौरन फ्लैट के मुख्य द्वार की तरफ़ बढ़ी। प्रोफेसर साहब एक क्षण हिचकिचाए, फिर वे भी उठकर उसके पीछे हो लिए। मिसेस साराभाई ने हौले से दरवाज़ा खोला। उसने सावधानी से बाहर झांका। उसे सामने फ्लैट के ताले को चाबी लगाती हुई नीलम दिखाई दी। विमल उसके समीप खड़ा दरवाज़ा खुलने का इंतज़ार कर रहा था। ये तो लौट आए। मिसेस साराभाई के मुँह से निकला। यही हैं वो लोग जो तुम्हें हत्यारे और चोर लग रहे थे। प्रोफेसर साहब भी बाहर झांकते हुए हौले से फुसफुसाए। हाँ। मिसेस साराभाई ने कबूल किया। प्रोफेसर ने दरवाज़ा बंद कर दिया और अपनी बीवी को बाह पकड़कर दरवाजे से परे घसीट लिया। शर्म करो, शांताबाई। वे उसे झिड़कते हुए बोले, क्या हो गया है तुम्हारी अक्ल को? क्या हो गया है तुम्हारी आँखों को? क्या हो गया है तुम्हारी नियत को? इतना नेकनियत, भला मानस और शरीफ जोड़ा तुम्हें चोर और हत्यारा लग रहा था। अरे, ये बेचारे तो दो फाख्ताओं के जोड़े की तरह निर्दोष मालूम हो रहे हैं। शांताबाई, क्या बनेगा तुम्हारा और तुम्हारे इस फसादी दिमाग का? मुझे डर है कहीं तुम पागल न हो जाओ।
मिसेस साराभाई ने एक झटके से अपनी बाह छुड़ाई और भुनभुनाई हुई किचन की तरफ बढ़ चली। Asterisk asterisk asterisk. दूसरा टेम्पो विमल को अंधेरी से मिला। उस वक्त उसके चेहरे पर दाढ़ी मूछ मौजूद थी और सिर पर पगड़ी थी। टेम्पो वाले से बात भी उसने ऐसे ठेठ सरदार की तरह की थी, जिसे पंजाबी के अलावा कोई भी जुबान बोलने में दिक्कत महसूस होती थी। उसने टेम्पो वाले को फ्रिज के बारे में बताया और उससे दादर ले जाने का भाड़ा तय किया। टेम्पो पर सवार होकर वह वापस सांताक्रुज लौटा। टेम्पो वाले ने इस बारे में कतई कोई सवाल नहीं किया कि फ्रिज यूं सरे रहा क्यों पड़ा था। उसे अपना मनमाफिक भाड़ा मिल रहा था और उसे क्या चाहिए था। टेम्पो वाले ने उसके एक इकलौते सहायक ने, विमल ने और नीलम ने मिलकर फ्रिज को टेम्पो में चढ़ाया। नीलम और विमल टेम्पो वाले के साथ आगे सवार हो गए। विमल नीलम और टेम्पो वाले के बीच में था। टेम्पो दादर की तरफ दौड़ चला। नीलम और विमल खामोश बैठे रहे। टेम्पो वाले का सारा ध्यान टेम्पो चलाने की तरफ था। टेम्पो माहिम के इलाके में पहुंचा। जब यह एक अपेक्षाकृत सुनसान इलाके में से गुजर रहा था तो एकाएक विमल बोला, रोको। टेम्पो वाले ने तुरंत टेम्पो रोक दिया। उसने असमंजसपूर्ण भाव से विमल की तरफ देखा। अपने सहकारी को यहीं उतार दो, विमल कठोर स्वर में बोला। क्यों? टेम्पो वाला हैरानी से बोला। विमल ने अपनी पतलून की बेल्ट में खुंसी रिवॉल्वर निकाली और उसे टेम्पो वाले की पसलियों में चुभोता हुआ बोला, क्योंकि इसी में उसकी सलामती है। कक, कौन हो तुम? टेम्पो वाला थरथर कांपता हुआ हकलाया। तुमने सुना मैंने क्या कहा? सरदार साहब, मैं बहुत गरीब आदमी हूं। मेरे पास कुछ नहीं है, यह टेम्पो भी किराए का है और विमल ने इतनी जोर से रिवॉल्वर उसकी पसलियों में गड़ाई कि वह पीड़ा से बिलबिलाता हुआ फौरन खामोश हो गया। उसे चलता करते हो, विमल कहर भरे स्वर में बोला, या मैं तुम्हें शूट करूं और फिर बाद में उसे भी। मारुति राव। टेम्पो वाला इतनी जोर से बोला कि आवाज उसके गले में फंस गई। बोलो बाप, पीछे बैठा टेम्पो वाले का सहकारी बोला। नीचे उतर।
मारुति राव छलांग मारकर टेंपो से नीचे उतरा और आगे टेंपो की ड्राइवर वाली साइड पर पहुंचा। इधर से बस पकड़कर अंधेरी में अड्डे पर पहुंच जा। टेंपो वाला बोला, मैं आता हूं, लेकिन बाप कौन उतारेगा? मारुति राव हैरानी से बोला, फ्रिज। सुना नहीं? टेंपो वाला घुड़क कर बोला। अच्छा बाप, मारुति राव भुनभुनाया, पर अपुन की समझ में कुछ नहीं आ रहा है। विमल के संकेत पर टेंपो वाले ने टेंपो आगे बढ़ा दिया। विमल रिवॉल्वर उसकी पसलियों में सटाए रहा। टेंपो सड़क पर भागने लगा। शादीशुदा हो? विमल ने पूछा। हाँ, पांच बच्चे हैं बाप। घर में कोई और कमाने वाला है? नहीं, बच्चे अभी मेरे छोटे हैं और बीवी नौकरी के काबिल नहीं। क्यों? उसकी एक टांग नहीं है। पहले मिल में काम करती थी, जहां एक हादसे में उसकी टांग कट गई थी। च च च फिर तो तुम्हारे लिए बड़ी मुश्किल हो गई। क क्या? क्या मतलब? मेरा मतलब है अगर तुम मर गए तो तुम्हारी लंगड़ी बीवी और पांच बच्चों का तो बड़ा बुरा हाल होगा। टेंपो वाले के छक्के छूट गए। स्टेयरिंग से उसकी पकड़ ढीली पड़ गई। टेंपो संभाल, विमल घुड़क कर बोला, एक्सीडेंट करोगे क्या? बाप, वह गिड़गिड़ाता हुआ, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? अभी तो कुछ नहीं बिगाड़ा है, लेकिन हो सकता है आगे बिगाड़ने की कोशिश करो। आगे अगर मैं तुम्हें भी टेंपो से उतार दूं और टेंपो अपने अधिकार में लेकर यहां से चलता बनूं तो तुम क्या करोगे? मैं क्या करूंगा? उसने मूर्खों की तरह दोहराया। तुम सीधे पुलिस स्टेशन जाओगे और बताओगे कि एक बीवी वाले सरदार साहब ने तुम्हारा टेंपो तुमसे जबरदस्ती छीन लिया था। ऐसा ही करोगे न तुम? नहीं नहीं बाप, तुम जरूर ऐसा ही करोगे। अगर आप मेरी जान बख्शी कर दोगे तो मैं नहीं करूंगा बाप। टेंपो किराए का है लेकिन मेरी जान अपनी है। समझदार आदमी हो। मैं टेंपो रोकूं बाप? अभी नहीं।
फिर थोड़ी देर बाद विमल ने उसे मेन रोड पर छोड़ने का आदेश दिया और टेंपो माटुंगा रेलवे स्टेशन के समीप के रेलवे क्वार्टरों के समीप एक स्थान पर रुकवाया। नीचे उतरो, विमल ने आदेश दिया। वह फौरन टेंपो से बाहर निकला। विमल भी उसके साथ बाहर निकला। वह सुनसान जगह थी। उस वक्त आसपास कोई नहीं था। घड़ी में टाइम देखो, विमल ने आदेश दिया। टेंपो वाले ने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली और कांपते स्वर में बोला, नौ बजे हैं, बा। जाकर उसके बेंच पर बैठ। वो सामने बस स्टैंड है, ओ। एक घंटा तुमने यहां से हिलना भी नहीं है। एक घंटे बाद मैं तुम्हारा टेंपो तुम्हें वापस लौटा जाऊंगा। एक घंटे बाद अगर मैं न आऊं तो तुम यहां से चाहे पुलिस के पास जाना, चाहे मिलिट्री के पास। वैसे तुम्हारे टेंपो को नहीं होगा। मैं यहां न लौटा तो कल सुबह यह तुम्हें चर्च गेट स्टेशन के सामने खड़ा मिल जाएगा। समझ गए? उसने सहमति से सिर हिलाया। चलो। टेंपो वाला लड़खड़ाता सा आगे बढ़ा और जाकर बस स्टैंड की बेंच पर बैठ गया। विमल टेंपो की ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। उसने टेंपो वहां से भगा दिया। पांच मिनट बाद वह वापस लौटा। टेंपो वाला बस स्टैंड की बेंच पर वैसे ही बैठा था जैसे बैठा वह उसे छोड़कर गया था। उसे पीछे रेफ्रिजरेटर लदा होने की वजह से अंधेरे में भी अपना टेंपो पहचानने में दिक्कत न हुई और वह यह भी समझ गया कि सरदार वापस क्यों लौटा था। वह और जमकर बेंच पर बैठ गया। एक तो क्या उसने मन ही मन निश्चय किया, मैं दो घंटे बाद यहां से उठूंगा। विमल टेंपो को मेन रोड पर लाया। उसने उसे वापस घुमाकर अंबेडकर रोड पर डाला। सायन से आगे निकलकर उसने टेंपो को आगरा रोड पर डाल दिया। बंबई में त्रिलोकीनाथ वकील की अपनी नौकरी के दौरान और उससे पहले गोकुलदास एस्टेट में लेडी शांता गोकुलदास की अपनी नौकरी के दौरान एक लंबा अरसा वह बंबई में रहा था, इसलिए बंबई शहर से वह नावाकिफ नहीं था। मन ही मन उसने पहले से ही एक जगह निर्धारित की हुई थी जहां कि वह रेफ्रिजरेटर और उसके भीतर मौजूद सुरजीत की लाश से पीछा छुड़ा सकता था।
एक लंबा अरसा टेंपो चलाते रहने के बाद वह आगरा रोड के उस भाग पर पहुँचा, जहाँ वह एक नदी के पुल पर से होकर गुजरती थी। पुल पर उस वक्त बहुत कम ट्रैफ़िक था। उसने टेंपो को पुल की दीवार के साथ समकोण की तरह लगा दिया। फिर यह और नीलम टेंपो के पृष्ठ भाग में चढ़ गए। भारी रेफ्रिजरेटर को उठाना उनके लिए असंभव था, लेकिन उसे सरकाना या धकेलना असंभव काम नहीं था। उन्होंने फ्रिज को सरकाकर टेंपो के बाहर के सिरे पर दीवार ऐन किनारे कर लिया। सड़क पर से कभी कभार कोई वाहन गुजर जाता था, लेकिन किसी का ध्यान टेंपो की तरफ़ नहीं था। वे सड़क खाली होने की प्रतीक्षा करने लगे। जो ही उन्हें दोनों तरफ़ दूर तक सड़क खाली दिखाई, उन्होंने पूरी शक्ति लगाकर फ्रिज को सामने को धकेला। फ्रिज एक क्षण को पुल की मुंढेर पर ठिठका, फिर वहाँ से उलटकर नीचे नदी में जा गिरा। एक बार बड़ी ज़ोर की आवाज़ हुई, लेकिन फिर फ़ौरन खामोशी छा गई। फिर उसने जेब से फ्रिज की चाबी निकाली और उसे भी नदी में फ्रिज के पीछे फेंक दिया। उसने नीचे झांका। नीचे अंधेरा था। जहाँ फ्रिज गिरा था, वहाँ उठती गोल गोल लहरों का उसे हल्का सा आभास मिला, लेकिन फिर वे लहरें भी उसे दिखाई देनी बंद हो गई। फ्रिज नदी में डूब गया था। उसके साथ उसकी विधिव ब्याहता धर्मपत्नी सुरजीत कौर सोहल को भी जल समाधि मिल गई थी। विमल का दिल भारी होने लगा। बेचारी का अंतिम संस्कार भी नहीं हो सका था। अब चलो यहाँ से। नीलम यूँ बोली, जैसे उसने उसके मन के भाव पढ़ लिए हों, इतनी बेचारी नहीं थी वो। जो जैसा बोता है, वैसा ही काटता है। विमल ने टेंपो से नीचे छलांग लगाई। नीलम ने भी उसका अनुकरण किया। दोनों फिर टेंपो में सवार हो गए। विमल ने टेंपो घुमाया और वापस लौट पड़ा। एक सुनसान स्थान पर उसने टेंपो सड़क पर से उतारकर खड़ा कर दिया। उसने अपना सरदार वाला मेकअप उतारकर वापस एयरबैग में रख लिया और फिर वह और नीलम टेंपो से उतर पड़े। टेंपो को वहीं खड़ा छोड़कर पैदल आगे बढ़े। थोड़ा ही आगे जाने पर उन्हें एक टैक्सी मिल गई। बांद्रा वापस लौटे।
इलाके में तब भी अंधेरा था, लेकिन उनके इमारत में कदम रखते ही जैसे उनके स्वागत के लिए सारे इलाके की बत्तियाँ जल उठीं। वे फ्लैट में पहुँचे और जाने ही सो गए। उस रात उन्हें भूख प्यास तक न लगी। अगले दो दिन बड़े अमन चैन से कटे। उस दौरान फलाने फ्लैट से फलाने साहब को बुला दो मार का कोई कॉल आई तो उन्होंने उन साहब या साहिबा को बुला दिया। मिसेस साराभाई जब भी टेलीफोन करने आई, उन्होंने उन्हें बड़े प्रेम भाव से भीतर बुलाकर फोन कराया। मिसेस साराभाई की बेमानी बकवास के तमाम एलपी भी उन्होंने बड़े सब्र के साथ सुने। उसके कई खोजपूर्ण लेकिन उनके लिए असुविधापूर्ण सवालों के उन्होंने बड़े मुनासिब जवाब दिए। रेफ्रिजरेटर के बारे में उन्होंने बताया कि वह पहली तारीख की शाम को मिलने वाला था। उन दो दिनों में न कोई ऐसी टेलीफोन कॉल आई और न कोई ऐसा शख्स वहाँ आया जिसका किसी भी प्रकार से कोई रिश्ता ज्ञान प्रकाश डोगरा से जोड़ा जा पाता। तीस तारीख की सुबह को उन्होंने पूना के लिए एक प्राइवेट टैक्सी ठीक की, दोनों पूना गए। वहाँ से उन्होंने सुरजीत के बांद्रा के पते पर सुरजीत की तरफ से नीलम को एक टेलीग्राम भेजी, जिसमें लिखा था कि उसके पति की पेंशन से ताल्लुक रखते काम में पेचीदगी आ गई थी, इसलिए अभी और तीन दिन वह वापस नहीं लौट सकती थी। वह टेलीग्राम भेजकर वे वापस लौट पड़े। टेलीफोन उनके बंबई पहुँचने से पहले ही पहुँच चुकी थी और जैसी कि उन्हें उम्मीद थी, उनकी गैरहाजिरी में मिसेस साराभाई ने वह टेलीग्राम नीलम की तरफ से खुद रिसीव कर ली थी और उसे खोलकर पढ़ लिया था। वैसे उसने दावा यही किया था कि टेलीग्राम उसे खुली हुई ही मिली थी। उन लोगों ने टेलीग्राम के खुले होने का भला क्या ऐतराज करना था। उन्होंने तो वह टेलीग्राम भेजी ही इसी विश्वास के साथ थी कि मिसेस साराभाई उसे रिसीव करेगी और उसे खोलकर पढ़ने से बाज नहीं आएगी। उस टेलीग्राम ने मिसेस साराभाई को यह विश्वास दिला दिया कि मिसेस सिंह पूना में सही सलामत मौजूद थी और वे दोनों उसके खरे रिश्तेदार थे। कुछ बातों से संदिग्ध वह अभी भी थी, लेकिन वे बातें अब इतनी अहम नहीं रही थीं कि वह अपने पति से पुलिस बुलवाने की जिद करती। उन दिनों में नदी में डूबे किसी फ्रिज की या उसमें मौजूद किसी लाश की बरामदी की खबर कम से कम अखबार में न छपी। फिर अंत में वह दिन आया जिसके इंतजार में उन्होंने एक एक क्षण गिन गिन कर गुजारा था। पहली तारीख।
वे सुबह तैयार होकर बैठ गए और बड़ी बेकरारी से हरकारे के आगमन का इंतजार करने लगे। विमल को एक ही सवाल सता रहा था, अगर कोई हरकारा न आया तो? तो इतने बड़े हिंदुस्तान में, बल्कि इतनी बड़ी दुनिया में वह डोगरा को कहाँ ढूंढेगा? ग्यारह बज गए लेकिन कॉल बेल न बजी। उस रोज तो मिसेस साराभाई तक ने आकर कॉल बेल न बजाई। फिर कोई साढ़े ग्यारह बजे के करीब वह आवाज फ्लैट गूंजी जिसको सुनने के लिए उनके कान तरस रहे थे। हमेशा की तरह नीलम दरवाजा खोलने के लिए आगे बढ़ी तो विमल ने उसे रोक दिया। उसने नीलम को बेडरूम में जाने का संकेत किया और स्वयं आगे बढ़ा। रिवॉल्वर उसने सुबह से ही अपने कोट की दाईं जेब में हुई थी। उसने दरवाजा खोला। दरवाजे पर एक हल्के नीले रंग की कमीज पतलून पहने एक लगभग 25 साल का दुबला पतला लड़का खड़ा था। उसके सिर पर उसके सारे चेहरे के आकार से ज्यादा बड़े क्षेत्रफल में अमिताभ बच्चन स्टाइल बाल थे और वह बड़े फिल्मी अंदाज से होले होले सीटी बजा रहा था। उसकी कमीज की दो जेबों में से एक का फ्लैप खुला था और उस जेब में से एक खाली लिफाफा एक चौथाई बाहर झांक रहा था। चौखट पर विमल को एक पुरुष को प्रकट हुआ देखकर वह सकपकाया। उसने सीटी बजानी फौरन बंद कर दी और संदिग्ध भाव से विमल की तरफ देखा। क्या है? विमल बोला। कुछ नहीं, वह हड़बड़ाकर बोला, लगता है मैं गलत फ्लैट में आ गया हूं। सॉरी। तुम्हें मिसेस सिंह के फ्लैट की तलाश है? हाँ, यही है उनका फ्लैट। उसने संदिग्ध भाव से दाएं बाएं देखकर इस बात की तस्दीक की कि वह दूसरे माले पर ही थी और फ्लैट पर लगा नंबर चार ही था। मैडम कहाँ है? फिर वह बोला। भीतर हैं, विमल बोला। पॉन्ट। मिसेस साराभाई ने अपने फ्लैट का दरवाजा थोड़ा सा खोल लिया था और आदत से मजबूर वह औरत झिरी में आंख लगाए बाहर झांक रही थी और कान खड़े करके बाहर चल रहा वार्तालाप सुनने की कोशिश कर रही थी। उन्हें जरा बुला दीजिए, लड़का बोला। तुम ही भीतर आ जाओ, विमल बोला। नहीं नहीं, मैं यहीं ठीक हूं, आप ही उन्हें।
विमल ने हाथ बढ़ाकर उसका गिरहबान दबोच लिया और बड़ी सहूलियत से उसे भीतर घसीटकर पाव की ठोकर से दरवाज़ा बंद कर दिया। वह नज़ारा देखकर मिसेस साराभाई के छक्के छूट गए। वह धड़कते दिल से किसी नई, उससे ज़्यादा भयंकर घटना के घटित होने की प्रतीक्षा में झिरी के साथ अपनी एक आँख चिपकाए खड़ी रही। विमल ने लड़के को ड्राइंग रूम के भीतर की तरफ़ धक्का देकर उसका गिरहबान छोड़ दिया। लड़का बड़ी मुश्किल से एक सोफे का सहारा लेकर अपने आप को धराशायी होने से रोक पाया। विमल ने जेब से रिवॉल्वर निकालकर उसकी तरफ़ तान दी और चेतावनी भरे स्वर में बोला, खबरदार मुँह से उल्टी सीधी आवाज़ निकाली तो गोली मार दूँगा। आतंक से लड़के के नेत्र फट पड़े। वह मुँह बाए कभी विमल की सूरत को और कभी उसके हाथ में थमी रिवॉल्वर को देखने लगा। जेब से लिफाफा निकालकर मुझे दो। विमल ने आदेश दिया। नहीं नहीं, लड़का लिफाफे वाली जेब पर अपने दोनों हाथों को मजबूती से जकड़ता हुआ भयभीत भाव से बोला, यह लिफाफा मिसेस सिंह के लिए है। मैं उसका पति हूँ। लिफाफा मुझे दो। मुझे लिफाफा सिर्फ़ मिसेस सिंह के हवाले करने के लिए कहा गया है। किसने कहा है ऐसा तुम्हें? मिसेस सिंह कहाँ हैं? मरे सवाल का जवाब दो। मुझे यहाँ से जाने दो। प्लीज़। विमल आगे बढ़ा। उसने अपने खाली हाथ का एक जोरदार झापड़ लड़के के चेहरे पर रसीद किया। लड़के ने चिल्लाने के लिए मुँह खोला तो रिवॉल्वर की नाल उसने उसके मुँह में घुसेड़ दी। लड़के की चीख उसके गले में ही घुट गई। उसकी आँखें फट पड़ी और वह थरथर कांपने लगा। उसके हाथ अपने आप ही उसकी छाती पर से हट गए। विमल ने उसकी जेब में से लिफाफा निकाल लिया। उसने लड़के से परे हटकर लिफाफा खोला। लिफाफे में सौ सौ के नोट मौजूद थे। विमल ने लिफाफा अपनी जेब में डाल लिया। साहब, लड़के ने फरियाद की, साहब, यह यह तो खामोश। विमल ने उसे घुड़का। वह फिर उसके सिर पर पहुँच गया। लड़का फिर सहमकर चुप हो गया। तुम्हारे जूते का तस्मा खुल गया है, विमल बोला, बांधो उसे। लड़के ने फ़ौरन नीचे देखा। विमल ने रिवॉल्वर की नाल का एक भरपूर प्रहार उसकी खोपड़ी पर किया।
लड़के के मुंह से एक हल्की सी कराह निकली और वह एक वप्प की आवाज के साथ कालीन बिछे फर्श पर ढेर हो गया। नीलम बेडरूम से निकलकर वहां पहुंची। विमल ने रिवॉल्वर उसे थमा दी और वह स्वयं लड़के की तलाशी लेने लगा। उसकी जेब से एक ड्राइविंग लाइसेंस बरामद हुआ, जिस पर उसकी तस्वीर लगी हुई थी और जिस पर लिखे नाम के मुताबिक उसका नाम सखाराम चित्रे था। उसी जेब में एक चाबियों का गुच्छा था। चाबियां साफ साफ किसी कार मालूम हो रही थीं। एक दूसरी जेब से विमल ने एक रैक्सीन का पर्स बरामद किया। उसमें तेईस चौबीस रुपए थे। एक पोस्ट कार्ड था, जिस पर उसका नाम और चिंचपोकली का एक पता लिखा हुआ। एक कागज का पुर्जा था, जिस पर सुरजीत का नाम और उसके फ्लैट का पता लिखा हुआ था और बस। विमल ने फ्लैट में से एक रस्सी तलाश की और बड़ी मजबूती से उसके हाथ पांव बांध दिए। फिर वह उसके मुंह पर तब तक पानी के छींटे मारता रहा जब तक कि वह होश में न आ गया। अपनी मुश्कें कसी पाकर तो जैसे उसके प्राण ही निकल गए। उसने ऐसे मुंह खोला जैसे गला फाड़कर चिल्लाने लगा हो। खबरदार! विमल ने उसकी नाक पकड़कर हौले से मरोड़ दी, चीखना चिल्लाना नहीं। वह पीड़ा से बिलबिलाया। उसने जोर से थूक निगली, लेकिन गले से कोई आवाज न निकाली। अभी तक उसे अपने पीछे रिवॉल्वर लिए खड़ी नीलम नहीं दिखाई दी थी। अगर अपनी खैरियत चाहते हो, विमल धमकी भरे स्वर में बोला, तो जो मैं पूछूं उसका सच सच जवाब देना। समझ गए? उसने फौरन सहमति में सिर हिलाया। डोगरा कहाँ है? कौन डोगरा? ज्ञान प्रकाश डोगरा। मैं किसी ज्ञान प्रकाश डोगरा को नहीं जानता। तुम्हें नोटों वाला लिफाफा यहां मिसेस सिंह के पास पहुंचाने के लिए डोगरा ने नहीं दिया। विमल आंखें निकालकर बोला। नहीं दिया। लड़के ने दुहाई दी। तो फिर किसने दिया? लड़के ने फिर जोर से थूक निगली। जवाब दे हरामजादे। विमल कहर भरे स्वर में। म, म, मैं। लड़का लगभग रोता हुआ बोला, नहीं बताऊंगा। क्यों नहीं बताएगा?
उसे जब पता लगेगा कि मैंने उसके बारे में तुम्हें बताया था तो वह मुझे मार डालेगा। वह तो तुम्हें पता लगने पर मारेगा। मैं तो तुम्हें अभी मार डालूँगा। उसने मुझे खास तौर से ताकीद की थी कि रुपयों के इस सिलसिले में उसका नाम मेरी ज़ुबान पर न आए। किसका नाम? नोटों वाल लिफाफा मिसेस सिंह को सौंपने के लिए यहाँ तुम्हें किसने भेजा था? लड़का खामोश रहा। विमल ने एक करारा घूंसा उसके जबड़े पर रसीद किया। लड़के की गर्दन घूम गई। उसकी आँखों से आँसू छलक आए। विमल का हाथ दोबारा प्रहार के लिए उठता पाकर उसने अर्तनाद किया, बताता हूँ। बताता हूँ। जल्दी करो। मुझे यहाँ रुस्तम भाई ने भेजा था। रुस्तम भाई कौन? बोला, रुस्तम भाई अंधेरी वाला। सारी बंबई उसे जानती है। मैं नहीं जानता। कौन है वो? वह बहुत बड़ा सेठ है। वह टूरिस्ट टैक्सी सर्विस चलाता है। एकदम नई कारों की फ्लैट है उसके पास। दो शेवरलेट, तीन मर्सिडीज, पाँच मार्क फॉर एम्बेसडर। उसका पता बोलो। उसकी कंपनी का ऑफ़िस अंधेरी में आर के स्टूडियो के पास है। कंपनी का कोई नाम तो होगा। New Bombay tourist taxi service. अगर रुस्तम भाई को पता लग गया कि मैंने तुम्हें इतना कुछ बताया है तो वह मेरा गला काट देगा। बको मत। रुपयों वाला लिफाफा देकर तुम्हें रुस्तम भाई ने यहाँ भेजा था? हाँ। पहले भी कभी यहाँ आए हो? नहीं। उसने क्या कहा था तुमसे? उसने मुझे इस फ्लैट का पता लिख कर दिया था, वह नोटों वाला खाकी लिफाफा दिया था और कहा था कि लिफाफा मैं मिसेस सिंह को दे आऊँ। उसने मुझे खास तौर से ताकीद की थी कि लिफाफा मैंने मिसेस सिंह के अलावा किसी को नहीं देना था। उसने तुम्हें बताया था कि लिफाफा में नोट थे। हाँ, दो हज़ार रुपए के। और साथ में कहा था कि अगर मैंने लिफाफा खोला तो वह मेरा गला काट देगा। अब मेरा क्या होगा? वह रोने लगा। तुम उसके पास काम करते हो? हाँ।
क्या काम करते हो? ड्राइवर हूँ। गाड़ी चलाता हूँ। यहाँ तक कैसे आए हो? कंपनी की ही एक गाड़ी पर आया हूँ। गाड़ी कहाँ खड़ी की है? नीचे इमारत के सामने। नंबर बोलो। तुम क्या गाड़ी भी ले जाओगे? वह गिड़गिड़ाया। अब तो रुस्तम भाई मुझे कच्चा ही चबा जाएगा। नोटों के लिफाफे के साथ साथ गाड़ी भी मेरे हाथ से निकल जाएगी तो। नंबर बोलो। विमल घुड़क कर बोला। लड़के ने नंबर बताया। चाबियाँ विमल ने उसकी जेब से खुद ही निकाल ली। फिर उसने लड़के के मुँह में जबरन एक रुमाल ठूंस दिया और उसे उठाकर बाथरूम में ले जाकर बंद कर दिया। अपना सामान समेटो, वापस आकर विमल बोला, और यहाँ से कूच की तैयारी करो, अब यहाँ ठहरना बेकार है। नीलम ने सहमति में सिर हिलाया। उसने रिवॉल्वर विमल को वापस कर दी और स्वयं एक एयर बैग में दोनों का वह सामान करने लगी, जो वह खुद जाकर होटल से लाई थी। पाँच मिनट बाद वे फ्लैट से बाहर निकले। विमल ने फ्लैट को ताला लगा दिया। मिसेस साराभाई अभी भी शर्तिया अपने फ्लैट के दरवाजे के पीछे मौजूद थी। उसने शायद विमल को लड़के को फ्लैट के भीतर घसीटते देखा भी था और यह भी ज़रूर नोट किया था कि फ्लैट को ताला लग गया था, लेकिन लड़का उसके साथ बाहर नहीं निकला था। लेकिन अब विमल को इस बात की परवाह नहीं थी कि वह औरत क्या सोचती थी या क्या खुराफाती नतीजे निकालती थी, अब वे लोग वहाँ लौटकर नहीं आने वाले थे। चैप्टर चार। विमल अंधेरी पहुँचा। इस वक्त वह अपने सिख वाले मेकअप में था। New Bombay tourist taxi service एक बहुत बड़े अहाते में स्थापित थी। अहाते पर बाहर कंपनी का बहुत बड़ा बोर्ड लगा हुआ था। भीतर अहाते में कई नई पुरानी देसी विलायती कारें खड़ी थीं। एक और एक बहुत बड़ा नीम का पेड़ था, जिसके नीचे सखाराम चित्रे जैसी ही हल्के नीले रंग की कमीज पतलून वाली वर्दी पहने चार पाँच आदमी बैठे गप्पे हाँक रहे थे। अहाते के पृष्ठ भाग में खपरेल की छत वाली एक एक मंजिली इमारत थी। उसके दरवाजे पर एक तख्ती लगी थी जिस पर लिखा था ऑफिस। विमल अहाता पार करके ऑफिस में पहुँचा।
वह एक छोटा सा कमरा था, जिसमें एक तरफ आगंतुकों के बैठने का इंतजाम था तथा दूसरी तरफ एक ऑफिस टेबल लगी हुई थी। टेबल पर दो टेलीफोन रखे थे और उनके पीछे एक ऊंघता सा आदमी बैठा था। मुझे रुस्तम भाई से मिलना है, विमल मेज के समीप पहुंचकर बोला। क्या काम है? वह आदमी बोला, टैक्सी चाहिए। नहीं, रुस्तम भाई चाहिए। काम मुझे बोलो। तुम कौन हो? मैं यहां मैनेजर हूं। वह बड़े गर्व से बोला। मुझे मैनेजर से नहीं, मालिक से काम है। लेकिन पता तो लगे क्या काम है। काम किसी नौकर चाकर को बताने वाला नहीं है। उसका चेहरा लाल हो गया। उसने एक बार खा जाने वाली निगाहों से विमल को देखा और फिर बोला, सेठ यहां नहीं है। यहां नहीं है तो कहां है? अरे क्यों कान खा रहे हो? बोला न वो यहां नहीं है। देखो, मैं सेठ के लिए एक बहुत जरूरी संदेशा लाया हूं। अगर वक्त रहते वह संदेशा सेठ तक ने पहुंचा या तुम्हारी वजह से न पहुंचा तो समझ लेना तुम्हारी नौकरी खलास। वह सकपकाया। उसने बड़े संदिग्ध भाव से एक बार फिर विमल का मुआयना किया और फिर तनिक विचलित स्वर में बोला, क्या संदेशा है? कुछ अतापता तो पता लगे। सखाराम भाग गया है। क्या मतलब? वह हड़बड़ाया। तुम सखाराम को जानते भी हो या नहीं? सखाराम चित्रे? वही। वह भाग गया है, क्या मतलब? तुम्हारे लिए इसका कोई मतलब नहीं, लेकिन तुम्हारे बाप के लिए है। तमीज से बात करो। तुम्हारे लिए इसका कोई मतलब नहीं, लेकिन तुम्हारे पिताजी के लिए है। विमल ने तमीज से बात की, तुम्हारे अब्बा हुजूर के लिए है, तुम्हारे डैडी के लिए है, तुम्हारे रुस्तम भाई अंधेरी वाले के लिए है। वह सोच में पड़ गया। जल्दी फैसला करो। विमल उतावले स्वर में बोला, सारा दिन मैंने यहीं नहीं गुजारना है। उधर सामने बैठ जाओ, मैं सेठ का पता करता हूं। विमल एक सोफे पर बैठ गया। मैं अभी आता हूं। वह मेज के पीछे से निकलता हुआ बोला। विमल ने सहमति में सिर हिला दिया।
मैंने पिछवाड़े का एक दरवाज़ा खोलकर भीतर दाखिल हो गया। अपने पीछे वह बड़ी सावधानी से दरवाज़ा बंद कर गया। विमल कुछ क्षण खामोश बैठा रहा, फिर वह उठा और दबे पांव चलता हुआ दरवाजे तक पहुँचा। उसने धीरे से दरवाजे को धक्का दिया। दरवाज़ा खुला था। उसने सावधानी से भीतर झांका। आगे एक गलियारा था, जो कि खाली था। आगे गलियारे में दाएँ बाएँ चार दरवाजे थे। दाईं ओर के परले दरवाजे के पीछे से लोगों के बोलने की धीमी धीमी आवाजें आ रही थीं। विमल ने गलियारे में कदम रखा। वह उस दरवाजे पर पहुँचा। उसने दरवाजे पर धक्का दिया और भीतर दाखिल हो गया। भीतर एक गोल मेज के गिर्द छह आदमी बैठे थे। मेज पर हर किसी के सामने लगा नोटों का अंबार बता रहा था कि वहां तगड़ा जुआ चल रहा था। कमरा सिगरेट के धुएं से इस कदर मरा हुआ था कि सब कुछ धुंधला सा दिखाई दे रहा था। मैनेजर दरवाजे से थोड़ा ही आगे कमरे में खड़ा बड़े अब से कुछ कह रहा था, लेकिन वह गोल मेज के गिर्द बैठे छह आदमियों में से किससे संबोधित था, विमल न समझ सका। विमल ने उसे दरवाजे से परे धकेल दिया और स्वयं उसका स्थान लेता हुआ बोला, तुम में से रुस्तम भाई कौन है? छह जोड़ी बेहद हैरान और चौंकी हुई निगाहें उसकी तरफ उठी। यह भीतर कैसे घुस आया? कोई कर्कश स्वर में बोला। मैं तो मैनेजर हकलाया, इसे ऑफिस में बिठाकर आया था। लेकिन तुम्हारी ही यहां आने की क्या जरूरत थी? कोई गरजा। यह कह रहा था कि यह रुस्तम सेठ के लिए बहुत जरूरी संदेशा लाया था। मैं इसे अभी बाहर निकालता हूं। यह विमल पर झपटा। विमल ने इस बार उसे इतनी जोर का धक्का दिया कि वह परली दीवार से जाकर टकराया और भरभाकर फर्श पर ढेर हो गया। एक आदमी ने अपने हाथ के पत्ते मेज पर रख दिए। वह एक झटके से अपनी कुर्सी से उठा। उसने अपनी जेब से एक कमानीदार चाकू निकाला और उसका खटका दबाकर उसे खोलता हुआ कहर भरे स्वर में बोला, तेरी शामत आई है, सरदार के बच्चे। विमल ने अपने दोनों हाथ अपने कोट की जेब में डाल लिए। उसका दायां हाथ उस जेब में मौजूद रिवॉल्वर को मूठ से लिपट गया। वह शांति से बोला, हो सकता है, लेकिन अकेले मेरी ही शामत नहीं आई, रुस्तम भाई की भी आई है। तुम हो रुस्तम भाई?
साफ साफ बोलो, तुमने क्या कहना है रुस्तम भाई से? चाकू वाला गुर्राया, वरना अभी पेट फाड़कर आंते बाहर निकाल दूंगा। और वह दृढ़ कदमों से विमल की तरफ बढ़ा। ठहरो। एकाएक उससे दो सीट परे बैठा एक आदमी बोल पड़ा। चाकू वाला ठिठका। रुस्तम भाई के लिए क्या संदेशा है तुम्हारे पास? नया आदमी बोला। वह एक लगभग पचास साल का सिर से लगभग गंजा आदमी या और बड़ा कीमती सूट पहने हुए था। तुम रुस्तम भाई हो? विमल ने उससे पूछा। तुम जो कहना चाहते हो कहो, तुम्हारा संदेशा रुस्तम भाई तक पहुंचा जाएगा। वह संदेशा इतने आदमियों के कानों में पड़े, शायद यह बात रुस्तम भाई को पसंद न आए। तुम उसकी फिक्र मत करो, उसकी फिक्र रुस्तम भाई खुद कर लेगा। तुम संदेशा बोलो। सखाराम भाग गया है। क्या? वह आदमी चौंक कर बोला। वह उन दो हजार रुपयों के साथ भाग गया है जो तुमने बांद्रा में रहने वाली। खामोश। सूट वाला गंजा हड़बड़ाकर बोला। विमल खामोश हो गया। तुम सच कह रहे हो कि सखाराम भाग गया है? हाँ। तुम्हें कैसे मालूम है कि वह भाग गया है? इसके लिए मुझे फिर सारी कहानी शुरू करनी पड़ेगी और तुम कहोगे खामोश। विश्वास नहीं होता। वह छोकरा ऐसा हौसला नहीं कर सकता। वह कर चुका है। सूट वाले गंजे ने अपने हाथ के पत्ते मेज पर फेंक दिए और अपने सामने पड़े नोट बटोरने लगा। नोटों को उसने लापरवाही से अपने सूट की विभिन्न जेबों में ठूंसा और मेज से उठता हुआ बोला, मेरे दो चार हाथ मत बांटना, मैं थोड़ी देर में आता हूं। वह उठकर विमल के समीप पहुंचा। चलो, उसने आदेश दिया। विमल उसके साथ हो लिया। उसके दोनों हाथ अभी भी उसके कोट की जेबों में थे। तो तुम ही रुस्तम भाई हो? रास्ते में विमल बोला। उसने जवाब नहीं दिया। मैंने कहा था संदेशा हर किसी के सुनने लायक नहीं था। मैंने सुना था तुमने क्या कहा था, वह चिंतित भाव से बोला। वे इमारत से बाहर निकले। पेड़ के नीचे बैठे ड्राइवर लोग उसे देखकर उठ खड़े हुए। गंजे ने हाथ के इशारे से सबको बैठे रहने का संकेत किया और अहाते में खड़ी गाड़ियों में एक मर्सिडीज की तरफ बढ़ा। उसने जेब से चाबियां निकालकर उसका ताला खोला। दोनों कार में सवार हो गए।
गंजा कार को अहाते से निकालकर बाहर सड़क पर ले आया। कार को अपने अहाते से कोई दो फरलांग आगे आकर उसने उसे सड़क के किनारे करके रोक दिया और इंजन बंद कर दिया। अब बोलो, क्या किस्सा है? वह चिंतित भाव से बोला, यहाँ हम अकेले हैं। जो बात तुम कहने जा रहे थे, वह हर किसी के सुनने वाली नहीं थी। मैं खुद यही कह रहा था, विमल बोला, तभी तो। बहुत समझदार आदमी हो तुम। अब बताओ बात क्या है? तुम सखाराम को कैसे जानते हो? और तुम्हें कैसे मालूम है कि वह भाग गया है? तुमने अभी तक भी यह नहीं बताया है कि तुम ही रुस्तम भाई हो। मैं ही रुस्तम भाई हूँ, बा। अब क्या साबित करके दिखाना होगा? नहीं। मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास है। मेहरबानी है तुम्हारी। अब असल बात पर तो आओ। तुम सखाराम को कैसे जानते हो? जिस वक्त वह मिसेस सिंह के लिए रुपए लेकर बांद्रा में उसके फ्लैट पर पहुँचा, उस वक्त मैं मिसेस सिंह के फ्लैट में था। सखाराम रुपए लेकर वहाँ पहुँचा था। हाँ। लेकिन अभी तो तुम कह रहे थे कि वह रुपए लेकर भाग गया। मैं गलत कह रहा था। विमल ने अपनी जेब में से नोटों वाला खाकी लिफाफा निकालकर उसे दिखाया, वह रुपए लेकर भागा नहीं था। रुपए मैंने उससे छीन लिए थे। रुस्तम भाई ने हैरानी से उसकी तरफ़ देखा। विमल अपलक उसके चेहरे को देखता रहा। फिर रुस्तम भाई के जबड़े भींच गए और उसका चेहरा कानों तक लाल हो गया। उसने इग्निशन के स्विच के साथ लटकती चाबी की तरफ़ हाथ बढ़ाया। चाबी को विमल सर्द स्वर में बोला, तुम्हारा हाथ लगा तो तुम्हारा हाथ टूटकर कार के फर्श पर गिरा होगा। अच्छा। रुस्तम भाई व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, हाँ। कैसे करोगे? विमल ने जेब से रिवाल्वर निकाली, उसने उसकी नाल से हौले हौले उसके चाबी की तरफ़ बढ़ते हाथ की उंगलियों पर तीन चार बार दस्तक दी और सहज स्वर में बोला, ऐसे करूँगा। रिवॉल्वर देखकर रुस्तम भाई सकपकाया। उसने एक बार ज़ोर से थूक निगली और अपने चारों तरफ़ देखा। सड़क पर आवाजाही बदस्तूर जारी थी। तुम दिन दहाड़े चलती सड़क पर मुझ पर गोली नहीं चला सकते, वह बोला।
मेरा ऐसा कोई इरादा भी नहीं है, विमल ने उसे आश्वासन दिया, लेकिन अगर तुम मुझे मजबूर करोगे तो तुम पर गोली चलाना तो क्या मैं तुम्हारी लाश के छत्तीस टुकड़े करके सारी सड़क पर बिखरा कर जाऊंगा। और तुम्हारा क्या होगा? रुस्तम भाई, जब तुम नहीं रहोगे तो इस बात से तुम्हें क्या तसल्ली हासिल होगी कि तुम्हारे बाद मेरा क्या हुआ? तुम कोई दादा या मवाली किस्म के आदमी लगते तो नहीं हो। मैं हूं भी नहीं ऐसा आदमी। होता तो सबसे पहले तुम्हारी जेबों में ठुसे सारे नोट निकालकर अपने अधिकार में करता। रुस्तम भाई सकपकाया। फिर उसने अभी भी विमल हाथ में मौजूद खाकी लिफाफे की तरफ संकेत किया और बोला, मेरे यह दो हजार रुपए भी तो तुमने मारे हुए हैं। ये रुपए तुम्हारे थोड़े ही हैं। तो और किसके हैं? ये रुपए तो डोगरा के हैं। रुस्तम भाई बुरी तरह चौंका। उसने सख्त हैरानी से विमल की तरफ देखा। अगर ये रुपए तुम्हारे हैं तो ले लो, विमल ने खाकी लिफाफा रुस्तम भाई की तरफ बढ़ाया। रुस्तम भाई ने लिफाफा थामने का उपक्रम नहीं किया। डोगरा मेरा कर्जदार है, विमल बोला, उसकी कोई भी रकम अपने काबू में कर लेने का हक मुझे पहुंचता है। रुस्तम भाई खामोश रहा। विमल ने खाकी लिफाफा अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया। तुम चाहते क्या हो? रुस्तम भाई असमंजसपूर्ण स्वर में बोला। ऐसा कुछ नहीं चाहता जो तुम मुझे न दे सको। क्या चाहते हो? डोगरा का पता। कहाँ है डोगरा? मुझे नहीं मालूम। यह कोई मानने की बात है? यह हकीकत है। डोगरा का पता मुझे मालूम होता भी तो भी वह मैं तुम्हें न बताता। क्यों? क्यों का जवाब तुम खुद समझ सकते हो। वह नहीं चाहता कि उसका पता किसी को मालूम हो। मुझे खुद उसका पता नहीं मालूम। उसका पता मुझे मालूम होता भी तो अपनी जान की सलामती के लिए वह मैं तुम्हें न बताता। डोगरा का पता किसी का बताने से तुम्हारी जान पर आ बन सकती है। हाँ, वह इतना खतरनाक आदमी है?
इससे ज्यादा, इससे कहीं ज्यादा। पहले तो वह ऐसा नहीं था। मुझे नहीं मालूम पहले वह कैसा था। तुम उससे डरते हो? हाँ, बहुत। और मुझसे? विमल रिवॉल्वर से उसका एक घुटना ठक-ठक करता हुआ बोला। उसने उत्तर नहीं दिया। उसने खामोशी से अपने होठों पर जुबान फेरी और थूक निगली। अगर तुमने डोगरा के पास उसी के हित का कोई संदेशा पहुंचाना हो तो कैसे पहुंचाओगे? विमल बोला। कैसा संदेशा? मिसाल के तौर पर यही संदेशा कि अब डोगरा के लिए बांद्रा वाली औरत को तुम्हारे माध्यम से हर पहली तारीख को दो हजार रुपये भिजवाना जरूरी नहीं रह गया है। क्यों जरूरी नहीं रह गया है? क्योंकि वह मर चुकी है। क्या? मेरे हाथों का का क्या? और तुम्हारा वह सखाराम नाम का छोकरा भी। चाहो तो मैं तुम्हें भी उन्हीं के पास रुखसत कर सकता हूं। रुस्तम भाई ने फिर अपने सूखे होठों पर जुबान फेरी और फिर आश्वासनहीन स्वर में बोला, चारों तरफ लोग भरे पड़े हैं। अगर मैं शोर मचा दूं तो? तो उससे तुम्हारी जान नहीं बच जाएगी, गंजे हरामजादे। इस बार विमल ने रिवॉल्वर की नाल से उसकी गंजी खोपड़ी पर दस्तक दी, मैं गिरफ्तार हो गया या तुम्हारे साथ मैं भी मर गया, इससे तुम जिंदा नहीं जाओगे। रुस्तम भाई ने पीड़ा से बिलबिलाते हुए अपनी गंजी खोपड़ी सहलाई। अब फटाफट बोलो, डोगरा कहाँ है? विमल बोला। मुझे नहीं मालूम। वह बोला, कसम खुदा की, मुझे नहीं मालूम। उस औरत को हर पहली तारीख को पहुंचाने के लिए दो हजार रुपए तुम्हें डोगरा नहीं देता, वही देता है। कैसे देता है? मेरे अहाते के पास ही एक बैंक है, उसमें डोगरा के कहने पर सौ रुपये जमा करवाकर मैंने खुद खाता खुलवाया हुआ है। हर पहली तारीख को कोई उसमें दो हजार रुपये जमा करा जाता है, जो कि उतने का ही चेक भरकर मैं निकलवा लेता हूँ और हर बार किसी नए हरकारे के हाथ बांद्रा भिजवा देता हूँ। दो साल से यह सिलसिला ऐसे ही चल रहा है। यह मामूली काम वह इतने पेचीदे तरीके से क्यों करता है? मुझे नहीं मालूम। मेरे ख्याल से वह नहीं चाहता कि उस औरत को उसका कोई अतापता मालूम हो पाए।
इस सिलसिले में कभी कोई अड़चन आ सकती है, कोई ऐसी पेचीदगी खड़ी हो सकती है जो कि तुम दोनों की कल्पना से बाहर हो। ऐसी कोई नौबत आ जाने पर डोगरा से संपर्क स्थापित करने का कोई तो तरीका तुम्हारे पास होगा। नहीं है। विमल ने संदिग्ध भाव से उसे घूरा। सरदार साहब, रुस्तम भाई बड़ी संजीदगी से बोला, मैं तुम्हें नहीं जानता। मैं उस औरत को नहीं जानता। मैं यह तक नहीं जानता कि डोगरा का उससे क्या रिश्ता है या कभी था और वह उसे हर महीने दो हज़ार रुपए क्यों भिजवाता है। डोगरा मेरा बचपन का दोस्त है। उसने मुझे यह एक छोटा सा काम करने के लिए कहा, जो मैंने बचपन की दोस्ती का लिहाज करते हुए कर दिया। वह तुम्हारा बचपन का दोस्त है, लेकिन तुम उसका पता नहीं जानते। नहीं जानता। पहले जानता था, अब नहीं जानता। सालों पहले वह बंबई छोड़कर यूपी में कहीं चला गया था तो अपना यहाँ का सायन वाला फ्लैट भी खाली कर गया था। उसके बाद जब वह दोबारा बंबई लौटा था तो उसने मुझे यह बताना ज़रूरी नहीं समझा था कि वहाँ कहाँ रहता था, कभी मिलता था तो वह ही मुझसे मिलता था। तुमने अभी कहा था, तुम उससे बहुत डरते हो। हाँ? पार? वह हिचकिचाया। जवाब दो। क्योंकि वह बेहद धीमी आवाज में बोला, मैंने सुना है कि अब वह काले पहाड़ के गैंग का एक बहुत महत्वपूर्ण आदमी हो गया है। काला पहाड़ क्या चीज हुई? काला पहाड़ आज की तारीख में बंबई के अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह है। उसका वास्तविक नाम तो राज बहादुर बखिया है, लेकिन वह काले पहाड़ के नाम से ज्यादा मशहूर है। ओह! वह सिर्फ बंबई का ही नहीं, सारे हिंदुस्तान का बहुत बड़ा गैंगस्टर माना जाता है। माफिया तक से उसका संबंध बताया जाता है और सारे हिंदुस्तान के तो क्या, दुबई, हांगकांग, सिंगापुर तक के जरायम पेशा लोग उसके नाम से थरथर कांपते हैं। ड्रग्स की स्मगलिंग उसका मुख्य धंधा है, जिसकी वजह से उसे एशिया का नारकोटिक्स किंग भी कहा जाता है। बंबई के अंडरवर्ल्ड में ऐसा रुतबा और रसूख कभी विशंभरदास नारंग का हुआ करता था, विमल धीरे से बोला।
वह तो बहुत पुरानी बात हो गई। बहुत पहले बंबई के अंडरवर्ल्ड में उसी का सिक्का चलता था, लेकिन गोवा में जब वह अपने दो साथियों के साथ कत्ल कर दिया गया था तो यहाँ उसकी जगह लेने वाले कई लोग पैदा हो गए थे। लेकिन काले पहाड़ और उसके तीन भाइयों ने सबका डटकर मुकाबला किया था। एक भयंकर गैंग वार के बाद और अपने भाइयों की बलि देने के बाद काले पहाड़ ने सबको अपने सामने झुका लिया था। तब से आज तक बंबई के अंडरवर्ल्ड पर काले पहाड़ का एक छत्र राज है। आई सी। वह गंभीरता से बोला। वह सोच रहा था कि रुस्तम भाई क्या जानता था कि जिस आदमी ने नारंग और उसके दो साथियों का गोवा में कत्ल किया था, वह उस वक्त उसकी कार में उसकी बगल में बैठा था। आई सी। तो डोगरा काले पहाड़ के गैंग का आदमी है। सिर्फ आदमी ही नहीं, महत्वपूर्ण आदमी है। ऐसे आदमी से मैं न डरूं तो क्या करूं? काले पहाड़ के किसी आदमी से वैर मोल लेने लायक हस्ती तो बंबई में किसी की भी नहीं है। उसके किसी आदमी को नाखुश करने का हौसला रखने के लिए भी गजभर का कलेजा चाहिए, जो कि तुम्हारा नहीं है। वह खामोश रहा। तुम कहते हो कि तुम हर पहली को जो दो हजार रुपए बैंक से निकलवाते हो, वह पहली को ही बैंक में जमा करवाए गए होते हैं। हाँ। यह कैसे जानते हो तुम? क्योंकि एक बार बैंक के क्लर्क ने ही मुझे कहा था कि खाते में रुपए जमा हुए नहीं होते कि मैं निकलवाने आ जाता हूँ। हमेशा ऐसा ही होता है। वह कहता था कि जब इतनी जल्दी मैंने पैसे निकलवा लेने होते हैं तो मैं जमा क्यों करवाता हूँ? वह तो नहीं जानता कि पैसा निकलवाता कोई और है, लेकिन जमा कोई और करवाता है। लेकिन पैसा अगर हमेशा पहली को ही जमा कराया जाता है तो फिर तो डोगरा बंबई में ही रहता होगा। जरूरी नहीं। वह बाहर से भी किसी को निर्देश भिजवा सकता है कि वह पहली को बैंक में दो हजार रुपया जमा कराए। ऐसा निर्देश अगर वह किसी और को भिजवा सकता है तो उसे तुम्हारी क्या जरूरत है? वह उसी आदमी को यह नहीं कह सकता कि वह रुपया बांद्रा में उस औरत को पहुंचा आए। तुम्हारे ख्याल से डोगरा दो हजार रुपया बैंक में जमा करने खुद आता होगा? क्यों नहीं हो सकता?
जितने खुफिया ढंग से वह यह सब कुछ मुझसे करवाता है, उसे देखते हुए तो हो सकता है। सरदार साहब, फिर तो तुम अगले पहली तक इंतजार करो। अगली पहली को बैंक की निगरानी करके। मेरे पास इतना वक्त नहीं। मैं एक महीना इंतजार नहीं कर सकता। रुस्तम भाई ने जवाब में कोई राय पेश न की। इसके गैंग के महत्वपूर्ण आदमी भी तो यहीं रहते होंगे। हो सकता है। यह काला पहाड़ बंबई में कहाँ पाया जाता है? रुस्तम भाई हिचकिचाया। अब यह मत कहना कि तुम्हें यह बात मालूम नहीं। विमल चेतावनी भरे स्वर में बोला, जितना मशहूर आदमी तुम उसे साबित करने की कोशिश कर रहे हो, उस लिहाज से तो बंबई में बच्चे बच्चे को मालूम होना चाहिए कि कहाँ पाया जाता है। तुम्हारा काला पहाड़ नारंग नाम के जिस गैंगस्टर का उत्तराधिकारी बना है, उसके बारे में बंबई का बच्चा बच्चा जानता था कि वह मैरीन ड्राइव पर स्थित एक फाइव स्टार होटल के एक सूट में रहता था। काला पहाड़ भी होटल में ही रहता है। रुस्तम भाई धीरे से बोला, कौन से होटल में? होटल सीव्यू। यह कहाँ हुआ? जुहू बीच पर नया बना फाइव स्टार डीलक्स होटल है। कहते हैं कि यह होटल काले पहाड़ की अपनी मिल्कियत है। इस काले पहाड़ का हेडक्वार्टर अगर बंबई है तो और यही उसका हेडक्वार्टर है? हो सकता है। विमल खामोश हो गया। कितनी ही देर कार में सन्नाटा छाया रहा। अब अंत में रुस्तम भाई ने चुप्पी भंग की। क्या अब? विमल बोला। अब मेरे लिए क्या हुक्म है? ओह, कोई काम की बात तो तुमने मुझे बताई नहीं, रुस्तम सेठ। जब मुझे कुछ मालूम ही नहीं तो मैं छोड़ो, मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं। मेरा मतलब है अब तक। अब तक क्या मतलब? तुमने मुझे डोगरा का पता नहीं बताया, इसलिए नहीं बताया क्योंकि तुम्हें मालूम नहीं। मैंने तुम्हारी बात मान ली। पता न मालूम होने की वजह से तुम डोगरा तक तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन इत्तफाक से वह कभी कहीं टकरा सकता है तुमसे। सुनते रहो, बीच में बोलने की कोशिश मत करो। फर्ज करो आज ही शाम को या उससे भी पहले इत्तफाक से डोगरा तुमसे कहीं टकरा जाता है या तुम कहीं फोन करते हो तो रॉन्ग नंबर मिल जाता है और तुम्हें दूसरी तरफ से डोगरा की आवाज सुनाई देने लगती है। इत्तफाक से। सुनते जाओ। मैं जानता हूं आमतौर पर ऐसे इत्तफाक।
नहीं होते हैं, लेकिन फर्ज करो ऐसा कोई इत्तेफाक तुम्हारे साथ हो जाता है तो तुम क्या करोगे? मैं क्या करूंगा? रुस्तम भाई ने असमंजसपूर्ण भाव से पलकें झपकाई। तो तुम डोगरा को अपने बचपन के यार को मेरे बारे में क्या बताओगे? कुछ भी नहीं। शाबाश। यह जवाब याद रखना रुस्तम भाई। अगर यह जवाब तुम भूल गए और इसकी जगह तुम्हारी जुबान से कोई ऐसा गलत जवाब निकल गया जो मुझे नापसंद हुआ तो मैं वापस आ जाऊंगा, लेकिन वापस आकर मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। विमल अपनी धमकी को नाटकीयता का पुट के लिए एक क्षण के लिए रुका और फिर बेहद क्रूर स्वर बोला, मैं तुम्हारी उंगली का एक नाखून भी नहीं छूंगा रुस्तम सेठ, लेकिन मैं तुम्हारे अहाते में खड़ी तुम्हारी सारी देसी विलायती गाड़ियों को जलाकर खाक कर दूंगा। मैं ऐसा कर सकता हूं, इस बात में तुम्हें शक हो तो कहो तो मैं अभी तुम्हारे साथ चलूं। इस वक्त तो वहां तुम्हारे दर्जन भर हिमायती भी मौजूद हैं। बोलो, चलें। रुस्तम भाई ने विमल की आंखों में ऐसे हिंसक भाव देखे कि एक क्षण को तो उसकी जुबान का ताला लग गया। फिर वह बड़ी कठिनाई से कह पाया, नहीं, नहीं। गुड। विमल संतुष्टिपूर्ण स्वर में बोला, अपने वादे पर खरे उतरोगे तो जिंदगी में दोबारा कभी मेरी शक्ल नहीं देखोगे, और अगर वादा खिलाफी करोगे तो मैं नहीं करूंगा। यह बांद्रा वाले फ्लैट की चाबी है। विमल ने सुरजीत के फ्लैट की चाबी उसकी गोद में डाल दी। तुम्हारा सखाराम फ्लैट के बाथरूम में बंद है, उसे वहां से रिहा करवा लेना। यानी कि वह जिंदा है? हाँ। और वह औरत? वह जिंदा नहीं है। वह तो इस वक्त जहन्नुम में शैतान के साथ बैठी लंच कर रही होगी। लाश? उसकी लाश भीतर फ्लैट में ही है। नहीं, वह मैंने ठिकाने लगा दी है। ओह। रुस्तम भाई ने चैन की सांस ली। एक बात और बता दो। क्या? गाड़ी? सखाराम के पास जो गाड़ी थी वो कहाँ है? गाड़ी पहुंच जाएगी तुम्हारे पास। विमल लापरवाही से बोला। ओह, तो गाड़ी तुम्हारे पास है। गाड़ी तुम्हारे पास भाड़े समेत पहुंचेगी। मुझे भाड़ा नहीं चाहिए, गाड़ी भिजवा देना। ठीक है।
वो दो हज़ार रुपए, रुस्तम भाई झिझकता सा बोला, जब उस औरत के पास पहुँचे नहीं तो। तो क्या? तो वे मुझे डोगरा को लौटाने होंगे। और ऐसा कैसे करोगे तुम? ममेरा मतलब है, वह कभी तो मुझे मिलेगा ही। कभी तो उसे उस औरत की मौत की खबर लगेगी ही। क्योंकि ऐसी कोई नौबत आने से पहले उसका कत्ल हो चुका होगा होगा। क कत्ल? मेरे हाथों। रुस्तम भाई ने ज़ोर से थूक निगली। विमल ने रिवॉल्वर वापस जेब में रख ली और एक आखिरी चेतावनी भरी निगाह रुस्तम भाई पर डालकर वह कार से बाहर निकल आया। रुस्तम भाई ने यूँ कार आगे दौड़ाई, जैसे एक क्षण भी और फालतू वहाँ रुके रहने से कयामत आ सकती हो। विमल वहीं सड़क पर खड़ा रहा। कुछ क्षण बाद एक सफेद मार्क फॉर एम्बेसडर कार, जिसका नंबर उसके प्राइवेट टैक्सी होने की चुगली कर रहा था, विमल के पहलू में आ खड़ी हुई। कार नीलम चला रही थी। विमल के साथ कार में सवार हो गया। वह रुस्तम भाई की वही गाड़ी थी, जिस पर सखाराम बांद्रा तक पहुँचा था। गाड़ी तुरंत रुस्तम भाई के ऑफ़िस से विपरीत दिशा में दौड़ गई। Asterisk asterisk asterisk. Hotel Sea View Bombay के ऐश्वर्यशाली होटलों की श्रृंखला शामिल हुआ सबसे नया होटल था। वह फाइव स्टार डीलक्स रेटिंग वाला होटल था और उसकी 18 मंजिली इमारत आधुनिक वास्तुकला की भव्यता का अद्वितीय करिश्मा था। वह होटल राज बहादुर बखिया उर्फ़ काले पहाड़ के यूरोप अमेरिका तक फैले हुए एम्पायर का हेडक्वार्टर था। होटल की दूसरी से पांचवीं मंजिल तक के तमाम कमरे बखिया के एम्पायर के अत्यंत महत्वपूर्ण लोगों के लिए सुरक्षित थे। उन चार मंजिलों पर किसी अनधिकृत आदमी के कदम पड़ना असंभव था। अलबत्ता बाकी मंजिलों पर विधिवत रूप से आधुनिक फाइव स्टार होटल चलता था। रईस मेहमान आते थे, होटल की शानदार सर्विस का आनंद उठाते थे और चले जाते थे, लेकिन आज तक किसी को कानों कान खबर तक नहीं हुई थी कि वह होटल किसी माफिया स्टाइल संस्था का हेडक्वार्टर हो सकता था। किसी को यह तक पता नहीं लगा था कि होटल की दूसरी और पांचवीं मंजिल के बीच की चार मंजिलों में और बाकी मंजिलों कोई फर्क था।
काले पहाड़ की बादशाहत एकदम मफिया स्टाइल से चलती थी, लेकिन वहाँ मफिया का नाम नहीं इस्तेमाल किया जाता था, न ही उसे मफिया स्टाइल, ऑर्गेनाइजेशन, सिंडिकेट या आउटफिट जैसे फैंसी नामों से पुकारा जाता था। काले पहाड़ की ऑर्गेनाइजेशन कंपनी कहलाती थी। किसी भी संदर्भ में स्मगलरों, गैंगस्टरों और गुंडे बदमाशों के उस गिरोह का जिक्र आता था तो उसे कंपनी के नाम से संबोधित किया जाता था। उसी कथित कंपनी का एक इतना महत्वपूर्ण पुर्जा आज की तारीख में ज्ञान प्रकाश डोगरा भी बन चुका था कि वह कंपनी के हेडक्वार्टर होटल सीव्यू की दूसरी मंजिल का एक सुइट स्थायी रूप से अपने नाम कराने का हकदार माना जाने लगा था। कहने का मतलब यह था कि आज तक किसी को सपने में नहीं सूझा था कि होटल सीव्यू एक फाइव स्टार लक्स होटल के अलावा कुछ और भी हो सकता था और कंपनी की भी यह पूरी कोशिश थी कि ऐसी नौबत भविष्य में कभी न आए। कंपनी के उस हेडक्वार्टर को अस्तित्व में आए हुए तीन साल से अधिक हो गए थे, लेकिन आज तक वहां ऐसी कोई बात नहीं हुई कि जो वहां के इंतहाई इज्जतदार माहौल की सफेद चादर पर कोई हल्का सा भी बदनुमा दाग छोड़ पाती। कभी वहां कोई संदिग्ध चरित्र का व्यक्ति दाखिल होता या वहां से निकलता हुआ नहीं देखा गया था। कभी वहां पुलिस के कदम नहीं पड़े थे। कभी किसी संदर्भ में वहां की निगरानी तक नहीं हुई थी। होता वहां सब कुछ था, लेकिन कंपनी इस बात का पूरा ख्याल रखती थी कि कभी कोई गलत निगाह या इल्जाम लगाती उंगली होटल सीव्यू की तरफ न उठ सके। होटल के तहखाने से एक सुरंग वहां से कोई दो फरलांग दूर एक अन्य इमारत तक जाती थी और वह इमारत भी कंपनी की प्रॉपर्टी थी। कभी कोई इमरजेंसी आ जाने पर वह रास्ता बखूबी इस्तेमाल किया जा सकता था। कंपनी से संबंधित जो लोग होटल के फाइव स्टार सेटअप में खप पाने लायक पर्सनैलिटी नहीं रखते थे, उनका वहां आना जाना उसी रास्ते से होता था। कंपनी का कोई बड़ा आदमी अगर फिर भी पुलिस या सीआईडी की निगाहों में आ जाता था तो उसे फौरन आदेश मिल जाता था कि वह अपना होटल का सूट खाली कर दे और कहीं और जाकर रहे। इस वक्त ज्ञान प्रकाश डोगरा उसी होटल की दूसरी मंजिल के अपने सूट के बेडरूम में मौजूद था और विमला नाम की उस कॉलगर्ल का इंतजार कर रहा था जिसे कि तक वहां पहुंच जाना चाहिए था। उस वक्त उसने चाइना सिल्क का एक ड्रेसिंग गाउन पहना हुआ था और वह विशाल डबल बेड पर कई तकियों के सहारे एक बादशाह की तरह बड़े इत्मीनान से लेटा हुआ था। अगर उसे रत्ती भर इल्म होता कि उस वक्त वहां विमला स्थान पर विमल भी आ सकता था तो शायद वह उतने इत्मीनान से न लेटा रह पाता।
आज डोगरा उतना स्मार्ट और अधेड़ावस्था में भी बड़ी चौकस तंदुरुस्ती का वो नमूना नहीं रहा था, जो वह कभी इलाहाबाद में एरिक जॉनसन कंपनी के अस्तित्व के जमाने था। अब काहिल और आरा मतलब हो गया था और उसका जिस्म ढीला ढाला और थुलथुल हो गया था। खाने पीने के मामले में कोई पाबंदी न बरतने की वजह से आंखों के नीचे गोश्त की थैलियां सी लटकने लगी थीं और चेहरे की खाल स्थायी रूप से फटी-फटी और लाल सी लगने लगी थी। इलाहाबाद वाले डोगरा के मुकाबले में मौजूदा डोगरा हर बात में बदल गया था, नहीं बदला था तो एक बात में। नौजवान खूबसूरत औरतों का रसिया अब भी वह पहले ही जैसा था। उसने सामने दीवार पर लगी शानदार वॉल क्लॉक पर निगाह डाली और भुनभुनाता हुआ बोला, कहाँ मर गई हरामजादी। पहली तारीख को उसका मूड ठीक नहीं होता था और उसके सब्र का पैमाना जल्दी छलकने लगता था। पहली तारीख को उसके जहन में सुरजीत की याद आए बिना नहीं रह पाती थी। उसका विवेक उसे कचौटने लगता था और उसके दिल के किसी कोने से आवाज यह लगती थी कि वह सुरजीत के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहा था, लेकिन उस आवाज को वह हमेशा बड़ी बेरहमी से दबा देता था और इस काम को ज्यादा सहूलियत से अंजाम देने के लिए मिसेस पिंटो के वेश्यालय से एक बेहतरीन कॉल गर्ल तलब करता था। आज कोई विमला नाम की कॉल गर्ल वहां आने वाली थी, जिसके बारे में मिसेस पिंटो ने दावा किया था कि उसकी सूरत और फिगर देखते ही उसका हार्ट फेल हो जाएगा। हार्ट फेल हो जाएगा, मिसेस पिंटो की बात याद करके उसके होठों पर एक विद्रुपपूर्ण मुस्कराहट आई। लेकिन कमबख्त मर कहाँ गई थी? अब तक तो उसे कब का उनके साथ लेटी होना चाहिए था। इलाहाबाद में एरिक जॉनसन कंपनी जब तक चली थी, बहुत उम्दा चली थी और कंपनी उसके काम से संतुष्ट थी। बाद में कंपनी का पर्दाफाश होने पर भी डोगरा ने जिस होशियारी से स्थिति को हैंडल किया था, उसके लिए उसे ऐन ऊपर से शाबाशी मिली थी। उसी शाबाशी ने उसे कंपनी के हेडक्वार्टर में रखा जाने लायक एग्जीक्यूटिव बनाया था और रुपए पैसों के मामलों में उसे इतनी सामर्थ्य दी थी कि सुरजीत को फ्लैट खरीद कर देना और खर्चे पानी के लिए उसे हर महीने दो हजार रुपए देना डोगरा की इतना ही अहम काम लगता था, जैसे उसने किसी मंगते की झोली एक रोटी का टुकड़ा डाला हो।
मैं इतना भी न करूँ तो क्या कर लेगी साली मेरा। डोगरा हमेशा अपने आप को यही कहकर समझाता था। इलाहाबाद में सुरजीत के पति के जेल जाने के बाद से ही डोगरा को सुरजीत में भरपूर जोशोखरोश के साथ अपने साथ हमबिस्तर होने वाली उस औरत के दर्शन कभी भी नहीं हुए थे, जो कि सुरजीत हमेशा से थी। कभी वह सोचा करता था कि सुरजीत के बाद रति सुख की दुनिया खत्म थी और उसके होते किसी और औरत की इच्छा करने का ख्याल भी करना हिमाकत थी। लेकिन धीरे धीरे पता नहीं कैसे आग का धधकता शोला अपनी गर्मी खोता चला गया और पता नहीं कब राख का ढेर बन गया। शुरुआत में तो डोगरा का उन तब्दीलियों की तरफ ध्यान ही नहीं गया था, लेकिन उस जैसे अय्याश और कामवासना के सताए हुए मर्द का ध्यान कभी तो उन तब्दीलियों की तरफ जाना ही था। गया। वह फिर भी उसे बर्दाश्त करता रहा। लेकिन आग गर्म राख ही बनी रहती तो कोई बात थी। वह तो बर्फ की सिल बन गई। वह तो ऐसे मशीनी अंदाज से कपड़े उतारकर उसके साथ हम बिस्तर होने लगी, जैसे वह कोई जरूरी काम था जो वह डोगरा का कर रही थी, जैसे वह कोई जिम्मेदारी था जो वह डोगरा के लिए निभा रही थी। डोगरा भी उससे बेजार होता होता इस हद तक बेजार हुआ कि उसे सुरजीत के साथ लेटना कब्रिस्तान में दफनाए जाने के लिए तैयार पड़ी लाश के साथ लेटने जैसा लगने लगा। वैसे करने को वह सब कुछ करती थी, लेकिन वह ऐसा ही होता था जैसे बिजली का स्विच ऑन करने से कोई मशीन चालू हो जाती है और ऑफ करने से बंद हो जाती है। सुरजीत में हुई और होती जो रही तब्दीलियों को वह जुबान से बयान नहीं कर सकता था, लेकिन उसका दिल जानता कि सुरजीत के भीतर की औरत मर चुकी थी। फिर दो साल पहले कंपनी जब उस पर इतनी मेहरबान हुई कि कंपनी के हेडक्वार्टर में उसे उसका मौजूदा सूट मिल गया, तो उसने सुरजीत से पीछा छुड़ाने का फैसला कर लिया। उसने सुरजीत को बताया कि कंपनी उसे ट्रांसफर पर दुबई भेज रही थी और फिलहाल वह उसे वहां नहीं ले जा सकता था। उसने सुरजीत को बांद्रा वाला फ्लैट खरीद दिया, उसे फर्निश कर दिया और उसकी दो हजार रुपये महीने की माहवारी बांध दी। अपनी निगाह में उसने एक ऐसा इंतजाम कर लिया था जो दोनों के ही लिए निहायत मुनासिब था। लेकिन फिर भी उसके दिल के किसी कोने में अभी भी जिंदा कोई इंसानी जज्बा कम से कम पहली तारीख को जरूर उसे सुरजीत की याद दिला देता था और उसके विवेक थोड़ा बहुत झकझोर जाता था। इसलिए पहली तारीख को उसे दिन में ही मिसेस पिंटो के वेश्यालय की बेहतरीन कॉल गर्ल की जरूरत होती थी और उस कॉल गर्ल का नाम उसे विमला बताया गया था और वह अभी तक वहां नहीं पहुंची थी।
आने दो हरामजादी को डोगरा दांत पीसता हुआ बोला, पहले साली को लेट आने का ही मजा चखाऊँगा। उसने फिर वॉल क्लॉक पर निगाह डाली। तीन बीस हो गए थे, जबकि उसे तीन बजे ही वहां पहुंच जाना चाहिए था। तभी एकाएक फोन की घंटी बज उठी। उसने यही सोचा कि मिसेस पिंटो उसे यही खबर करने के लिए फोन कर रही होगी कि किसी वजह से विमला नहीं आ सकती थी। फोन सुने बिना ही उसे गुस्सा आने लगा। फिर उसने हाथ बढ़ाकर मेज पर पड़े दो टेलीफोनों में से बजते फोन का रिसीवर उठा लिया। हल्लो, वह कर्कश स्वर में बोला। डोगरा साहब। दूसरी तरफ से एक मर्दानी आवाज आई। हाँ, कौन बोल रहे हो? डोगरा साहब, मैं घोरपड़े बोल रहा हूं। मैं माफी चाहता हूं कि मैंने आपको डिस्टर्ब किया। माफी मत चाहो, डोगरा जले भुने स्वर में बोला, माफी चाहने से ज्यादा आसान काम करो, डिस्टर्ब मत करो। डोगरा फोन रखने ही वाला था कि उसके कान में घोरपड़े की व्यग्र आवाज पड़ी, डोगरा साहब, बात निहायत जरूरी न होती तो मैं हरगिज आपको डिस्टर्ब न करता। घोरपड़े कंपनी का ही आदमी था और वह पिछले दो सालों से डोगरा और रुस्तम भाई के बीच की कड़ी का काम कर रहा था। वही पहली तारीख को रुस्तम भाई के अंधेरी वाले बैंक में दो हजार रुपये जमा कर आता था। क्या हो गया है? इस बार डोगरा तनिक नम्र स्वर में बोला। अभी कुछ ठीक से बात पल्ले नहीं पड़ी डोगरा साहब। दरअसल मेरे पास रुस्तम भाई का टेलीफोन आया है, वह फौरन आपसे मिलना चाहता है। ऐसा क्या हो गया है? डोगरा सकपकाया, जो तुमसे मिलने से उसका काम नहीं चल सकता। मालूम नहीं। तुमने उसे मेरा कोई पता वता तो नहीं बता दिया? नहीं साहब। या उसे मेरा फोन नंबर दिया हो? नहीं साहब, इतना बेवकूफ नहीं हूं मैं। मैंने उसे यही कहा था कि आप मुझे महीनों से नहीं मिले हैं। अच्छा किया तुमने। लेकिन वह कहता है कि मैं आपको तलाश करूं। वह कहता है कि बात इंतहाई जरूरी है आपके लिए। डोगरा सोच में पड़ गया। रुस्तम भाई के पास उसके लिए इंतहाई जरूरी बात कौन सी हो सकती थी? उसके पास तो अगर कोई बात हो सकती थी तो सुरजीत से ही ताल्लुक रखती हो सकती थी, लेकिन उससे ताल्लुक रखती भी क्या बात हो सकती थी?
सिवाय पैसों वाली बात के। जरूर वह दो हजार रुपयों से ज्यादा बड़ी माहवारी की रकम चाहती होगी। अगर हरामजादी ने पैसे से ताल्लुक रखती कोई बात की, डोगरा ने दांत पीसते हुए मन ही मन फैसला किया तो वह उसे दो हजार रुपये भिजवाना भी बंद कर देगा। अब उसे हासिल क्या था कमबख्त से? वह तो खामखाह की भावनाओं के आवेग में बहकर उस पर मेहरबान हुआ जा रहा था। वह उसे हमेशा के लिए अपनी जिंदगी से धक्का दे दे तो वह उसका कुछ बिगाड़ थोड़े ही सकती थी। कुछ बिगाड़ना तो दूर, वह तो उसे ढूंढ तक नहीं सकती थी। रुस्तम भाई ने कतई कुछ नहीं बताया। प्रत्यक्षतः डोरा बोला कि आखिर हो क्या गया है जो वह मुझसे मिलने के लिए मरा जा रहा है। वह कहता है कि कोई आदमी आपको तलाश कर रहा है। मुझे? जी हाँ। और इसी चक्कर में उसने बांद्रा में एक औरत का खून भी कर डाला है। बांद्रा में एक औरत का खून कर डाला है, डोगरा आतंकित भाव से बोला। उसकी उंगलियां रिसीवर पर कस गई। और अब वह आदमी आपकी फिराक में है, आपकी तलाश में ही वह रुस्तम भाई तक पहुंचा था। रुस्तम भाई कहता है कि वह आदमी उससे बहुत खतरनाक तरीके से पेश आया था। लेकिन वह था कौन? पता नहीं। रुस्तम भाई ने इतना ही बताया है कि वह कैसे भी खून खराबे के लिए उतारू कोई सिख नौजवान था। सिख नौजवान? डोगरा सन्नाटे में आ गया। जी हाँ। घोरपड़े, मेरी रुस्तम भाई से मुलाकात का फौरन इंतजाम करो। आप कहाँ मिलना पसंद करेंगे उससे? किसी भी पब्लिक प्लेस पर, लेकिन यहां से अंधेरी से भी दूर। लेमिंगटन रोड पर एल्फ्रेड के बारे में? ठीक है। कितने बजे? रात नौ बजे। आज रात के? और कौन सी रात के, बेवकूफ? मैं इंतजाम करता हूं। घोरपड़े बौखलाए स्वर में था। डोगरा ने रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। वह पलंग पर से उठा और बेचैनी से बेडरूम में चहलकदमी चलने लगा। एक ही लफ्ज हथौड़े की तरह उसके जहन में बज रहा था। सिख नौजवान, सिख नौजवान, सिख नौजवान। उसने बांद्रा में एक औरत का खून कर दिया था।
अब अगर वह उसे तलाश कर रहा था तो वह औरत सुरजीत के अलावा और कौन हो सकती थी? और अगर वह औरत सुरजीत थी तो वह आदमी वह सिख नौजवान ज़रूर ज़रूर। तभी एकाएक कॉल बेल बज उठी। डोगरा तत्काल थमक कर खड़ा हो गया। फिर वह लंबे डग भरता हुआ बाहर वाले कमरे में पहुँचा। मुख्य द्वार पर पहुँचने से पहले उसने कर्कश स्वर में सवाल किया, कौन है? मुझे मिसेस पिंटो ने भेजा है। दूसरी ओर से एक इंतहा सुरीली आवाज़ आई। डोगरा ने दरवाज़ा खाला। एक अनिद्य सुंदरी ने भीतर कदम रखा। उसके खूबसूरत होठों पर एक हज़ार वाट के बल्ब जैसी जगमगाती हुई मुस्कराहट उभरी और वह मधुर स्वर में बोली, सॉरी, डार्लिंग, मुझे आने में देर हो गई। मैं विमला हूँ। विमला नहीं। डोगरा ने उसके पेट में इतनी ज़ोर घूंसा जमाया कि वह पीड़ा से बिलबिलाती हुई दोहरी हो गई, विमल विमल विमल। Asterisk asterisk asterisk. Dogra पढ़ा लिखा, समझदार और दुनियादार आदमी था। विमल के कारनामों से वह नावाकिफ नहीं था। उसने बेशुमार बार अखबारों में पढ़ा था कि सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल, जो कभी इलाहाबाद में एरिक जॉनसन कंपनी में अकाउंटेंट था और जहाँ से पचास हज़ार रुपए गबन करने की एवज में जिस दो साल की जेल की सजा हुई थी और फिर जो जेल ब्रेक में फरार हो गया था, ही विमल था। डोगरा ने अखबार में उसकी सरदार वाली और क्लीन शेव्ड सूरतें भी अगल बगल छपी देखी थीं, लेकिन फिर भी दिल से उसे कभी विश्वास नहीं हुआ था कि वह सीधा साधा मक्खी भी मारने के नाकाबिल कभी उसका माथत रह चुका सिख नौजवान इतना खतरनाक डकैत और इतना दुर्दांत हत्यारा बन सकता था। उसे भी अभी लगता था कि ज़रूर कहीं कोई गड़बड़ थी। किसी गलत आदमी को सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल समझा जा रहा या सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल को कोई गलत आदमी समझा जा रहा था। और फिर पिछले दिनों उसे एक ऐसी बात भी सुनने को मिली थी, जो केवल अंडरवर्ल्ड में ही कानों कान फैली थी, लेकिन जिससे पुलिस या अखबार वाले कतई नावाकिफ थे। उससे सुना था कि विमल कुछ महीने पहले राजनगर के पास कहीं एक मामूली मवाली के हाथों मारा जा चुका था। उस मवाली को विमल की छाती में सुआ उतारते समय यह नहीं मालूम था कि उसने एक ऐसे आदमी को मारा था, जो सात राज्यों में घोषित इश्तिहारी मुजरिम था। बाद में जब राजनगर के एक अमरीकी डिप्लोमेट के अपहरण के संदर्भ के सिलसिले में विमल का नाम बहुत जोरों शोरों से छपा था तो तभी उसे अपनी करतूत की अहमियत मालूम हुई थी और फिर राजनगर से भागकर बंबई में आया हुआ वह मामूली।
मवाली नशे की झोंक में अपनी किस्म के लोगों में अक्सर लगा था कि विमल नाम के इतने बड़े डाकू को उसने मारा था। उसने ने अखबार में यह भी पढ़ा था कि ऐन मौके पर घटना स्थल पर पुलिस भी पहुँच गई थी, लेकिन विमल की लाश घटना स्थल पर पड़ी नहीं मिली थी। जरूर लाश विमल के साथी उठाकर ले गए थे और उन्होंने चुपचाप कहीं उसका दाह संस्कार कर दिया था। लेकिन अब मुर्दा जिंदा कैसे हो उठा और वह फिर से सरदार कैसे बन गया? हजार शंकाएं मन में लिए डोगरा लेमिंगटन रोड पहुंचा। एल्फ्रेड का बार वाईएमसीए की बगल में था। उसने कार बार के सामने रोकने के स्थान पर वाईएमसीए के समीप रोकी। उसने आसपास निगाह दौड़ाई। एक अन्य कार में घोरपड़े मौजूद था। वह डोगरा की कार को पहचानता था। उसकी कार के रुकते ही वह अपनी कार से निकला और लगभग दौड़ता हुआ डोगरा की कार के पास पहुंचा। घोरपड़े एक भारी भरकम आदमी था, जिसके चेहरे पर चेचक के गहरे दाग थे। उसका निचला होंठ कटा हुआ था और नाक चपटी थी। जो सूट वह पहने था, उसमें वह बुरी तरह से फंसा हुआ मालूम हो रहा था। डोगरा कार से बाहर निकला। वह आ गया, उसने सवाल किया। जी हां। घोरपड़े हामफता हुआ बड़े अदब से बोला, भीतर एक कोने की मेज पर बैठा है। गुड। डोगरा ने एक सरसरी निगाह बार की तरह दौड़ाई और फिर बोला, घोरपड़े। हाँ साहब। तुमने एक बार बंबई के बाहर से आए किसी मामूली मवाली का जिक्र किया था, जो यह दावा करता था कि विमल नाम के एक बड़े खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम को उसने मारा था। जी हाँ। अब तो यह बात ठंडी पड़ चुकी है, लेकिन दो ढाई महीने पहले उस आदमी ने जब बंबई में कदम रखा था तो नशे की झोंक में वह अक्सर अपने उस कारनामे की डींग हाँकने लगता था। इतने बड़े गैंगस्टर को मार डाला होने का दावा एक पिद्दी जैसा मामूली आदमी कर रहा था, इसलिए मेरी भी उसमें दिलचस्पी हुई थी। फारस रोड के एक थर्ड रेट गैरकानूनी बार में मैंने उसे नशे की झोंक में यह डींग हाँकते सुना था। मैंने उससे सवाल किया था कि उस डाकू के सिर पर तो एक लाख रुपए का इनाम था, उसने वह कारनामा सरकार को बताकर वह इनाम क्यों नहीं हासिल किया था? उसने हर किसी की वाहवाही क्यों नहीं हासिल की थी? उसने क्या जवाब दिया था तुम्हारे इस सवाल का?
इस सवाल का जवाब वह गोल कर गया था, लेकिन नशे में यह जिद उसने नहीं छोड़ी थी कि उसने विमल की छाती में यह लंबा घोरपड़े ने हाथ के इशारे से सुए की लंबाई बयान की बर्फ काटने वाला सुआ उतारा था। क्यों? ऐसी नौबत कैसे आई थी? मालूम नहीं। साहब, मुझे तो वह आदमी झूठ बोलता लगा था, इसलिए मैंने उसके साथ ज़्यादा सिरखपाई नहीं की थी। मैं तो उसे इसलिए टटोलने गया था कि अगर वह वाकई ऐसा सूरमा था तो वह कंपनी के काम का आदमी हो सकता था, लेकिन वह कुछ भी नहीं था। लेकिन मैंने विमल को मारा था कि रट वह यूँ लगाए रहता था, जैसे किसी गुलेल चलाने वाले ने बब्बर शेर का शिकार किया हो। उसने इस बात की तस्दीक की थी कि विमल मर गया था। यह सवाल तो मैं उससे तब पूछता न, साहब, जबकि मुझे उसकी बात पर विश्वास होता। उसका कोई नाम धाम? नाम पीटर बताता था वह अपना। काम धंधे के बारे जहाँ तक मेरा ख्याल है, तब तक तो वह कुछ भी नहीं करता था। अब कुछ करता हो तो कह नहीं सकता। वैसे मुझे ऐसा सुनने को मिला था कि राजनगर में वह टैक्सी चलाता था और यहाँ बंबई में भी वह यही धंधा पकड़ना चाहता था। राजनगर भी बंबई जैसा ही बड़ा शहर है। उसने बताया नहीं कि राजनगर छोड़कर वह बंबई क्यों आया। मैंने उसके मुँह से निकली ऐसी कोई बात नहीं सुनी, घोरपड़े। हाँ साहब, उस आदमी को तलाश करो। जी, उस आदमी को जल्द से जल्द तलाश करो और उसे पकड़कर मेरे पास लाओ। डोगरा साहब, यह दो ढाई महीने पहले की बात है, जब वह नशे में इस प्रकार की बड़क मारा करता था। लेकिन बाद में उसके एक ही बात बार बार दोहराने से जब उसके श्रोता बोर होने लगे थे तो उसने इस बारे में कुछ बकना, झकना बंद कर दिया था। तब तक मैं भी चेक कर ही चुका था कि वह कंपनी के काम का आदमी नहीं था। मौजूदा हालात में इतनी बड़ी बंबई में उस इकलौते, निहायत मामूली आदमी को तलाश करना तो बड़ा मुश्किल होगा। मुश्किल ही होगा न, डोगरा सख्ती से बोला, नामुमकिन तो नहीं। जी हाँ। जी हाँ। नामुमकिन तो नहीं। अगर वह बंबई में भी टैक्सी का ही धंधा पकड़ने आया था तो उसे तलाश करना कोई खास मुश्किल काम साबित नहीं होगा। बशर्ते कि जो वह कहता था, वह उसने किया भी हो।
घोरपड़े, यह बशर्ते की वाली ज़ुबान मुझे मत सुनाओ। तुमने उस आदमी को तलाश करना है। समझ गए? हाँ साहब, मैं कल से ही उसकी तलाश करवानी शुरू करता हूँ। कल से नहीं, आज से, अभी से। ठीक है डोगरा साहब। फिर डोगरा बिना उसकी तरफ दृष्टिपात किए उसे अपनी कार के ही पास खड़ा छोड़कर बार की ओर बढ़ गया। वह बार में दाखिल हुआ। रुस्तम भाई उसे बार काउंटर से बहुत परे एक तन्हा कोने में एक मेज पर अकेला बैठा दिखाई दिया। डोगरा को बार में दाखिल होता देखकर वह उठ खड़ा हुआ और उसने डोगरा की तरफ हाथ हिलाया। डोगरा लंबे डग भरता हुआ उसके पार पहुंचा। रुस्तम भाई ने उसका अभिवादन किया, जो कि डोगरा ने उस पर एहसान सा करते हुए गर्दन के एक झटके के साथ स्वीकार किया। दोनों बैठ गए। डोगरा साहब, रुस्तम भाई ने व्याकुल भाव से कहना चाहा, वो आदमी। ठहरो। डोगरा ने उसे टोका, सबसे पहले उस सरदार के बच्चे का हुलिया बयान करो। रुस्तम भाई ने किया। मझोला कद, इखरा बदन, बड़ी बड़ी आंखें, सुतवा नाक, खूबसूरत होंठ, मोतियों जैसे सफेद सुडौल दांत, धीर गंभीर आवाज, नीले रंग का शानदार सूट, लाल टाई, लाल पगड़ी, काली फिफ्टी वगैरह। सोहल, डोगरा ने बड़े वितृष्णापूर्ण भाव से मन ही मन सोचा, इतने मामूली आदमी से तुम डर गए रुस्तम भाई। प्रत्यक्षतः वह व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। उसके पास रिवॉल्वर थी। रुस्तम भाई बोला, ओह, लेकिन मैं रिवॉल्वर से नहीं डरा। टू, मैं उसकी आंखों से डरा, उसकी निगाह से डरा। डोगरा साहब, उसके पास रिवॉल्वर होते हुए भी मैं खाली हाथों से उसकी गर्दन मरोड़ सकता था, लेकिन उसकी आंखों में उसके शरीर ने झुरझुरी ली। उसकी आंखों में मुझे ऐसा हिंसक भाव दिखाई देता था कि मैं उससे निगाह मिलाने की ताब नहीं लापता था। उसकी आंखों में ऐसी ज्वालासी धधकती थी कि मुझे लगता था कि वह आदमी सारी दुनिया को तबाह कर डालने की कुव्वत रखता था। उसने मेरे अहाते में खड़ी मेरी सारी कारों को तबाह कर देने की धमकी दी थी, तब धमकी दी थी जबकि वहां मेरे दर्जन भर हिमायती भी मौजूद थे और वह अकेला था, लेकिन फिर भी मेरी हिम्मत नहीं हुई थी उसकी धमकी कबूल करने की।
उसने तुम्हें यह धमकी किस सिलसिले में दी थी? वह चाहता था कि मैं आपको उसके बारे में कुछ न बताऊं। लेकिन तुम तो बता रहे हो। डोगरा साहब, रुस्तम भाई शिकायत भरे स्वर में, मैं आपका दोस्त हूं, बचपन का। अरे हाँ हाँ। तभी एक वेटर वहां पहुंचा। पांच मिनट बाद आना। उसके मुंह भी खोल पाने से पहले डोगरा बड़ी सख्ती से बोला। वेटर फौरन वहां से कूच कर गया। वह चाहता क्या था? डोगरा ने पूछा, तुम्हारे पास पहुंचा क्यों वो? वह मुझसे आपका पता जानना चाहता था। किस लिए? वह वह कहता था, बोला, वह कहता था कि। रुस्तम भाई झिझकता हुआ, जरा जल्दी जल्दी जुबान चलाओ। डोगरा साहब, वह आदमी आपके कत्ल का इरादा रखता है। रुस्तम भाई फट पड़ा। मेरे कत्ल का इरादा रखता है? डोगरा हड़बड़ाया और फिर संभला, मेरा कत्ल करना कोई मजाक है। साला जानता नहीं मैं कंपनी का आदमी हूं और मेरे पीछे एक फौज जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। कोई हंसी खेल है मेरा कत्ल करना? मैं हरामजदे को मक्खी की तरह मसल कर रख दूंगा। रुस्तम भाई खामोश बैठा रहा। मुझे सारी कहानी सुनाओ, डोगरा ने आदेश दिया। रुस्तम भाई ने अपने और विमल के बीच में हुआ वार्तालाप दोहरा दिया। ओह! अंत में डोगरा बोला, तुमने किसी को बांद्रा भेजा था? मैं खुद वहां गया था, रुस्तम भाई बोला, मुझे वहां मेरा अपना आदमी तो बेहोशी की हालत में बाथरूम में बंद पड़ा मिला था, लेकिन औरत वहां नहीं थी। हूं। औरत के फ्लैट के सामने एक बड़ी खुराफाती बुढ़िया रहती है। उसने मुझे कोई रेफ्रिजरेटर कंपनी का आदमी समझा था। वह मुझसे पूछ रही थी कि क्या मैं मिसेस सिंह का फ्रिज मरम्मत के बाद वापस लाया था और यह कि क्या कुछ मालूम हुआ था कि ले जाते वक्त फ्रिज इतना भारी क्यों था। मेरे मामूली से इसरार पर उसने मुझे फ्रिज की कहानी कह सुनाई थी। डोगरा साहब, लगता है औरत के कत्ल के बाद उसकी लाश फ्रिज में बंद करके फ्लैट से निकाली गई थी। कहने का मतलब यह है कि सरदार ने सच बोला था कि उसने उस औरत का कत्ल कर दिया था और और अब वह आपके कत्ल की फिराक में था। और और वह दो हजार रुपयों के बारे में कुछ कह रहा था। क्या?
वह कहता था कि आप उसके कर्जदार थे और आपकी कोई भी रकम अपने काबू में कर लेने का पूरा हक पहुंचता था उसे। वह मुझे अपना कर्जदार बताता था। हाँ, मैंने कौन सा कर्जा देना है हरामजादे का? रुस्तम भाई खामोश रहा। अपनी उस आंदोलित अवस्था में डोगरा उस कथित कर्ज का रिश्ता गबन की उस पचास हजार की रकम के साथ न जोड़ सका जो हथियाई तो उसने थी, लेकिन जिसके लिए जेल सोहल गया था। उसने तुम्हें यह नहीं बताया? डोगरा ने पूछा कि वह मेरा कत्ल करना क्यों चाहता था? नहीं, रुस्तम भाई बोला। या उसने बांद्रा वाली औरत का कत्ल क्यों किया था? नहीं। तुमने उसे क्या बताया? कुछ भी नहीं। मैं क्या बताता उसे? वह तो मुझसे आपका पता पूछ रहा था। और आपका पता मालूम कहाँ था मुझे? अभी भी कहाँ मालूम है। लेकिन तुम्हें घोरपड़े का नाम, पता, टेलीफोन नंबर वगैरह सब कुछ मालूम है। डोगरा उसे घूरता हुआ बोला। घोरपड़े का मैंने नाम तक नहीं लिया था। अगर लिया हो तो बता दो। यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं ताकि मैं घोरपड़े को सावधान कर दूं कि वह सरदार उस तक पहुंच सकता था और फिर वही उसका काम तमाम कर दे। मैंने घोरपड़े का नाम नहीं लिया था। पक्की बात? एकदम पक्की बात, डोगरा साहब। हूं। लेकिन जब वह पीछे ही पड़ गया था तो? रुस्तम भाई संकोचपूर्ण स्वर में बोला, तो मैंने उसे बैंक में दो हजार रुपये जमा होने और उन्हें निकलवाने के सिस्टम के बारे बताया था। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वह कहानी अब खत्म। तुम वह बैंक अकाउंट बंद कर दो। उस औरत के मर जाने के बाद अब उस खाते की जरूरत नहीं रही। और और मैंने उसे बताया था कि आप काले पहाड़ के गैंग के आदमी हैं। वह फिकरा मुंह से निकलते ही उसने अपने होंठ काट लिए। वह फिकरा सुनते ही डोगरे के चेहरे के भावों में तुरंत हुए परिवर्तन को देखकर वह सहम गया। तुमने मेरे संदर्भ में काले पहाड़ का नाम लिया। डोगरा सांप की तरह फुंफकारा। मैंने ऐसा आपका रोब गांठने के लिए किया था। रुस्तम भाई सहमकर बोला, मैंने सोचा था कि वह कोई मामूली गुंडा बदमाश था जिसकी आपसे कोई बेमानी रंजिश थी, और यह सुनते ही कि आप काले पहाड़ के गैंग के महत्वपूर्ण आदमी थे, उसका दम खुश्क हो जाएगा।
फिर हो गया दम खुश्क उसका। डोगरा आंखें निकालकर बोला। रुस्तम भाई के मुंह से बोल न फूटा। उसकी निगाह झुक गई और वह अपने सूखे होठों पर जुबान फेरने लगा। यानी कि नहीं हुआ। रुस्तम भाई ने थूक निगली। और क्या बताया था तुमने उसे काले पहाड़ के बारे में? कुछ नहीं। रुस्तम भाई धीरे से बोला। उसे लग रहा था कि आगे झूठ बोलने में ही उसका कल्याण था। यह तो जरूर बताया होगा कि काला पहाड़ चीज क्या है। इसके बिना उस पर रोब कैसे पड़ता काले पहाड़ का। रुस्तम भाई ने डरते डरते सहमति में सिर हिलाया। तुमने मेरे संदर्भ में काले पहाड़ का नाम लेकर ही उसे यह संकेत दे दिया है कि मैं भी बंबई में ही होऊंगा। बंबई के अंडरवर्ल्ड का बच्चा बच्चा काले पहाड़ के बारे में जानता। मामूली सी पूछताछ से वह बहुत कुछ जान जाएगा। रुस्तम भाई, मेरा पता ठिकाना न जानते हुए भी काले पहाड़ का नाम लेकर तुमने एक बड़ी मजबूत उंगली मेरी तरफ उठवा दी है। तुम्हें इतना मुंह नहीं फाड़ना चाहिए था। मुझसे गलती हो गई, रुस्तम भाई कंपित स्वर में बोला। खैर, अब इस गलती को सुधारने का यही तरीका है कि इससे पहले कि सरदार मुझ तक पहुंचे, मैं उस तक पहुंच जाऊं। उसका पता बोलो। मुझे नहीं मालूम। क्या? डोगरा आंखें निकालकर बोला। सरदार ने मुझे अपना कोई पता नहीं बताया था। उसने तो मुझे अपना नाम तक नहीं बताया था। ऐसा कैसे हो सकता है? उसने तुमसे जरूर कहा होगा कि अगर भविष्य में कभी तुम्हें मेरा पता मालूम हो जाए या इत्तफाक से तुम कहीं मुझसे टकरा जाओ तो तुम उसे फलां पते पर खबर कर दो। उसने नहीं कहा था। इस बाबत तो उसके मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकला था। उसने मुझे सुझाया तक नहीं था कि मैं ऐसा कर सकता था। यानी कि तुम उसे भरोसे के काबिल आदमी नहीं लगे थे। रुस्तम भाई खामोश रहा। वह दोनों तरफ से बेवकूफ बन गया था। सरदार की चेतावनी को नजरअंदाज करके उसने उसकी खबर डोगरा तक इस उम्मीद में पहुंचाई थी कि डोगरा उसे शाबाशी देगा और उसकी निगाह में डोगरा की शाबाशी काले पहाड़ की शाबाशी थी, लेकिन यहां तो लेने के देने पड़े जा रहे थे। शाबाशी तो क्या मिलती, उसे डर लग रहा था कि कहीं कोई सजा न मिल जाए, कहीं काले पहाड़ का कोई कहर न टूट पड़े उस पर।
और अगर सरदार को भनक लग गई कि वह डोगरा तक पहुँचा था तो वह ज़रूर ही उसे जान से मार डालेगा। आज का दिन ही मनहूस था उसके लिए। आज फ्लैश उसकी बहुत दुर्गति हुई थी। वह पूरे बत्तीस हज़ार रुपए हारा था। अभी वह उस रकम का मातम मनाकर हटा नहीं था कि अब डोगरा उसकी जान का जंजाल बना जा रहा था। कैसी सांपट सुंदर जैसी हालत हो गई थी उसकी। उस आदमी को तलाश करो, डोगरा कह रहा था। जी रुस्तम भाई चौंक कर बोला। बहरे हो? मैं कह रहा हूँ, सरदार को तलाश करो। मैं तलाश करूँ। रुस्तम भाई अविश्वासपूर्ण स्वर में बोला। हाँ। मैं कैसे तलाश करूँ? कैसे भी करो लेकिन करो। लेकिन लेकिन वेकिन कुछ नहीं। अपनी खैरियत चाहते हो तो किसी भी तरीके से यह काम करो। उस सरदार के बच्चे को कहीं से भी खोदकर निकालो। रुस्तम भाई, जो बेवकूफ़ी काले पहाड़ का नाम अपनी ज़ुबान पर लाकर तुम कर चुके हो, अगर उसकी सजा से बचना चाहते हो तो उस सरदार का ठिया ठिकाना मालूम करो। यह काम अगर तुम न अंजाम दे पाए तो बंबई की सड़कों पर न तुम्हारी कोई प्राइवेट टैक्सी दिखाई देगी, न तुम्हारा कोई ड्राइवर दिखाई देगा और न तुम दिखाई दोगे। और डोगरा उठ खड़ा हुआ मैं चला। डोगरा साहब, रुस्तम भाई चाबी लग खिलौने की तरह उछलकर खड़ा हो गया और फरियाद करने लगा, डोगरा साहब, जरा रुकिए। एकाध ड्रिंक तो। लेकिन डोगरा ने उसकी तरफ़ ध्यान नहीं दिया। वह बेडक भरता हुआ वहाँ से बाहर निकल गया। रुस्तम भाई धम्म से वापस कुर्सी पर बैठ गया। उसने अपने हाथों से अपना माथा थाम लिया। अब ड्रिंक लाऊं, साहब? उसने सिर उठाया। वेटर फिर उसके सामने आ खड़ा हुआ था। व्हिस्की लाओ। रुस्तम भाई मरे स्वर में बोला। कोई भी। बड़ा पैग। वेटर ने बोला। बोतल ला हरामजादे। वह एकाएक झल्लाकर पूछा। यूँ वहाँ से भागा, जैसे उसने भूत देख लिया हो। Asterisk asterisk asterisk. दो दिन विमल बंबई के अंडरवर्ल्ड में राज बहादुर बखिया के बारे में पूछताछ करता रहा।
सबसे पहले उसे यही सुनने को मिला कि राज बहादुर बखिया काला पहाड़ क्यों कहलाता था। वह साढ़े छह फुट कद का, खूब हट्टाकट्टा अत्यंत शक्तिशाली काला भुजंग आदमी था और देखने में काला पहाड़ ही लगता था। इसलिए जब बंबई के अंडरवर्ल्ड में आरंभ में उसका आतंक फैला था तो वह काला पहाड़ कहलाने लगा था। उसी नाम से वह आज तक भी प्रसिद्ध था। काला पहाड़ कभी 20 साल की उम्र का एक बालक था, जो गुजरात के एक छोटे से गांव से चलकर बंबई आया था। तब वह बहादुर के नाम से जाना जाता था और वह फ्लोरा फाउंटेन के सामने बैठकर बूट पॉलिश किया करता था। उन दिनों बूट पॉलिश कराने की इकन्नी लगा करती थी। एक दिन एक मामूली बदमाश ने उससे बूट पॉलिश कराया और उसे वह इकन्नी नहीं दी। बहादुर ने उस बदमाश को पीट दिया। मार खाने वाला बदमाश अपने तीन चार हिमायतियों के साथ वापस लौटा, लेकिन बहादुर ने उन चारों कभी धुनाई कर दी। उन पिटे बदमाशों में से एक उस इलाके के एक मशहूर दादा का चमचा था और वह दादा खुद एक ऐसे स्मगलर का सहकारी था जो स्मगलरों के एक बहुत बड़े गैंग का छोटा पुर्जा था। पिटे हुए बदमाशों ने जाकर उस दादा से बहादुर की शिकायत की। वह दादा देखे हुए था। वह बहादुर जैसे लोगों की जात को पहचानता था। वह जानता था कि ऐसे लोग गरीबी और अभाव से तंग आकर मन में डेथ विश लेकर घर से निकलते थे, इसलिए उनका कोई बुरा या खतरनाक अंजाम उन्हें डरा नहीं सकता था। उस दादा ने बहादुर को कोई सजा देने के स्थान पर उसे एक काम का आदमी समझकर उसे अपने संरक्षण में ले लिया। फिर बहादुर उस दादा के माध्यम से उसके उस्ताद स्मगलर तक पहुंचा, जहां कि उसे पहली बार दौलत की बू मिली। एक बार दौलत की बू लगने की देर थी कि कभी बूट पालिश करने वाले उस छोकरे ने तबाही मचा दी। वह सीढ़ी दर सीढ़ी तरक्की की बेशुमार मंजिलें तय करता चला गया। पहले उसने उस स्मगलर का खून करके उसकी जगह खुद ले ली। फिर उसने गैंग में अपने लिए एक महत्वपूर्ण स्थान बना लिया। फिर वह उस गैंग का बॉस बन गया। फिर उसने गांव से अपने तीन भाइयों को भी बुला लिया और उन्हें भी अपने धंधे में लगाकर अपनी शक्ति का विस्तार करना आरंभ कर दिया। उसका वह बढ़ता हुआ प्रभुत्व बंबई के अन्य टॉप के स्मगलरों और बड़े गैंगस्टरों को पसंद न आया। उन्होंने बहादुर और उसके भाइयों को पहले दबाने की, फिर अपनी तरफ मिलाने की और फिर उनको खत्म कर देने की कोशिश की, लेकिन तब तक बहादुर और उसके भाइयों पर भी शक्ति का नशा हावी हो चुका था। उन्होंने बॉस लोगों का डटकर विरोध किया। उसी चक्कर में बंबई के अंडरवर्ल्ड में ऐसी गैंगवार छिड़ी।
जिसकी दूसरी मिसाल सारे हिंदुस्तान में मिलनी मुश्किल थी। बहुत खून बहा, बहुत लोगों की जाने गई। बहादुर के कई आदमियों के साथ उसके दो भाई भी मारे गए, लेकिन अंतिम जीत बहादुर की हुई। उस जीत ने उसका सिक्का सारी बंबई के गैंगस्टरों पर जमा दिया। सबने बहादुर के सामने घुटने टेक देने में ही अपना कल्याण समझा। बहादुर की बंबई में जय जयकार हो गई। वह बहादुर से राज बहादुर बखिया और राज बहादुर बखिया से काला पहाड़ बन गया और तब बंबई के अंडरवर्ल्ड के बेताज बादशाह माने जाने वाले बिशंभरदास रंग से दो या तीन कदम ही नीचे माना जाने लगा। नारंग का मुकाबला तब वह नहीं कर सकता था, क्योंकि नारंग तो सारे एशिया का स्मगलर किंग माना जाता था, लेकिन काला पहाड़ बन जाने पर नाम बखिया ने भी कम नहीं कमाया। वक्त के साथ साथ भंवर की लहरों की तरह उसका नाम भी बंबई से बाहर फैलता चला गया। फिर बड़े रहस्यपूर्ण ढंग से गोवा में नारंग की और उसके जल्लाद रणजीत चौगुले की और उसके एक और अत्यंत विश्वसनीय व्यक्ति की हत्या हो गई। नारंग की हत्या होते ही उसकी जगह के कई दावेदार निकल आए। उन दावेदारों में एक काला पहाड़ भी था। बंबई के अंडरवर्ल्ड में फिर भयंकर गैंग वार छिड़ गई, खूब मारकाट मची, लेकिन उस बार भी अंतिम विजय काले पहाड़ की ही हुई। उसने नारंग की जगह तो ली ही, अपना प्रभुत्व भी उसने नारंग से कई गुना ज्यादा बनाकर दिखाया। उसने माफिया तक से गठजोड़ पैदा कर ली और एक बार एशिया को ही नहीं, लगभग सारी दुनिया को अपना कार्यक्षेत्र बना दिखाया। नारकोटिक्स की स्मगलिंग के धंधे पर उसने विशेष जोर दिया। यह एक ऐसा काम था जिसे नारंग कभी ठीक से अंजाम नहीं दे सका था, लेकिन काले पहाड़ की सूझबूझ की उपज एरिक जॉनसन कंपनी की ओट में नारकोटिक्स का धंधा खूब पनपा। बाद में एरिक जॉनसन कंपनी बंद हो गई, लेकिन विमल का तब मालूम हुआ कि वह कंपनी नाम को ही बंद हुई थी। उसका स्थान लगभग फौरन ही सुवेगा इंटरनेशनल नामक कंपनी ने ले लिया था और कंपनी की शाखाओं को इधर उधर सरका दिया गया था और पुराना स्टाफ रिटायर कर दिया गया था या बदल दिया गया था। डोगरा जैसे चंद लोग जो अपने आप को ज्यादा मुस्तैद और विश्वसनीय साबित कर पाए थे, उन्हें हेडक्वार्टर की छत्रछाया में बुला लिया गया था। विमल की पूछताछ से इस बात की तस्दीक तो हुई कि जुहू का नया five star deluxe hotel Sea View काले पहाड़ का हेडक्वार्टर था, लेकिन इस बात की गारंटी किसी ने न की कि खुद काला पहाड़ भी वहीं रहता था।
बंबई में सुवेगा इंटरनेशनल का दफ्तर बंबई के मैनहट्टन कहलाने वाले कफ परेड के इलाके में था। चूहू के मुकाबले में बंबई का दूसरा सिरा था। इस बात की भी स्पष्ट शब्दों में तस्दीक न हो सकी कि ज्ञान प्रकाश डोगरा होटल सीव्यू में ही रहता था, लेकिन यह कई लोगों ने कहा कि अगर वह काले पहाड़ की ऑर्गेनाइजेशन का कोई महत्वपूर्ण पुर्जा माना जाता था तो वह जरूर सीव्यू में ही रहता होगा। सीव्यू में स्थायी रूप से रहने का मौका काले पहाड़ का ऐसा इनाम था जो वह केवल अपने अत्यंत विश्वासपात्र लोगों को ही देता था। विमल को यह भी बताया गया कि माफिया के स्टाइल में काले पहाड़ का निज़ाम सीढ़ी दर सीढ़ी चलता था। प्रशासन का यह तरीका उसने माफिया से ही सीखा था कि टॉप बॉस तक हर किसी की पहुंच नहीं होनी चाहिए थी, इसलिए उसकी ऑर्गेनाइजेशन में चंद ही लोग थे जिनकी पहाड़ तक सीधी पहुंच थी। विमल को डोगरा की सीधी पहुंच काले पहाड़ तक होने की संभावना नहीं के बराबर लगी। अभी कल तक जो आदमी एरिक जॉनसन की एक छोटी सी ब्रांच का मैनेजर था, वह आनन फानन इतनी तरक्की कर चुका नहीं हो सकता था कि वह काले पहाड़ का हमप्याला हमनिवाला बन गया होता। उसका सुरजीत से निर्दयता तथा कमीनगी से न पेश आना भी इसी बात की ओर संकेत करता था। फिर भी डोगरा से टक्कर लेना काले पहाड़ से टक्कर लेने जैसी सूरत अख्तियार कर सकता था। उन दो दिनों की निरंतर पूछताछ और भटकन से विमल को अपने बारे में भी एक निहायत दिलचस्प बात मालूम हुई। बंबई के अंडरवर्ल्ड में उसके भी खूब चर्चे थे। उसके कारनामों का जिक्र लोग बड़ तारीफी अंदाज से करते थे और राजनगर में अमरीकी डिप्लोमेट के अपहरण के उसके ताजातरीन कारनामे की तो बहुत ही चर्चा थी। उस चर्चे के कई संस्करण विमल को सुनने को मिले, जैसे विमल सी आई ए के एजेंटों द्वारा कत्ल कर दिया गया था। विमल को उसके अपने साथियों ने मार डाला था। विमल ने अपने सारे साथियों को मार डाला था और दस करोड़ की फिरौती लेकर भाग गया था। फिरौती अदा हुई ही नहीं थी क्योंकि अमरीकियों को खबर लग गई थी कि उनका डिप्लोमेट अपहर्ताओं द्वारा मार डाला गया था। उसका हार्ट फेल हो गया था। उसने आत्महत्या कर ली थी। वह अपहर्ताओं की कैद से आजाद होकर खुद ही वापस लौट आया था।
दो मामूली बदमाशों ने विमल समेत सारे अपहर्ताओं का खून कर दिया था और अमरीकी डिप्लोमेट को प्लेट में सजाकर वापस एम्बेसी के ऑफिस में पहुंचा दिया था, जिसकी एवज में कि उन्हें बहुत मोटा इनाम मिला था। कहने का मतलब यह था कि जितने मुंह उतनी बातें। लेकिन अधिकतर लोगों का ख्याल यही था कि विमल मर चुका था और शायद यही वजह थी कि किसी ने विमल की सूरत की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी थी, वह पहचाना नहीं गया था। अगला कदम विमल ने यह उठाया कि उसने अपना मौजूदा होटल छोड़ दिया और एक हनीमूनिंग कपल की तरह जाकर होटल सीव्यू में बस गया। उन्हें होटल की आठवीं मंजिल पर एक सूट मिला। अगर यह वाकई काले पहाड़ का हेडक्वार्टर है, नीलम बोली, तो यह तो शेर की मांद में कदम रखने जैसा काम किया है तुमने। यह मैंने चिराग तले अंधेरा वाली कहावत पर अमल किया है। विमल बोला, मुझे इस बात की गारंटी नहीं है कि मेरी तमाम धमकियों के बावजूद भी रुस्तम भाई मेरे बारे में अपनी जुबान बंद रख सकेगा। अगर उसने डोगरा को मेरे बारे में बताया और डोगरा ने मेरी तलाश शुरू करवाई तो यह बंबई की आखिरी जगह होगी जहां उसे मेरी मौजूदगी का ख्याल आएगा। ओह, और फिर अगर डोगरा यहाँ है तो मेरे मिशन में मुझे यहाँ रहकर अपेक्षाकृत सहूलियत से कामयाबी हासिल हो सकती है। तुम डोगरा का पीछा छोड़ क्यों नहीं देते हो? तुम अपनी बीवी से बदला लेना चाहते थे, तुम्हारा वह मिशन तो तुम्हारी बीवी के साथ खत्म हो गया। लेकिन वैसे नहीं खत्म हुआ जैसे कि मैं चाहता था कि वह होता। उसने आत्महत्या न की होती तो बात दूसरी थी, लेकिन उसने आत्महत्या करके अपना इंसाफ खुद कर लिया और अपने सारे पाप धो लिए। अब मुझे डोगरा से अपना ही नहीं, अपनी बीवी का भी बदला लेना है। उस शख्स ने सिर्फ ही जिंदगी तबाह नहीं की, सुरजीत की भी जिंदगी तबाह की। अब मैं डोगरा का कत्ल इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि उसने मेरी जिंदगी तबाह की या क्योंकि मैं उससे हद से बाहरी नफरत करता हूँ। अब मैं डोगरा का कत्ल इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि मैंने उससे एक हिसाब बराबर करना है, उसके साथ एक स्कोर सेटल करना है। खामोश रही। प्रत्यक्षत वह विमल की बातों से आश्वस्त नहीं थी। और फिर मैंने अभी उससे अपनी वो रकम वसूल करनी है जिसमें से अभी दो हजार रुपये ही मेरे हाथ लगे हैं। अभी मैंने उससे अपने अड़तालीस हजार रुपये हासिल करने हैं।
उसका कत्ल कर देने के बाद यह रकम हासिल हो सकेगी तुम्हें? जरूर हासिल हो सकेगी। तुम देखना तो सही मैं क्या करता हूँ। नीलम, इस रकम के लिए मैं बहुत कोहराम मचाने का इरादा रखता हूँ। इतनी मामूली रकम की खातिर। यह रकम मामूली है या कुबेर का खजाना, लेकिन आज की तारीख में यह रकम मेरी नाक का बाल है और मैं इसे हासिल करके रहूंगा। मर्जी तुम्हारी। तीसरे दिन का एक बड़ा भाग विमल ने होटल सी व्यू का जुग्राफिया समझने की कोशिश में गुजारा। उसने अनुभव किया कि दूसरी से लेकर पांचवीं तक की चार मंजिल बाकी होटल से एक तरह से सील करके अलग की गई हुई थीं। जो लिफ्ट होटल की सबसे ऊपर की मंजिल तक जाती थी, उनके इंडिकेटर पर दो से पांच तक की मार्किंग तक नहीं थी। पहली मंजिल के बाद लिफ्ट सीधी छठी मंजिल पर पहुंचती थी। पहली मंजिल पर दो बड़े हॉल, कॉन्फ्रेंस रूम और एक रेस्टोरेंट था। ग्राउंड फ्लोर पर दो रेस्टोरेंट, एक कॉफी शॉप और होटल का प्रशासनिक कार्यालय था। विमल ने सीढ़ियों के रास्ते छठी मंजिल से पांचवीं पर या पहली से दूसरी पर जाने की कोशिश की तो उसने सीढ़ियों के आगे लोहे की भारी ग्रिलें लगी पाई और उन्हें मजबूत तालों से बंद किया हुआ पाया। दूसरी और पांचवीं मंजिल के बीच की मंजिलों के लिए अलग लिफ्टें थीं, जिन तक पहुंचने के लिए रास्ता जाता तो होटल की मेन लॉबी से होकर ही था, लेकिन उस रास्ते के दहाने पर एक बिजली द्वारा संचालित दरवाजा था जो हर वक्त बंद रहता था। उस दरवाजे के सामने एक सशस्त्र गार्ड और दो सूट बूट व्यक्ति जरूरी वे भी सशस्त्र रहते होंगे, हर वक्त मौजूद रहते थे। वह दरवाजा तभी खुलता था जब तीनों आगंतुक से पूरी तरह से संतुष्ट होते थे। उसके बाद भी आमतौर पर एक सूटधारी व्यक्ति आगंतुक के साथ जाता था। विमल ने उधर जाने की कोशिश की थी तो उसे बड़ी नम्रता से, लेकिन बड़ी दृढ़ता से वापस लौटा दिया गया था। उसने होटल की लॉबी में लगे पब्लिक टेलीफोनों की कतार में से एक से होटल का ही टेलीफोन मिलाया। दूसरी ओर से उत्तर मिलने पर उसने ज्ञान प्रकाश डोगरा से बात करने की इच्छा व्यक्त की। ऑपरेटर ने उसे तुरंत कहीं कनेक्ट कर दिया, लेकिन जो आवाज दूसरी तरफ से आई वह डोगरा की नहीं थी। आप अपना टेलीफोन नंबर और नाम बता दीजिए। उसे कहा गया, डोगरा साहब अगर चाहेंगे तो आपको टेलीफोन कर लेंगे, लेकिन जब मैंने फोन कर ही लिया है तो please speak your name and telephone number. कोई बड़े सभ्य स्वर में बोला। विमल ने रिसीवर धीरे से हुक पर टांग दिया। वह रिसेप्शन पर पहुंचा।
उसने डोगरा से बात करने की इच्छा व्यक्त की। तुरंत उसे रिसेप्शन के साथ लगे एक कमरे में भेज दिया गया। वहाँ एक वैसा ही सूटधारी व्यक्ति बैठा था, जैसा सूट पहने उसने होटल के तकरीबन कर्मचारियों को देखा था। शायद वह वहाँ के पढ़े लिखे स्टाफ की वर्दी थी। उस युवक ने उसके सामने एक लेटर पैड और एक बाल वाइट पेन रख दिया और उसे कहा कि वह उस पर अपना नाम, पता और टेलीफोन नंबर लिख दे, वहाँ से विदा हो जाए और शाम तक डोगरा साहब द्वारा बुलवाए जाने की प्रतीक्षा करे। विमल ने पैड पर एक फर्जी नाम, पता और टेलीफोन नंबर लिख दिया और युवक का धन्यवाद करके वहाँ से बाहर निकल आया। अपनी इतनी कोशिशों के बावजूद अभी तक उसे इस बात का संकेत तक नहीं मिला था कि डोगरा उस होटल में था भी या नहीं। वह वापस लॉबी में आ गया। वह वहाँ पर मौजूद बेशुमार गद्देदार कुर्सियों में से एक पर बैठ गया और अपना कोई अगला कदम निर्धारित करने की कोशिश करने लगा। तभी नीलम वहाँ पहुँची। वह उसकी बगल में एक कुर्सी पर बैठ गई और धीरे से बोली, कोई बात बनी। विमल ने इनकार में सिर हिला दिया। अब क्या इरादा है? कोई इरादा ही कायम करने की कोशिश कर रहा हूँ। इस होटल की दो से पाँच तक की चार मंजिलें एक किले की तरह महफूज हैं। इस किले को भेदने का कोई तरीका ही समझ में नहीं आ रहा, न यह जान पाने की कोई तरकीब सूझ रही है कि डोगरा यहाँ है या नहीं और नहीं। एकाएक विमल बोलता बोलता चुप हो गया। उसकी निगाह इत्तफाक से ही प्राइवेट लिफ्टों की दिशा उठ गई थी और उसने देखा था कि उधर का बिजली द्वारा संचालित दरवाज़ा नी शब्द खुल रहा था। दरवाज़ा खुलने पर दो आदमियों ने बाहर कदम रखा। एक चेहरे पर चेचक के दागों वाला भारी भरकम आदमी था। उसका निचला होंठ कटा हुआ था और नाक चपटी थी। विमल ने उस आदमी की पहले कभी सूरत नहीं देखी थी। लेकिन उसके साथ खुले दरवाजे से बाहर कदम रखने वाले दूसरे, पहले के मुकाबले में निहायत दुबले पतले आदमी पर निगाह पड़ते ही विमल इस बुरी तरह चौंका की कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया। क्या हुआ? नीलम हड़बड़ाकर बोली। वह भी तत्काल उठ खड़ी हुई। उस चेहरे पर चेचक के दागों वाले भारी भरकम आदमी के साथ जो आदमी है, उसे देख रही हो। विमल अपने भीतर घुमड़ती उत्तेजना को भरसक काबू करने की कोशिश करता हुआ बोला, देख रही हूँ। नीलम बड़े सस्पेंस भरे स्वर में बोली, कौन है वो? तुम जानते हो उसे?
इसका नाम मुझे नहीं मालूम, लेकिन यही वो आदमी है जिसने नूरपुर के समुद्र तट पर मेरी छाती में बर्फ काटने वाला सुआ घोंपा था और अपनी ओर से तो मुझे ऊपर वाले के घर पहुंचा ही दिया था। क्या? यही अपने चार्ली नामक एक देसी हिप्पी साथी के साथ अमरीकी डिप्लोमेट फोस्टर को हम सबसे छीनकर वहां से गायब हो गया था। नीलम सख्त हैरानी के साथ उस आदमी को देखने लगी। उन दोनों के पीछे स्वचालित दरवाजा अपने आप बंद हो गया था। दोनों कुछ क्षण बंद दरवाजे के सामने खड़े बातें करते रहे। फिर दुबले पतले आदमी ने दूसरे आदमी का अभिवादन किया और घूमकर मुख्य द्वार की ओर बढ़ा। दूसरा आदमी दरवाजे की तरफ घूमा। उसके लिए दरवाजा फिर खुला और उसके भीतर दाखिल होते ही उसके पीछे पूर्ववत बंद हो गया। मैं इस हरामजादे के पीछे लग रहा हूं। विमल जल्दी से बोला, तुम लॉबी में ही रहना। अगर मेरी गैरहाजिरी में वह चेचक के दागों वाला मोटा भैंसा बाहर निकले तो तुम उसका पीछा करके मालूम करना कि वह कहाँ आता है। वह सूट बूट बढ़िया पहने है, लेकिन फिर भी हल्का मालूम होता है। यहाँ रहने के काबिल उसकी औकात नहीं लगती। इसके माध्यम से हमें डोगरा के बारे में कोई जानकारी हासिल हो सकती है। नीलम ने सहमति में सिर हिलाया। जो करना सावधानी से करना। विमल ने सिर एकदम नीचे झुका लिया। उसी क्षण वह दुबला पतला आदमी उसके सामने से गुजरा था, लेकिन उसने विमल और नीलम की तरफ आंख तक उठाकर नहीं देखा था। खामखाह कोई खतरा मोल मत लेना। ओके। नीलम ने फिर सहमति में सिर हिलाया। मैं चला, विमल बोला और वह दुबले पतले आदमी के पीछे हो लिया। नीलम वापस एक कुर्सी पर बैठ गई। Asterisk asterisk asterisk. दो दिन के अनथक प्रयत्नों से घोरपड़े पीटर को तलाश करने में कामयाब हुआ था। उस काम को अंजाम देने के लिए उसे कई आदमी लगाने पड़े थे और सारी बंबई को बुरी तरह से छानना पड़ा था। उसे उम्मीद थी कि डोगरा उसकी उस कामयाबी पर उसे खूब शाबाशी देगा, लेकिन शाबाशी देना तो दूर, वह तो उल्टा भुनभुना रहा था कि इतने मामूली काम को करने में घोरपड़े ने दो कीमती दिन जाया कर दिए थे। बहरहाल घोरपड़े ने पीटर को डोगरा के सामने पेश किया। पीटर वहां अपनी मर्जी के खिलाफ लाया गया था और उसे वह अच्छी तरह से जता दिया गया था कि उसके कोई हुज्जत करने या कोई होशियारी दिखाने की कोशिश करने से पलक झपकने की सी तेजी से उसकी जान जा सकती थी।
उसके के कहने पर उसने डरते झिझकते सारी कहानी सुनाई कि कैसे वह और उसका जग्गी नाम का एक और साथी चार्ली नाम के एक दो पैडलर के कहने पर कुछ लोगों के पीछे लगे थे, जो कि वास्तव में अमरीकी डिप्लोमेट के अपहर्ता निकले थे, और कैसे अंत में नूरपुर समुद्र तट पर उनके साथी जग्गी की जान गई थी और उन्होंने अपहर्ताओं के सरगने की जान ली थी, जिसके बारे में उसे बहुत बाद में अखबार पढ़कर मालूम हुआ था कि वह खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल था। तुम्हें कैसे मालूम है? डोगरा ने पूछा कि तुम्हारे सुए के प्रहार से सोहल मर गया था। साहब, पीटर तनिक दिलेरी से बोला, वह कम से कम आठ इंच लंबा सुआ था, जो मैंने सीधे उसकी छाती में उतार दिया था। वह तो मेरे सामने ही वहीं गिर गया था। लेकिन तुम्हें यह कैसे मालूम है कि वो मर भी गया था? साहब, आठ इंच लंबे सुए के दिल में उतर जाने के बाद कहीं कोई बच सकता है? शायद वह न मरा हो। तब नहीं मरा होगा तो थोड़ी देर बाद मर गया होगा। साहब, बचने का तो कोई मतलब ही नहीं था। क्या पता उसके साथी उसे किसी डॉक्टर के पास ले गए हों? उसका एक ही साथी बचा था साहब, और वह भी हमारी तरह वहां अजनबी था। उस वक्त अभी दिन भी नहीं चढ़ा था। उस उजाड़ जगह में कोई टिंचर का फाहा तक लगाने वाला आदमी तो ढूंढना मुमकिन नहीं था। सुए के खतरनाक वार से उसे बचाने वाला सर्जन तो जरूर ही मिलता। तुम कहते हो कि घटना स्थल पर पुलिस भी पहुंच गई थी? जी हाँ, लेकिन हमारे सेफ निकल जाने के बाद पुलिस को तो वहां से सोहल की लाश बरामद नहीं हुई थी। हुई होती तो यह बात अखबार में जरूर छपती। साहब, लाश को सोहल का गैरेज वाला साथी ले गया होगा और उसी ने चुपचाप कहीं उसका अंतिम संस्कार कर दिया होगा। तुम्हारी बातों से यह गारंटी नहीं होती कि वो मर गया था। डोगरा असंतोषपूर्ण स्वर में बोला कि साहब, पीटर बोला, यह हो ही नहीं सकता। बको मत। तुमने उस पर घातक हमला जरूर किया था, लेकिन तुमने उसे अपनी आंखों से लाश बन चुका हुआ नहीं देखा था। लेकिन साहब, डोगरा को कहर भरी निगाहों से अपनी तरफ घूरता पाकर वह सहम गया और मरे स्वर में बोला, हाँ साहब, ऐसे सोचो तो यह बात तो बराबर है।
डोगरा कुछ क्षण सोचता रहा, फिर वह चुपचाप एक ओर खड़े घोरपड़े से बोला, इसे चलता करो और फिर मेरे पास वापस आओ। घोरपड़े ने सहमति में सिर हिलाया। उसने पीटर को संकेत किया। दानो डोगरा के सुइट से निकल गए। घोरपड़े ने पीटर को नीचे लॉबी तक पहुंचा दिया और वापस लौट आया। उसने डोगरा को बेचैनी से ड्राइंग रूम में टहलते हुए पाया। घोरपड़े को आया देखकर वह उसके सामने ठिठका। वह जिंदा है। डोगरा वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला, जैसा हाल यह पीटर का बच्चा उसका किया बताता है, उस लिहाज से उसे हर हाल में मर जाना चाहिए था, लेकिन वह हरामजादा जिंदा है। वह न सिर्फ जिंदा है बल्कि बंबई में मौजूद है और मेरा कत्ल करने के खतरनाक इरादे के साथ मौजूद है। वह आपकी तरफ उंगली भी नहीं उठा सकता, डोगरा साहब। घोरपड़े बोला, वह कंपनी की ताकत और रसूख से नावाकिफ है। वह नहीं जानता कि। ओह शटअप। घोरपड़े ने होंठ भींच लिए। सूट की कॉल बेल बज उठी। देखो कौन है, डोगरा बोला। घोरपड़े ने आग बढ़कर दरवाजा खोला। होटल का एक सूटधारी कर्मचारी डोगरा साहब के लिए एक मैसेज स्लिप लाया था। घोरपड़े ने स्लिप लेकर दरवाजा बंद कर दिया और फिर स्लिप डोगरा को थमा दी। डोगरा ने स्लिप पर एक सरसरी निगाह डाली और फिर उसे घोरपड़े को लौटाता हुआ बोला, मालूम करो कौन है यह और क्या चाहता है। डोगरा साहब, घोरपड़े धीरे से बोला, अब क्या है? साहब, यह पता फर्जी है। क्या? मैं खुद कमाठीपुरे में रहता हूं। कमाठीपुरे में ऐसा कोई इलाका नहीं है जो इस पते में दर्ज है, और यह टेलीफोन नंबर भी कमाठीपुरे का नहीं हो सकता। उस इलाके के नंबर तीन से शुरू होते हैं। डोगरा ने उसके समीप पहुंचकर फिर स्लिप पर निगाह डाली और फिर एकाएक उसने अपना माथा थाम लिया। साहब, घोरपड़े कह रहा था, यह नंबर तो बांद्रा वाले फ्लैट का है। वह धीरे से बोला, ऐसी शरारत कौन कर सकता है साहब? वही वही कर सकता है ऐसी शरारत। वह जरूर मेरी सूंघ में यहां आया था। बांद्रा वाले फ्लैट का टेलीफोन नंबर मैसेज स्लिप पर लिखा छोड़कर वह हरामजादा मुझे जता भी गया है कि वह आया था, लेकिन यहां की सिक्योरिटी की वजह से उसकी दाल नहीं गली थी।
घोरपड़े खामोश रहा। और फिर उसका हैंडराइटिंग भी मैं अभी तक भूला नहीं हूं। उसने इलाहाबाद में वर्षों मेरे अंडर काम किया था। अपने अकाउंटेंट का हैंडराइटिंग में अभी तक भूला नहीं हूं। घोरपड़े, यह उसी का हैंडराइटिंग है। यह सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल का हैंडराइटिंग है। और सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल घोरपड़े धीरे से बोला, यानी कि आपका भूतपूर्व अकाउंटेंट आज की तारीख में सात राज्यों में घोषित ऐसा इश्तिहारी मुजरिम है, जिसके सिर पर एक लाख रुपए का इनाम है। इस बार डोगरा के मुंह से संभावना के तौर पर भी न निकला कि शायद सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल और इश्तिहारी मुजरिम विमल एक ही आदमी न हो। जरा नीचे से मालूम करो कि क्या थोड़ी देर पहले किसी ने मुझे फोन पर भी पूछा था। घोरपड़े ने आदेश का पालन किया। उसने नीचे फोन किया। कुछ क्षण बाद उसने फोन वापस रख दिया और बड़े चिंतित भाव से बोला, अभी थोड़ी देर पहले किसी ने आपसे फोन पर बात करने की ख्वाहिश जाहिर की थी, लेकिन जब उसे अपना नाम और टेलीफोन नंबर बताने के लिए कहा गया था तो एकाएक लाइन कट गई थी। सोहल डोगरा दांत पीसता हुआ बोला, कुत्ते का पिल्ला सोहल, हरामजादा यह सूंघने की कोशिश कर रहा है कि मैं यहां रहता हूं या नहीं। आप नाहक परेशान हो रहे हैं, डोगरा साहब। वह अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हुआ है और नहीं हो सकेगा। लेकिन अगर वह कामयाब हो भी जाएगा तो क्या बिगाड़ लेगा आपका? वह पूरी जिंदगी भी कोशिश करता रहे तो आपके करीब नहीं फटक सकता। तुम्हारा मतलब है? डोगरा आंखें निकालकर बोला कि उसके डर से मैं यहां अपने सूट में दुबक कर बैठ जाऊं। इसलिए यहां दुबक कर बैठ जाऊं क्योंकि यह महफूज जगह है, क्योंकि यहां किसी बाहरी आदमी के कदम नहीं पड़ सकते। मेरा मतलब यह नहीं था। घोरपड़े बौखलाकर बोला। घोरपड़े, उसे तलाश करो, उसके लिए सारी बंबई छान मारो। इससे पहले कि वह मुझ तक पहुंच जाए, तुम उस तक पहुंच जाओ और उसकी तिक्का बोटी एक कर दो। डोगरा साहब, उसे तलाश करना कोई इतना आसान काम नहीं। घोरपड़े, हर काम को मुश्किल या नामुमकिन साबित करने की तुम्हारी आदत बनती जा रही है।
लेकिन साहब, इस पीटर के बच्चे को भी तलाश किया ही है तुमने। साहब, उसका कुछ तो अतापता मुझे मालूम था। इस आदमी के बारे में तो मुझे कुछ नहीं मालूम। जब तलाश शुरू करोगे तो मालूम हो जाएगा। और फिर बहुत आदमी चाहिए होते हैं, साहब। पीटर तो मैं भाड़े के टट्टू लगाए थे, क्योंकि तब किसी के कुछ उल्टा सीधा बक पड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन यह काम भरोसे के आदमियों द्वारा करवाए जाने का है। अगर आप कंपनी के आदमियों का इंतजाम करके दें तो। ठीक है। ठीक है, मैं इस बारे में ऊपर बात करूंगा। कंपनी के आदमियों की मदद का तुम्हारे लिए इंतजाम हो जाएगा। फिर मैं भी इस आदमी को ढूंढ निकालने में कोई कोशिश उठा नहीं रखूंगा। बहरहाल और आदमियों का इंतजाम होने तक जो कुछ तुम कर सकते हो वह तो करो। वह तो मैं जरूर करूंगा। और रुस्तम भाई के भी टच में रहना। उसे भी मैंने इतना काफी डरा धमका दिया है कि वह भी विमल की तलाश की भरपूर कोशिश कर रहा होगा। बेहतर। एक बात और। क्या साहब? अगर हम पुलिस को इस बात की टिप दे दें कि कुख्यात इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल बंबई में है तो क्या हमें कोई फायदा होगा? उल्टे नुकसान होगा साहब। घोरपड़े इनकार में सिर हिलाता हुआ बोला, पुलिस के पास पहुंची ऐसी खबर अखबार में छपे बिना नहीं रहती। अखबार में छपी ऐसी कोई खबर उसे सावधान कर देगी और फिर हमारा काम मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, जाने दो फिर। उसके बाद अपने पीछे प्रत्यक्षतः बहुत दिलेरी दिखाते, लेकिन मन ही मन डरते हुए डोगरा को छोड़कर घोरपड़े वहां से विदा हो गया। वह नहीं जानता था कि डोगरा पहले ही मन ही मन फैसला कर चुका था कि जब तक विमल का कोई तिया पांचा एक नहीं हो जाएगा, तब तक वह कंपनी के हेडक्वार्टर की मुकम्मल गारंटीशुदा महफूजियत से बाहर कदम नहीं रखेगा। Asterisk asterisk asterisk. Peter hotel की इमारत से बाहर निकला और लंबे डग भरता हुआ राहदारी में आगे बढ़ा। विमल सावधानी से उसके पीछे चलता रहा। पीटर होटल के कंपाउंड के फाटक से बाहर निकला और टैक्सी स्टैंड की तरफ बढ़ा। टैक्सी स्टैंड पर कई टैक्सियां मौजूद थीं। टैक्सी ड्राइवर सब एक और एक तख्तपोश पर बैठे थे। पीटर स्टैंड तक पहुंचा।
उसके पीछे लगे विमल को यह बात अजीब लगी कि किसी भी टैक्सी ड्राइवर ने उठकर पीटर का वैसा स्वागत न किया, जैसा कि उसे टैक्सी की किसी संभावित सवारी का करना चाहिए था। फिर जल्दी ही विमल को टैक्सी वालों के उस अटपटे व्यवहार की वजह समझ में आ गई। पीटर खुद टैक्सी ड्राइवर था। वह तख्तपोश पर बैठे ड्राइवरों से काफी परे खड़ी एक टैक्सी के पास पहुंचा और उसकी ड्राइविंग सीट पर जा बैठा। विमल सिर तनिक नीचे झुकाए लपककर उसके समीप पहुंचा। विमल और उसकी शानदार पोशाक फौरन तख्तपोश पर बैठे ड्राइवरों के आकर्षण का केंद्र बन गई। साहब, एक ड्राइवर तख्तपोश पर से उठता हुआ बोला, इधर आ जाइए, मेरा नंबर है। विमल ने जेब से रिवॉल्वर निकालकर पीटर की पसलियों से सटा दी और क्रूर स्वर में बोला, अगर यहीं मर नहीं जाना चाहते हो तो उन्हें कहो कि मैं सवारी नहीं, तुम्हारा दोस्त हूं। पीटर बुरी तरह हड़बड़ाया। विमल की सूरत वह तब भी ठीक से न देख पाया, लेकिन रिवॉल्वर की अपनी पसलियों में गड़ती नाल उसे बखूबी दिखाई दी। अरे, यह ग्राहक नहीं, वह उच्च स्वर में बोला, अपनी सवारी है। अच्छा। तख्तपोश से उठे ड्राइवर के मुंह से निकला वह वापस तख्तपोश पर बैठ गया और अपने साथियों से बातें करने में मशगूल हो गया। विमल उसके साथ टैक्सी में सवार हो गया। चलो, उसने आदेश दिया। कहाँ? पीटर के मुंह से निकला। पहले यहां से निकलकर मेन रोड पर पहुंचो। विमल सिर झुकाए झुकाए बोला, फिर कहाँ का भी जवाब मिल जाएगा। पीटर ने टैक्सी चलाई और मेन रोड पर पहुंचा। मैं एक मामूली ड्राइवर हूं, पीटर कंपित स्वर में बोला, मेरे पास कुछ नहीं है। मुझे मालूम है, विमल शुष्क स्वर में बोला। मैं सच कह रहा हूं, मेरे पास कुछ नहीं है। मैं बहुत गरीब आदमी हूं। बर्फ काटने वाला सुआ तो होगा। विमल के स्वर अपने आप व्यंग का पुट आ गया, उसके लिए तो रईस होना जरूरी नहीं होता। एक बारगी पीटर के चेहरे पर कोई भाव न आए। फिर एकाएक वह बुरी तरह चौंका। उसने जोर से टैक्सी को ब्रेक लगाए। खबरदार! विमल ने रिवॉल्वर का जोरदार प्रहार उसके घुटने पर किया और फिर उसे उसके पहलू से सटा दिया। टैक्सी रोकी तो तुम्हारी सांस रुक जाएगी। पीटर ने फौरन ब्रेक से पांच हटा लिया। रफ्तार बढ़ाओ, विमल ने आदेश दिया।
पीटर ने फौरन आदेश का पालन किया। टैक्सी तोप से छूटे गोले की तरह सड़क पर भाग निकली। कौन? पीटर हकलाता हुआ बोला, कौन हो तुम? मैं तुम्हारा रिश्तेदार हूँ, विमल मीठे स्वर में बोला, बहुत नजदीकी। तुम्हारी उम्मीद से ज्यादा नजदीकी। क कौन? कौन सा नजदीकी रिश्तेदार? तुम्हारा बाप। विमल का मीठा स्वर एकाएक कहर में बदल गया, क्योंकि इससे ज्यादा नजदीकी रिश्ता तो तुम्हारा अपनी मां से ही हो सकता है। पीटर ने जोर से थूक निगली। अपना नाम बोलो, विमल ने आदेश दिया। पीटर। पीटर बोला, पीटर परेरा। तो तुम कौन हो? अच्छे बच्चों को अपने बाप का नाम मालूम होता है। विमल बोला, सिर्फ हराम की औलाद को उनकी माएं उनके बाप का नाम बताने से परहेज करती हैं। पीटर ने अपने एकाएक सूख आए होठों पर जुबान फेरी। विमल के आदेश से टैक्सी ड्राइव करता हुआ वह उसे वर्सोवा बीच तक ले आया। वहां एक सुनसान जगह पर उसने टैक्सी रुकवाई। डोम लाइट जलाओ, उसने आदेश दिया। तुरंत आदेश का पालन हुआ। टैक्सी के भीतर उजाला हो गया। मेरी तरफ घूमो। वह घूमा। विमल ने रिवॉल्वर की नाल को उसके पहलू के पास से हटाकर उसकी छाती पर ऐन दिल के ऊपर टिका दिया। फिर वह उसकी तरफ घूमा और अपना चेहरा रोशनी की दिशा में तनिक ऊंचा उठाता हुआ बोला, अब पहचानो अपने बाप को। तब पीटर ने पहली बार ठीक से विमल की सूरत देखी। तुरंत उसके चेहरे पर ऐसे भाव आए जैसे उसका हार्ट फोल हो जाने वाला हो। उसका निचला जबड़ा लटक गया, चेहरे की रंगत एकाएक कागज की तरह सफेद हो गई और आंखें कटोरियों से बाहर उबल पड़ी। तुम्हारे जुबान खोलने की जरूरत नहीं, विमल विषभरे स्वर में बोला, तुम्हारी सूरत से ही जाहिर हो रहा है कि तुमने अपनी मां के बेशुमार यारों में से उस शख्स को पहचान लिया है जो कि तुम्हारा बाप है। उसके मुंह से बोल न फूटा। तुम्हारा जोड़ीदार कहाँ गया? चचा चार्ली? वही। वह राजनगर से तो म मेरे साथ हाँ निकला था, लेकिन बबब बंबई मेरे साथ साथ नहीं आया था। कहाँ गया वो? मुझ नहीं मालूम। फोस्टर का क्या किया था तुमने?
पीटर ने मुतवातर हकलाते हुए धीरे धीरे बता दिया। बताने के अलावा और कोई चारा ही नहीं था। ओह तो आज की तारीख में तुम रईस आदमी हो। विमल बोला, दो लाख रुपए के मालिक हो। था। पीटर के मुँह से निकला। था क्या मतलब? सब माल चुक गया। एक टैक्सी बना ली। एक फ्लैट की पगड़ी भर दी और बचे खुचे की ऐश कर ली। यह बात तुम यह साबित करने के लिए तो नहीं सुना रहे हो मुझे कि मैं तुम्हें कड़का समझकर तुमसे कुछ छीनने की कोशिश न करूँ। यह बात नहीं है, वह गिड़गिड़ाकर बोला, रोकड़े के नाम पर मेरे पास कुछ नहीं है। है। खातिर जमा रखो। मुझे तुम्हारे रोकड़े की ज़रूरत भी नहीं। तथा टू। तो यह कि अपना तमाम तामझाम अपने पास रखो और मेरी एक अक्ल की बात पर अमल करो। कि किस बात पर? इस बात पर कि अच्छे बच्चे कभी अपने माँ बाप से झूठ नहीं बोलते। उसने ज़ोर से थूक निगली। आज जो आदमी होटल सीव्यू में ऊपर से नीचे लॉबी तक तुम्हें छोड़ने आया था, वह कौन था? घोरपड़े। पीटर के मुँह से निकला। घोरपड़े कौन? उसके नाम के अलावा उसके बारे में कुछ नहीं जानता। लेकिन वह डोगरा का कोई खास आदमी लगता था। होटल में तुम्हें वह लाया था। हाँ। किस लिए? डोगरा नाम के एक साहब से मिलवाने के लिए। विमल को बड़ी राहत महसूस हुई। एक बात की तो तस्दीक हो गई थी कि डोगरा बखिया के हेडक्वार्टर उस होटल में ही रहता था। तुम उससे मिले थे। हाँ। क्या चाहता था वह तुमसे? पीटर ने डरते झिझकते उसे बता दिया। बल्ले। विमल बोला तो मेरी छाती में सुआ उतार कर तुम समझ रहे थे कि तुमने सुल्ताना डाकू को मार लिया था। पीटर ने जवाब नहीं दिया। डोगरा को विश्वास गया था कि तुमने मुझे जान से मार डाला था। पीटर ने हिचकिचाते हुए इनकार में सिर हिला दिया। हूँ, विमल एक क्षण ठिठका और फिर बोला, डोगरा होटल के कौन से फ्लोर पर है? दूसरे पर। कमरा नंबर कमरा नंबर की तरफ़ तो मैंने ध्यान नहीं दिया था। विमल ने रिवॉल्वर की नाल से यूँ उसकी छाती ठकठकाई, जैसे मालूम करने की कोशिश कर रहा हो कि दिल कहाँ था। बाई गॉड, मुझे मुझे नहीं मालूम। पीटर आतंकित स्वर में बोला, मुझे घोरपड़े ऊपर लेकर गया था। मैंने कमरा नंबर की तरफ़ ध्यान नहीं दिया था।
इस बात की तरफ तो ध्यान दिया होगा कि कमरा होटल के बाएं विंग में था या दाएं विंग में। दाएं विंग में। शाबाश। अब अंदाजन बताओ कि कमरा विंग में कहाँ था? किनारे पर? बीच में? कहाँ? किनारे पर नहीं, लेकिन बीच में भी नहीं। गलियारा बहुत लंबा था, लेकिन फिर भी जहां तक मेरा अंदाजा है, मैं बीच तक नहीं पहुंचा था। विमल को वह सच बोलता लगा, लेकिन इतनी जानकारी भी विमल के लिए कम नहीं थी। टैक्सी की हेडलाइट पीटर ने टैक्सी रोकते ही ऑफ कर दी थी। विमल ने हाथ बढ़ाकर हेडलाइट का स्विच दोबारा ऑन कर दिया। उसने सामने बीच के प्रकाशित हो उठे भाग पर निगाह डाली। थोड़ी दूर एक पेड़ के नीचे बियर की एक खाली बोतल लड़की पड़ी थी। उस सामने पेड़ के नीचे पड़ी वो बियर की बोतल देख रहे हो, विमल बड़े सहज भाव से बोला। पीटर ने एक सरसरी निगाह उधर डाली और फिर बोला, हाँ, उसे उठाकर लाओ। क्यों? मुझ जरूरत है उस बोतल की। पीटर के चेहरे पर अनिश्चय के भाव आए। एकाएक विमल के चेहरे पर बड़े हिंसक भाव आए। उसकी उंगलियां रिवॉल्वर के ट्रिगर पर कस गई। लाता हूं, पीटर फौरन कंपित स्वर में बोला, लाता हूं। वह टैक्सी से बाहर निकला और मनमन के कदम उठाता हुआ बोतल की तरफ बढ़ा। विमल स्टीयरिंग के पीछे उसके द्वारा खाली किए गए स्थान पर सरक आया। टैक्सी का उस ओर का दरवाजा उसने खुला रहने दिया। पीटर बोतल तक पहुंचा। झिझकते हुए उसने बोतल उठाई। उसने घूमकर वापस टैक्सी की तरफ देखा। विमल को बड़े निर्विकार भाव से टैक्सी में बैठा देखकर वह आश्वस्त हो गया। जाती बार के मुकाबले में वह ज्यादा दिलेरी से, ज्यादा मजबूती से कदम रखता हुआ वापस लौटा। वह अभी आधे रास्ते में ही था कि विमल ने गोली चला दी। पीटर का भेजा उड़ गया। एक ही गोली ने उसका काम तमाम कर दिया। विमल ने रिवॉल्वर कोट की जेब में रख ली, टैक्सी की डोलाइट बुझाई, उसका इंजन चालू किया, उसे रेतीली जमीन पर यूटर्न दिया और वापस लौट पड़ा। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। Asterisk asterisk asterisk. नीलम विमल से दो ढाई घंटे बाद जब तक वापस होटल में लौटी, तब तक शाम हो चुकी थी। उसके वहाँ पहुँचने से पहले विमल एक बार फिर होटल की सील्ड मंजिलों के बारे में भरपूर सिर खपाई कर चुका था। उन मंजिलों तक पहुँच पाने की उसे अभी भी कोई तरकीब नहीं सूझी थी। उसने होटल से बाहर उसके आसपास के इलाके का भी मुआयना किया था। होटल के दाएँ पहलू में एक इमारत बन रही थी, जो कि लगता था कि होटल जितनी ही ऊँची जाने वाली थी, लेकिन अभी तक वह केवल पाँच ही मंजिलों तक उठी थी। उन मंजिलों में अभी तक केवल फ्लोर ही पड़े थे, कोई खिड़कियाँ दरवाजे नहीं लगे थे। मंजिल दर मंजिल कोई दीवारें नहीं उठी थीं, अभी तो वह इमारत की जगह उसका कंकाल भर मालूम होती थी। उस इमारत को देखकर डोगरा से दो चार होने की विमल को एक तरकीब सूझी थी, लेकिन उस तरकीब पर अमल करना नीलम की मदद के बिना मुमकिन नहीं था। तभी नीलम आ गई। वह आकर धम्म से विमल की बगल में बैठ गई। उस आदमी का नाम घोरपड़े है, उसने बताया, वह बॉम्बे सेंट्रल के पास कमाठीपुरे के इलाके में रहता है और वहाँ का मशहूर दादा बताया जाता है। वह सारा इलाका ही ऐसा है कि दादाओं की बस्ती मालूम होता है। वहाँ रहने वाला हर तीसरा आदमी दादा है। उसे तुम पर शक तो नहीं हुआ? विमल ने पूछा। नहीं, मैंने बहुत सावधानी से काम लिया था। तुमने तो कमाल कर दिया, नीलम नीलम शर्माई। ऐसे कमाल की तो तुम्हें शाबाशी मिलनी चाहिए। क्या शाबाशी दोगे? उत्तर में विमल ने उसे अपनी बाहों में भर लिया और उसने कपोल पर एक भरपूर चुंबन अंकित कर दिया। यह शाबाशी दूँगा। वह बोला, यह शाबाशी कम है। नीलम शरारत भरे स्वर में बोली, मैंने इससे कहीं ज़्यादा शाबाशी का काम करके दिखाया है। विमल हंसा। उसने नीलम को बंधन मुक्त कर दिया और फिर बोला, मेरी बात सुनो। मेरी ज़्यादा ज़रूरी बात सुनो। सुनाओ। विमल ने पहले उसे बताया कि उसके और पीटर के क्या बीती थी। उसके यह बताने पर कि उसने पीटर को शूट कर दिया था। नीलम के चेहरे पर शिकन तक नहीं आई। अब वह भी वो नीलम नहीं रही थी, जिसने कभी चंडीगढ़ में मायाराम बाबा के मामले में उसे खास ताकीद की थी कि अगर उसने उसका कत्ल किया तो वह उसे बहुत गलत आदमी समझेगी।
फिर उसने वह तरकीब बताई जो उसने डोगरा से दो चार होने के लिए सोची थी। वह होटल की दूसरी मंजिल पर है, विमल बोला। वहाँ तक नीचे की आवाज़ें बखूबी पहुँच सकती हैं। अगर बाहर एकाएक काई हंगामा बरपा जाएगा तो यह देखने के लिए कि एकाएक क्या आफत आ गई थी, वह अपने कमरे की बालकनी से ज़रूर आएगा। उत्सुकता, क्यूरियोसिटी मानवीय प्रवृत्ति हाथी है, and curiosity killed the cat, you know. अगर वह बालकनी पर न निकला तो? न निकला तो न सही। फिर कोई और तरकीब सोचेंगे। ठीक है। फिर वे अंधेरा होने प्रतीक्षा करने लगे। रुस्तम भाई की private taxi mark four Ambassador अभी भी उनके अधिकार में थी। सावधानीवश उन्होंने कार की नंबर प्लेटें बदल दी थीं और प्राइवेट टैक्सी के नंबर को बदलकर उन्होंने कार पर आम गाड़ी कर नंबर लगा दिया था। अंधेरा होते ही होटल के समीप की नई बनती इमारत से लेकर विदा हो गई थी और वह सुनसान हो गई थी। इमारत के ग्राउंड फ्लोर के एक कोने में ईंटों का टेम्परेरी कमरा बना हुआ था, जिसके भीतर तीन चार आदमी मौजूद थे, जो कि शायद वहाँ की रखवाली का काम करते थे, या शायद एक रखवाला था और बाकी उसके दोस्त थे। विमल झांक कर देख आया था, वे लोग ठर्रा पीने की तैयारियाँ कर रहे थे। एम्बेसडर कार उस वक्त दोनों इमारतों के बीच में अंधकार में खड़ी थी। सारी कार के भीतर अलग से कनस्तर लाकर खूब सारा पेट्रोल छिड़क दिया गया था और उसकी टंकी भी लबालब भरी हुई थी। टंकी का ढक्कन खुला था, उसके भीतर नीलम की एक पुरानी नायलॉन की साड़ी का एक सिरा डूबा हुआ था और दूसरा सिरा कार के भीतर से होता हुआ उसकी एक खिड़की से बाहर निकला हुआ था। एक तरफ़ ओट में नीलम खड़ी थी और बनती इमारत में से विमल का इशारा हासिल होने का इंतज़ार कर रही थी। दूर बीच पर काफ़ी लोग मौजूद थे, जो कि अपने मौज मेले में व्यस्त थे। किसी की तवज्जो पेट्रोल में नहाई एम्बेसडर कार की तरफ़ नहीं थी। विमल निःशब्द बनती इमारती की दूसरी मंजिल पर पहुँच गया। वहाँ घुप अंधेरा था, लेकिन सामने होटल सीव्यू का सारा दायां विंग खूबसूरत रोशनियों से जगमगा रहा था। उसने दूसरी मंजिल पर दाएँ बाएँ निगाह दौड़ाई।
अगर पीटर ने उससे झूठ नहीं बोला था तो उसी मंजिल पर कहीं डोगरा मौजूद था। पीटर से उसके कमरे का जो अंदाजा बताया था, उसके लिहाज से विमल ने अंधेरी इमारत की दूसरी मंजिल पर पोजीशन ले ली। वहीं एक खाली ड्रम पड़ा था, जो उसने अपने सामने कर लिया। उसने रिवॉल्वर निकलकर हाथ में ले ली और फिर सामने निगाह दौड़ाई। डोगरा कौन सी बालकनी पर प्रकट होगा? नीचे मचा कोहराम उसे बालकनी तक जरूर लाएगा, इस बात की तो विमल को लगभग गारंटी थी, लेकिन उस क्षण अगर वह अपने कमरे में हुआ ही न तो तो सारे किए धरे पर पानी फिर सकता था। बहरहाल उस वक्त वह उस अप्रिय संभावना के बारे में नहीं सोचना चाहता था। वह यही उम्मीद लगाए रहना चाहता था कि डोगरा अपने कमरे में था। उसने नीचे निगाह डाली। नीचे अंधेरे में नीलम उसे कहीं दिखाई न दी, लेकिन वह थी नीचे ही कहीं। उसने जेब से माचिस निकालकर उसकी एक तीली जलाई। तुरंत नीचे अंधेरे में खड़ी कार के पास कहीं वैसी ही रोशनी का एक जुगनू सा चमका। वह एक पूर्वनिर्धारित संकेत था कि विमल तैयार था। विमल ने अपने रिवॉल्वर वाले हाथ की कोहनी अपने सामने पड़े ड्रम पर टिका ली और अपने हाथ को एकदम स्थिर कर लिया। नीचे नीलम ने कार की खिड़की से बाहर निकले नायलॉन की साड़ी के सिरे को लगा दी और फिर कमान से तीर की तरह कार से परे भागी। पेट्रोल में डूबी कार में आग एकदम धधकी। पलक झपकते कार आग का विशाल गोला मालूम होने लगी। फिर आग पेट्रोल की टंकी तक पहुंची। टंकी इतने भयंकर धमाके के साथ फटी कि विमल को इमारत का फर्श हिलता महसूस हुआ। फौरन नीचे शोर मचा। ग्राउंड फ्लोर पर ठर्रा पीने की तैयारी करते लोग बाहर निकल आए। बीच की तरफ से भी कुछ लोग उस तरफ दौड़े। सामने होटल की कई बालकनियों पर लोग प्रकट होने लगे। होटल के कुछ कर्मचारी भी उधर दौड़े। हर तरफ क्या हुआ क्या हुआ का शोर मच गया। विमल एकटक दूसरी मंजिल की अपने सामने मौजूद चार पांच बालकनियों की ओर देखता रहा। उनमें से किसी एक पर डोगरा को प्रकट होना चाहिए था। नीचे जलती कार की लपटें पंद्रह बीस फुट ऊपर तक उठ गई थीं और उन्होंने उस अंधेरे इलाके में दिन जैसी रोशनी फैला दी थी। वह रोशनी सामने होटल की और उस बनती इमारत की दो मंजिलों तक तो बखूबी पहुंच रही थी।
विमल ने और सावधानी से ड्रम की ओट ले ली। डोगरा दूसरी मंजिल की एक बालकनी पर प्रकट हुआ। लेकिन वह बालकनी विमल के सामने की बालकनियों में से नहीं थी। बालकनी के बारे में पता नहीं पीटर का अंदाजा बेहुदा था या उसने झूठ बोला था, लेकिन अब डोगरा पर गोली चलाने के लिए उसके लिए ड्रम की ओट छोड़ना जरूरी था। ऐसा करने से उसके रिवॉल्वर वाले हाथ की कोहनी को ड्रम का सहारा भी उपलब्ध नहीं रहना था। डोगरा बालकनी की रेलिंग के पास खड़ा नीचे जलती कार की तरफ झांक रहा था। विमल ड्रम के पीछे से निकला और सिर नीचा किए दबे पांव आगे बढ़ा। रहकर उसके जूतों के नीचे केवल कंक्रीट पड़े फर्श पर बिखरे रोड़ी या बजरी के टुकड़ों में से कोई टुकड़ा चरमराता हुआ पिस जाता था। वह डोगरा की बालकनी के एकदम सामने अभी नहीं पहुंच पाया था कि तभी एकाएक अब तक नीचे झांकते डोगरा की निगाह ऊपर उठी और बनती इमारत की दिशा में पड़ी। पता नहीं उसे वहां विमल दिखाई दे गया था या किसी अज्ञात भावना ने उसे ऐसा करने के लिए प्रेरित किया था, लेकिन वह फौरन वापस घूमा और बालकनी के पास से हटकर पीछे कमरे के खुले दरवाजे की तरफ लपका। विमल वहीं थमककर खड़ा हो गया। उसने डोगरा की तरफ रिवॉल्वर का रुख करके गोलियां चलानी आरंभ कर दी। डोगरा एकाएक उकड़ हुआ। क्या उसे गोली लगी थी या वह सावधानी बरत रहा था, विमल ने सोचा। नीचे मचे शोर में गोलियों की आवाज का पता भी नहीं चल रहा था। विमल ने सारी रिवॉल्वर डोगरा की बालकनी पर खाली कर दी। डोगरा पेट के बल रेंगता हुआ दरवाजे से पार हुआ और फिर उसके पीछे दरवाजा बंद हो गया। निराशा से गर्दन हिलाते हुए विमल ने रिवॉल्वर पतलून की बेल्ट में खोसी और नीचे भागा। उसने इमारत से बाहर कदम रखा ही था कि होटल के एक साइड डोर से आनन फानन कई आदमी बाहर निकले और बनती इमारत की तरफ लपके। विमल आगे बढ़ा और जलती कार के गिर्द जमा तमाशियों की भीड़ का अंग बन गया। होटल के निकले आदमी बगोले की तरह बनती इमारत घुस गए। विमल सहज भाव से परे सरकता हुआ होटल वाली साइड में खड़ी नीलम के पास पहुंचा। नीलम ने आंखों ही आंखों में उससे सवाल किया। विमल ने इनकार में सिर हिला दिया। नीलम के मुंह से एक बड़ी निराशा सूचक ओह निकली। विमल ने बनती इमारत की तरफ निगाह डाली। होटल से आए आदमी बनती इमारत की मंजिलों पर फैल चुके थे। वे निश्चय ही होटल पर गोलियां चलाने वाले आदमी की तलाश में थे।
विमल ने हौले से नीलम की बाह थामी और होटल के मुख्य द्वार की ओर बढ़ चला। Asterisk asterisk asterisk. गोलियों की बौछार से डोगरा बाल बाल बचा था। उस अप्रत्याशित आक्रमण ने उसे हिलाकर रख दिया था। उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि कभी काले पहाड़ के हेडक्वार्टर पर ऐसा साहसिक आक्रमण हो सकता था। बेडरूम में पहुँचते ही उसने तुरंत नीचे फोन किया और काले पहाड़ के प्यादों के इंचार्ज को बताया कि क्या हुआ था और उसे सामने बनती इमारत का चप्पा चप्पा छान डालने का आदेश दिया। फिर वह पलंग पर बैठ गया। उसने अपने दोनों हाथों से अपना सिर थाम लिया। उसकी कनपटियों में लोहार की ठक-ठक की तरह खून बज रहा था। ठक-ठक उसे अपने जेहन में बजते नाम को ताल देती मालूम हो रही थी। सोहल, विमल, सोहल, विमल, सोहल, विमल। कितनी ही देर वह यूँ ही सिर थामे बैठा रहा। फिर उसकी निगाह अपने आप ही पलंग के समीप पड़ी मेज पर रखी वैट उनहत्तर की बोतल की तरफ उठ गई। उसने बोतल की तरफ हाथ बढ़ाया। हाथ बोतल के समीप पहुंचकर ठिठका। उसके चेहरे पर हिचकिचाहट के भाव उभरे। फिर बड़े निर्णयात्मक ढंग से उसने बोतल की तरफ बढ़े हाथ से बोतल के पास ही पड़े दो टेलीफोनों में से एक टेलीफोन का रिसीवर उठा लिया। उसने कांपते हाथों से होटल का ही एक नंबर डायल किया। मैं डोगरा बोल रहा हूँ। दूसरी ओर से उत्तर मिलते ही वह व्यग्र भाव से बोला, मैं सुलेमान साहब से अपॉइंटमेंट चाहता हूँ। सुलेमान मोहम्मद सुलेमान काले पहाड़ की बादशाहत में उससे दो सीढ़ियां ऊपर था। डोगरा की सीधी पहुंच अपने से दो सीढ़ियां ऊपर ही थी। उससे ऊपर सीधे पहुंचने का उसे अधिकार नहीं था। उससे ऊपर वह तभी पहुंच सकता था जब सुलेमान ऐसा जरूरी समझता। कब की? उससे पूछा गया। अभी की। डोगरा बोला, आज की तो हर हालत में काम इंतहाई जरूरी है। स्टैंड बाय। उसे कहा गया, आपको खबर की जाएगी। डोगरा ने टेलीफोन का रिसीवर रख दिया। फोन रखते ही उसे अपनी कमजोरी पर पछतावा होने लगा। जब वह सुलेमान को यह बताएगा कि वह एक इकलौते आदमी से दहशत खाए हुए था तो उसकी नाक नहीं कट जाएगी, सुलेमान उसकी हंसी नहीं उड़ाएगा। लेकिन सुलेमान से उसका बहुत पुराना वास्ता था, वह डोगरा की दुश्वारी समझ सकता था। फिर भी उसे सुलेमान के सामने अपनी कमतरी तो कबूल करानी होगी।
उसके जेहन में इस बारे में शक की रत्ती भर की गुंजाइश नहीं थी कि उस पर गोलियाँ बरसाने वाला आदमी उसका इलाहाबाद का माथत सोहल था। लेकिन वह मरियल सा आदमी एकाएक इतना हौसलामंद कैसे हो गया? चींटी शेर कैसे हो गई? उसका हाथ फिर व्हिस्की की बोतल की तरफ़ बढ़ा और फिर रास्ते में ही ठिठक गया। सुलेमान पक्का मुसलमान था, वह शराब नहीं पीता था, उसके मुँह से शराब की गंध आती पाकर वह उस पर खफा हो सकता था। दस मिनट गुजर गए। अब डोगरा का जी चाहने लगा कि वह सुलेमान से अपनी अपॉइंटमेंट की दरख्वास्त कैंसिल कर दे। खामखा अपनी हँसी उड़वाने का क्या फ़ायदा? लेकिन सुलेमान हमेशा उसके लिए अच्छा आदमी साबित हुआ था। उसने संकट की घड़ी में हमेशा उसकी मदद की थी। इलाहाबाद के पचास हज़ार के घोटाले को कवर करने में। तभी टेलीफोन की घंटी बज उठी। डोगरा ने झपटकर रिसीवर उठाया। आप सुलेमान साहब से अपॉइंटमेंट कंपनी से ताल्लुक रखते किसी काम की बाबत चाहते हैं? नहीं। डोगरा कठिन स्वर में बोला, वह मेरा एक जाती मामला है, जो कंपनी के लिए भी प्रॉब्लम बन। Please stand by. Line cut गई। उसने फिर माथा थाम लिया और प्रतीक्षा करने लगा। उसका दिमाग यही कह रहा था कि वह खामखाह डर रहा था, लेकिन उसका दिल उसके दिमाग से इत्तफाक ज़ाहिर करने को तैयार नहीं हो रहा था। पाँच मिनट बाद फिर टेलीफोन की घंटी बजी। दस मिनट बाद सुलेमान साहब के सूट में पहुँच जाइए, उसे कहा गया। Thank you. Line फिर कट गई। ठीक दस मिनट बाद डोगरा बड़े अदब से तीसरी मंजिल के एक दरवाजे की कॉल बेल बजा रहा था। उसे मालूम था उस मंजिल के सारे सूट चार कमरों के थे। दरवाज़ा एक खूबसूरत लड़की ने खोला। कोई और वक्त होता तो इतनी शानदार लड़की को देखकर डोगरा की लार टपकने लगती और वह ईर्ष्या से जल मरता कि कंपनी के उससे ऊपर के लोगों को कंपनी की तरफ़ से इतना शानदार माल हासिल था, जबकि उसे ऐसी चीज़ें मिसेस पिंटो के वेश्यालय से खरीदनी पड़ती थीं। लेकिन उस वक्त उसके दिलो दिमाग पर विमल की ऐसी दहशत सवार थी कि उसने लड़की को लड़की की निगाह से ही देखा फ़ौरन हजम कर जाने लायक किसी रसीली चीज़ की तरह नहीं देखा। डोगरा। वह बोला, सुलेमान साहब से मेरी अपॉइंटमेंट है।
लड़की ने सहमति में सिर हिलाया। वह दरवाजे से परे हट गई। डोगरा भीतर दाखिल हुआ। उसने देखा, सुलेमान के सूट का ड्राइंग रूम उसके सूट के ड्राइंग रूम से तिगुना नहीं तो दुगना तो हर हाल में बड़ा था। लड़की ने एक सोफे की तरफ इशारा कर दिया। डोगरा बैठ गया। सुलेमान साहब एक मिनट में आते हैं, वह बोली। डोगरा ने सहमति में सिर हिलाया। लड़की मदमाती चाल चलती हुई पिछवाड़े के एक दरवाजे तक पहुंची और उसे खोलकर भीतर दाखिल हो गई। अपने पीछे उसने फौरन दरवाजा बंद कर दिया। उसने ने विशाल ड्राइंग रूम में चारों तरफ निगाह दौड़ाई। कितना शानदार ड्राइंग रूम था। उसका ड्राइंग रूम तो उसके मुकाबले में कुछ नहीं था, लेकिन एक दिन उसकी भी तरक्की हो सकती थी। एक दिन वह भी तीसरी मंजिल के चार कमरों वाले वैसे विशाल सूट का और वैसी ही शानदार लड़की का हकदार हो सकता था। लेकिन पहले वह विमल का बच्चा तो उसका पीछा छोड़े। उसने बेचैनी से घड़ी पर दृष्टिपात किया। पांच मिनट गुजर चुके थे, लेकिन सुलेमान का एक मिनट अभी नहीं हुआ था। उसकी निगाह उस बंद दरवाजे की तरफ उठ गई जिसके पीछे वह लड़की गायब हुई थी। क्या हो रहा होगा उस दरवाजे के पीछे? कमबख्त जरूर ऐश लूट रहा होगा उस लड़की के साथ। कोई बात नहीं, वह वितृष्णापूर्ण भाव से होठों में बुदबुदाया। किसी दिन वह भी यूं भीतर किसी ऐसी ही शानदार लड़की के साथ ऐश लूट रहा होगा और उस जैसा कोई आदमी बाहर उसके इंतजार में बैठा एड़ियां रगड़ रहा होगा। सुलेमान पंद्रह मिनट बाद वहां प्रकट हुआ। वह एक लगभग पचपन साल का, असाधारण रूप से अच्छी तंदुरुस्ती वाला, लंबा तंगा आदमी था। अपने जिस्म पर वह केवल ड्रेसिंग गाउन पहने हुए था। उसकी नंगी गर्दन पर एक स्थान पर एक जोड़ी होठों के आकार का लिपस्टिक का दाग दिखाई दे रहा था। वह उस दाग से बेखबर था, लेकिन अपने स्वागत में सोफे पर से उठ खड़े हुए डोगरा के जब वह करीब पहुंचा तो उसने देखा कि लिपस्टिक की रंगत वही थी जो लड़की के होठों पर लगी लिपस्टिक की थी, यानी कि उसका ख्याल सही था। कमबख्त उसे बाहर सूखने डालकर खुद भीतर बैठा मौज कर रहा था। उसकी इंतजार नहीं कर सकती थी, उससे केवल दो सीढ़ी नीचे का कंपनी का आदमी इंतजार कर सकता था।
सुलेमान ने उससे हाथ मिलाया। बैठो, वह बोला। डोगरा बैठ गया। सुलेमान उसके सामने बैठ गया। बैठने की उस क्रिया में उसके गाउन का गिरहबान तनिक खुल गया। डोगरा को उसकी गर्दन पर मौजूद लिपस्टिक के दाग जैसा ही दाग उसकी छाती पर भी दिखाई दिया। तुम कह रहे थे कि तुम्हारा कोई जाती मामला है जो तुम मुझसे डिस्कस चाहते हो। सुलेमान बोला। जी हाँ। डोगरा कठिन स्वर में बोला। तुम जानते हो ऐसे कामों के लिए मैं कफ परेड वाले ऑफिस में उपलब्ध होता हूँ। यहाँ मुझसे मिलने के लिए सिर्फ उस काम से आना चाहिए जिससे कंपनी का ताल्लुक हो। मैं जानता हूँ। डोगरा बड़े अदब से बोला, लेकिन मेरे जाती मामले से आगे चलकर कंपनी का भी ताल्लुक निकल सकता है। यह बात? जी हाँ। मामला क्या है? एक आदमी है। मैं उसे मर गया समझ रहा था, लेकिन वह जिंदा निकल आया है और अब वह मेरे पीछे पड़ा हुआ है। एक आदमी? एक इकलौता आदमी? जी हाँ। तुम यह कहना चाहते हो कि कंपनी के इतने ऊंचे ओहदे पर पहुंच चुके होने के बावजूद तुम्हारे में इतनी कुव्वत पैदा नहीं हुई कि तुम एक इकलौते आदमी को हैंडल कर सको। यह बात नहीं है। डोगरा हड़बड़ाकर बोला। तो फिर क्या बात है? मैं उसे बखूबी हैंडल कर सकता हूं। तो फिर समस्या क्या है? मैं उसे तलाश नहीं कर सकता। वह शहर में कहाँ है, लेकिन उसका पता मालूम कर सकने के लिए मुझे मदद दरकार है, मुझे कंपनी के आदमियों की जरूरत है। अगर उस आदमी का पता ठिकाना तुम्हें मालूम हो तो तुम उसे खुद हैंडल कर लोगे। जी हाँ। तुम्हें कैसे मालूम है कि कोई आदमी तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ है? मुझे खबरें मिली हैं। मेरा अतापता जानने की कोशिश में वह मुझसे ताल्लुक रखते लोगों पर हाथ डाल रहा है। मेरी फिराक में वह यहां भी आ चुका है, लेकिन यहां उसकी दाल नहीं गली थी। अभी थोड़ी देर पहले उसने मुझ पर गोलियां बरसाकर मेरा कत्ल करने की कोशिश की थी। क्या? सुलेमान चौंका, किसी की इतनी मजाल हुई कि उसने कंपनी के होटल पर गोलियां बरसाई। स्टारा का मन फिर वितृष्णा से भर उठा। कमबख्त को इस बात की परवाह नहीं थी कि गोलियां कंपनी के एक महत्वपूर्ण आदमी पर बरसी थीं। उसे इस बात की परवाह थी कि गोलियां कंपनी के हेडक्वार्टर पर बरसी थीं।
जी हाँ, प्रत्यक्षत, वह बोला। ऐसी नौबत क्यों कर आई? उस आदमी को किसी तरह से मालूम हो गया लगता है कि मैं होटल में हूँ और होटल की दूसरी मंजिल पर हूँ। उसने जानबूझकर बाहर एक कार को आग लगा दी, जिसकी वजह से बाहर बम फूटने जैसा धमाका हुआ और खूब शोर शराबा मचा। उत्सुकतावश मैं भी बाहर झांकने के लिए बालकनी पर आ गया। उसने सामने बनती इमारत से फौरन मुझ पर गोलियां बरसानी शुरू कर दी। मैं बाल बाल बचा। डोगरा। सुलेमान तिरस्कारपूर्ण स्वर में बोला, तुम्हें मालूम था कि वो आदमी तुम्हारी जान के पीछे पड़ा हुआ था, फिर भी तुम उसके इतने मामूली झांसे में आ गए। सुलेमान साहब, डोगरा आहत भाव से बोला, मेरी निगाह में उसे यह मालूम हो पाना मुमकिन नहीं था कि मैं यहाँ होटल में रहता था और अगर रहता था तो होटल में कहाँ रहता था। लेकिन उसे मालूम था। लगता है कमरा नहीं मालूम था, लेकिन फ्लोर मालूम था, विंग मालूम था। कैसे मालूम था? यही तो समझ में नहीं आ रहा। समझने की कोशिश करो। किले की महफूजियत बरकरार रखने का यही तरीका होता है कि जिस दीवार में छेद दिखाई दे, उसकी तरफ फौरन तवज्जो दी जाए और इससे पहले कि वह छेद बड़ा होता होता पूरी दीवार को गायब कर दे, उस छेद को बंद किया जाए और दीवार को मजबूत किया जाए। मैं यही करूंगा। अच्छा करोगे। अब बोलो, वह आदमी क्या चीज है? उसकी हस्ती क्या है? उसकी बिसात क्या है? डोगरा ने बताया। सुलेमान के नेत्र फैल गए। उसने हैरानी से डोगरा को देखा। डोगरा उसकी खुर्दबीन जैसी निगाह के नीचे सिकुड़कर रह गया। डोगरा, वह बोला, तुम यह कहना चाहते हो कि सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल तुम्हारी जान के पीछे पड़ा हुआ है? जजी हाँ। डोगरा हकलाया, जी हाँ। तुम इतने खतरनाक डकैत को, इतने मशहूर इश्तिहारी मुजारिम को, इतने दुर्दांत हत्यारे को एक मामूली आदमी करार दे रहे हो। सुलेमान साहब, जरूर कहीं कोई गड़बड़ है। वो खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम और मेरे पीछे पड़ा आदमी एक हो सकते। मेरा दुश्मन सोहल ही खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम विमल होता तो मेरी जान का दुश्मन बनने का ख्याल उसे इतने सालों बाद न आता। वह ओह नॉनसेंस। सुलेमान मुंह बिगाड़कर बोला, यह तुम हकीकत बयान नहीं कर रहे हो डोगरा, अपने दिल को झूठी तसल्ली दे रहे हो।
डोगरा ने बेचैनी से पहलू बदला। सुलेमान ने उसकी मानसिक स्थिति को एकदम ठीक पहचाना था। तुमने क्या किया था? सुलेमान ने पूछा। जी, डोगरा हड़बड़ाकर बोला। उस आदमी के खिलाफ तुमने ऐसा क्या किया था जिसकी वजह से वह आज तुमसे बदला लेने के लिए उधार खाए बैठा है? उसने ने बहुत झिझकते हिचकिचाते हुए बताया। ओह! उसकी इलाहाबाद की कहानी सुनकर सुलेमान के स्वर में फिर तिरस्कार का भाव आ गया। तो तुम्हारी अपने माथत की बीवी से आशनाई थी। दुनिया जहान की हासिल औरतों को छोड़कर तुमने एक शादीशुदा औरत पर हाथ डाला। न सिर्फ हाथ डाला बल्कि इतनी लापरवाही और हिमाकत भी दिखाई कि रंगे हाथों पकड़े गए। डोगरा का चेहरा शर्म और अपमान से जल उठा। अब वह औरत कहाँ है? बड़ी कठिनाई से डोगरा ने सुरजीत का अंजाम भी बयान किया। डोगरा, मुझे किश्तों में कहानी मत सुनाओ। खुदा के वास्ते जो कुछ कहना है एक ही बार कहो। अब और कुछ कहना बाकी नहीं सुलेमान साहब, डोगरा विनीत भाव से बोला। हूं। सुलेमान सोफे पर पसरकर बैठ गया। उसने अपनी एक कोहनी सोफे के हत्थे पर टिका ली और उसी हाथ की एक उंगली से कनपटी ठकठकाने लगा। हूं। बेड़ अदब से खामोश बैठा रहा और सुलेमान की हुंकारी सुनता रहा। इस औरत को हुंकारों के बीच में सुलेमान ने पूछा, सोहल की बीवी को मालूम था कि तुम यहां रहते हो? जी नहीं। डोगरा फौरन बोला, उसे तो यह भी नहीं मालूम था कि मैं बंबई में था या काले पानी। यानी कि सोहल को तुम्हारा यहाँ का पता अपनी बीवी मालूम हुआ हो, यह नहीं हो सकता। जी हाँ। हूं। सुलेमान कनपटी ठकठकाता, हुंकारे भरता फिर सोच डूब गया। डोगरा अंत में सुलेमान बेहद गंभीर स्वर में बोला, टाइम्स इलाहाबाद में एरिक जॉनसन के मैनेजर के तौर पर कंपनी के निज़ाम में तुम्हारी हैसियत बहुत मामूली थी। तब से आज तक तुम बहुत तरक्की कर चुके हो, इतनी तरक्की कर चुके हो कि बखिया साहब की निगाह में हेडक्वार्टर की सुरक्षा के हकदार बन चुके हो। लेकिन इलाहाबाद की अपनी मैनेजरी के दौरान जो हरकत तुमने की थी, अगर उसे मैंने ऊपर वालों से छुपाकर न रखा होता तो कंपनी में न सिर्फ तुम्हारा कैरियर खत्म हो गया होता, जर तुम्हें कोई मुनासिब सजा भी मिलती कंपनी को।
धोखा देने के अंजाम से तुम तब भी नावाकिफ नहीं थे। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, सुलेमान साहब। डोगरा लगभग गिड़गिड़ा पड़ा कि उस दुश्वारी की घड़ी में आपने मेरी रक्षा की थी। तुमने कंपनी के पैसे में से पचास हजार रुपए की रकम का घोटाला किया था। सुलेमान यूं कहता रहा जैसे उसने डोगरा की बात सुनी ही नहीं थी, जो कि तुम्हारी खुशकिस्मती थी कि सिर्फ मेरी निगाहों में आया था। उस रकम को वापस कंपनी में जमा करा देने की मैंने तुम्हें एक हफ्ते की मोहलत दी थी। तुमने एक हफ्ते से पहले ही वह रकम जमा करा दी थी अपनी उस वक्त की मामूली हैसियत में, और उस वक्त के सस्ते जमाने में तुम्हारे लिए पचास हजार की रकम मामूली नहीं थी। होती तो तुमने या तो घोटाला किया ही न होता और या उसकी पोल खुल जाने से पहले रकम वापस जमा कर दी होती। लेकिन तुमने पचास हजार रुपए की रकम खुद मेरे हाथों में रखी थी और अपनी गुनाहबख्शी करवाई थी। उस वक्त मैंने तुमसे यह नहीं पूछा था कि उस रकम का इंतजाम तुम कैसे कर पाए थे। नहीं तब मुझे यह सूझा था कि वह वही रकम थी जिसकी एवज में तुम्हारा वह सरदार अकाउंटेंट दो साल की सजा पा गया था। तब तुमने सिर्फ यह खबर ऊपर भिजवाई थी कि कंपनी के एक कर्मचारी ने पचास हजार रुपए का गबन कर लिया था, जिसकी एवज में उसे दो साल की सजा हो गई थी। इतनी दूर बंबई में बैठे हम यह नहीं जान सकते थे कि उस गबन के साथ तुम्हारी उस सरदार की बीवी से आशनाई की कहानी भी जुड़ी हुई थी और यह कि तुमने गरीब मार की थी। तुमने अपने जाती फायदे के लिए एक बेगुनाह आदमी को जेल भिजवाया था। आज वही आदमी तुम्हारी मौत का परकाला बना हुआ है तो तुम्हारा दिल यह कबूल नहीं करना चाहता कि वह वही आदमी है। लेकिन डोगरा, तुम हकीकत को नहीं झुठला सकते। तुम इस हकीकत को भी नहीं झुठला सकते कि तुम उससे डरे हुए हो, वरना तुम यूं मदद के लिए मेरे पास न आए होते। मैं उससे डरा नहीं हुआ। डोगरा तनिक दिलेरी से बोला, मैं उससे बखूबी निपट सकता हूँ। मैं उसे मक्खी की तरह मसल सकता हूँ। लेकिन मुझे उसको तलाश करने के लिए कंपनी की मदद चाहिए। हाँ। सुलेमान बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाता हुआ बोला, तुम्हें एक ऐसे मामले में कंपनी की मदद चाहिए जो पहले तुम्हारा जाती मामला था, लेकिन जो कंपनी के हेडक्वार्टर पर गोलियां बरसने की वजह बन चुका है। ठीक। सुलेमान ने ऐसी तीखी निगाह से उसे देखा कि डोगरा ने घबराकर पलकें झुका लीं।
बहरहाल तुम्हारे इस जाती मामले से दो चार होने के तीन तरीके मुमकिन हैं। नंबर एक, सुलेमान उसके सामने एक उंगली खड़ी करता हुआ बोला, कंपनी की जो मदद तुम चाहते हो, वह तुम्हें मुहैया करा दी जाए। नंबर दो, पहली उंगली के साथ उंगली और उठी, हम तुम्हारी जाती दुश्वारी को नज़रअंदाज कर दें और तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दे। यानी कि हम इस बात को कंपनी की दिलचस्पी के काबिल न माने कि वह आदमी तुम्हें मारता है या तुम उसे मारते हो। नंबर तीन, डोगरा के चेहरे के सामने सुलेमान की तीन उंगलियाँ लहराई, तुम्हारे इस झमेले को हम कंपनी के लिए खतरा माने और हम ही तुम्हारी छुट्टी कर दें। छुट्टी का मतलब डोगरा की समझ से बाहर नहीं था। एकाएक वह सिर से पाव तक कांप गया। एकाएक उसका गला सूखने लगा और अपनी जुबान उसे अपने मुंह में रखा चमड़े का टुकड़ा मालूम होने लगी। इन तीन तरीकों में से हर तरीके के सुलेमान आगे बढ़ा, अपने फायदे हैं, अपने नुकसान हैं। डोगरा कंपनी ने तुम पर मेहनत की है। तुम्हें कंपनी के काबिल बनाने के लिए तुम पर पैसा खर्च किया है, वक्त खर्च किया है, एक खास तरह की ट्रेनिंग दी है। तुम्हें इलाहाबाद वाले पचास हजार रुपए के घोटाले के अलावा तुमने आज तक कंपनी को कोई शिकायत का मौका नहीं दिया। आज तुम कंपनी के निज़ाम में बहुत ऊंचे उठ चुके हो और अपनी बड़ी महत्वपूर्ण जगह बना चुके हो। अगर हम पहला तरीका इस्तेमाल में लाएं, यानी कि जो मदद तुम कंपनी से चाहते हो वह तुम्हें मुहैया करा दें, तो एक तरह से हम अपनी वो मेहनत बचा रहे होंगे जो कि इतने सालों में हमने तुम पर की है। यह आपकी मुझ पर बहुत मेहरबानी होगी सुलेमान साहब। डोगरा व्यग्र भाव से बोला, मैं आपकी इस मेहरबानी को जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। यह कोई बहुत बड़ी तसल्ली नहीं है तुम्हारे लिए। तुम्हारी जिंदगी के तो सिर्फ चंद मिनट बाकी रह गए हो सकते हैं। डोगरा के जिस्म में फिर ठंडक की लहर दौड़ गई। उस वातानुकूलित कमरे में उसके माथे पर पसीने की बूंदें चहचहा आई। अगर हम दूसरा तरीका इस्तेमाल करें, सुलेमान भावहीन स्वर में बोला, यानी कि हम तुम्हारी जाती दुश्वारी को नज़रअंदाज कर दें और तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दें, तो तुम्हारी हार, जो कि तुम्हारी मौत होगी, की सूरत में नुकसान तो हमें यह हो सकता है कि कंपनी के निज़ाम में से सालों की मेहनत से तैयार किया गया भरोसे का एक आदमी कम हो सकता है, लेकिन तुम्हारी जीत की सूरत कंपनी की निगाह में तुम्हारी कीमत बढ़ सकती है। आज की तारीख में वह खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल अपने आप में एक ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है।
अपराध की दुनिया में वह बहुत नाम कमा चुका है, इतना नाम कमा चुका है कि एक बार खुद बखिया साहब ने ऐसा सोचा था कि उसे तलाश करके कंपनी में शामिल होने की दावत दी जाए, लेकिन फिर यह सोचकर यह ख्याल मुलतवी कर दिया गया था कि अभी उसके बुलंद हौसलों को थोड़ा और परख लिया जाए। ऐसे खतरनाक आदमी के खिलाफ डोगरा, अगर तुम जीत जाते हो तो यह कंपनी के लिए फख की बात होगी। यह इस बात की गारंटी होगी कि तुम कंपनी के हमारी उम्मीद से ज्यादा काम के आदमी हो और बेहतर पोजीशन के हकदार हो। तुम्हारी जीत तुम्हारी तरक्की की बुनियाद बन सकता है, डोगरा। तुम मेरे बराबर पहुंच सकते हो। तुम मेरे से आगे निकल सकते हो। आपसे बराबरी करने का तो मैं सपना भी नहीं देख सकता सुलेमान साहब, डोगरा बड़े विनयशील स्वर में बोला, लेकिन उस आदमी को मैं बड़ी सहूलियत से खत्म कर सकता हूँ। कंपनी से सिर्फ मुझे उसको तलाश करने के लिए मदद दरकार है। मुझे उसका अतपता मालूम हो जाए सही, फिर मैं खुद ही उसकी हस्ती मिटा दूंगा। अब तीसरे तरीके के नफे नुकसान पर आओ। सुलेमान बोला, डोगरा के दावों से वह कोई प्रभावित हुआ नहीं मालूम होता था। डोगरा, तुम्हारी इलाहाबाद की गुस्ताखी को मैंने कवर तो कर दिया था, लेकिन तुम्हारी वह हरकत आज भी मेरे मन को कचोटती है कि क्या मुझे ऐसा करना चाहिए था। कंपनी के माल पर हाथ डालकर तुमने जो छिछोरापन दिखाया था, क्या उससे यह साबित नहीं होता था कि तुम कंपनी में किसी ऊंचे ओहदे पर पहुंचने के काबिल आदमी तो क्या कंपनी के काम के ही आदमी नहीं थे? क्या तुम्हारी तभी छुट्टी नहीं कर दी जानी चाहिए थी? मैंने सिर्फ एक ही गलती की थी, डोगरा गिड़गिड़ाया। लेकिन वह तुम्हारी एक गलती जिसके लिए तुम्हें बख्शा भी जा चुका है, आज कंपनी के सामने एक बहुत बड़ा खतरा बनकर आन खड़ी हुई है। वह खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम कंपनी के लिए खतरा बन सकता है। उसकी वजह से तुम कंपनी के लिए खतरा साबित हो सकते हो। इस लिहाज से तुम खुद ही सोचो कि तीसरे तरीके पर अमल करने पर क्या कंपनी को फायदा नहीं है। जिस शख्स से कंपनी को खतरा हो, अगर उस शख्स को खलास कर दिया जाए तो क्या वह खतरा टल नहीं जाएगा? डोगरा पत्ते की तरह कांप गया। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सुलेमान कुछ क्षण खामोश रहा और फिर बोला, हाँ, तो अब हमने तीन तरीकों में से एक तरीका अख्तियार करना है। कंपनी तुम्हारी मदद करे, तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दे या तुम्हें खलास कर दे। मेरे ख्याल से मौजूदा हालात में दूसरे तरीके का अमल करना ही मुनासिब होगा। मेरे ख्याल से अपने जाती मामलात को तुम्हें खुद ही हैंडल करना चाहिए।
ऐसे मामलों में कंपनी का दखल पैदा नहीं होना चाहिए। डोगरा, अगर तुम उस आदमी को खुद ही हैंडल कर सको तो अच्छा है, न कर सको तो वापस मेरे पास आ जाना। तब हम पहले या तीसरे तरीके में से कोई एक चुन लेंगे। ओके। ओके। अपने सूखे गले से डोगरा बड़ी कठिनाई से आवाज निकाल पाया, लेकिन उसको तलाश करने के लिए कंपनी के आदमियों की मदद तुम्हें नहीं हासिल होगी। सुलेमान सख्ती से बोला, यह तुम्हारा सिरदर्द है, इसे तुम ही भुगतोगे। कंपनी के पास इतने फालतू आदमी नहीं हैं कि उन्हें तुम्हारी जाती दुश्वारियों को हल करने के लिए लगाया जाए। डोगरा के मुंह से बोल न फूटा। तुम कंपनी के एक महत्वपूर्ण ओहदे पर हो, कंपनी के कामकाज का एक महकमा देखने की जिम्मेदारी तुम पर भी है। उस जिम्मेदारी को अंजाम देने के लिए जो आदमी तुम्हारे साथ या तुम्हारे नीचे काम करते हैं, उन्हें भी अगर तुम इस आदमी की तलाश में लगाओगे तो कंपनी के काम का हर्जा होगा। मेरा मतलब समझ रहे हो न तुम? ज जी हाँ। जी हाँ, डोगरा फंसे स्वर में बोला, जी हाँ, समझ रहा हूं। गुड। कोई और बात? जी नहीं, बस मुझ वक्त देने का शुक्रिया। सुलेमान ने मुस्कराते हुए उसका शुक्रिया कबूल किया। डोगरा अपने स्थान से उठा। सुलेमान ने उठने का उपक्रम नहीं किया। उठकर उसे डोगरा से हाथ मिलाना पड़ता, जिस जहमत से शायद वह बचना चाहता था। डोगरा ने उसका मंतव्य समझकर उसका अभिवादन किया और घूमकर दरवाजे की तरफ बढ़ा। और डोगरा एकाएक सुलेमान यूं बोला, जैसे कोई भूली बात याद आ गई हो, एक बात और। डोगरा ठिठका, घूमा, उसने सशंक भाव से सुलेमान की तरफ देखा। मौजूदा हालात में तुम्हारा होटल में रहना मुनासिब नहीं होगा। सुलेमान बोला, होटल पर गोलियों की बौछार होने की जो घटना आज घटी है, वह होटल की नाम पर धब्बा लगा सकती है। ऐसी कोई और घटना घट गई तो बखिया साहब का कहर तुम्हारे साथ साथ मुझ पर भी टूट पड़ेगा। अपनी पहली घटना को ही कवर करने के लिए खुदा जाने मुझे क्या कुछ करना पड़ेगा। कहने का मतलब यह है कि जब तक यह मामला आर या पार नहीं हो जाता, तुम्हारी Haar jeet का कोई फैसला नहीं हो जाता, तब तक तुम्हें कहीं और जाकर रहना होगा। उसके के मुंह से बोल न फूटा। वह केवल सहमति में सिर हिला पाया।
वैसे तुम्हारा सुइट तुम्हारे लिए रिजर्व रहेगा। जब तुम अपनी जीत की खबर लेकर आओगे तो तुम्हें फिर उसमें रहने की इजाजत दे दी जाएगी। समझ गए? जी हाँ। और होटल से विदा होते समय सुरंग वाला खुफिया रास्ता इस्तेमाल करना, इसमें तुम्हारी ही भलाई है। अगर कोई आदमी तुम्हारी खातिर होटल की निगरानी कर रहा होगा तो उसे मालूम नहीं हो पाएगा कि तुम होटल से कूच कर चुके हो। ओके? Yes sir. Suleman फिर न बोला। डोगरा उसका दोबारा अभिवादन करके मनमन के कदम रखता हुआ वहां से विदा हो गया। अजीब बात थी। अपनी मुश्किलों का कोई हल ढूंढ वह वहां आया था और अपनी मुश्किलों को दोबाला करके वहां से लौट रहा था। चैप्टर पाँच। विमल नीलम के साथ अपने सुईट में बैठा था और आधी रात होने की प्रतीक्षा कर रहा था। डोगरा के कमरे तक पहुंचने की एक बड़ी खतरनाक योजना भी बना चुका था, जिस पर अमल करने के लिए वह आधी रात होने की प्रतीक्षा कर रहा था। डोगरा जिस बालकनी पर प्रकट हुआ था, उसकी स्थिति उसे अच्छी तरह से याद थी। बाद में उसने बाहर से बालकनियां गिनकर इस बात की तस्दीक भी कर ली थी कि वह होटल के उस विंग की बाईं ओर से आठवीं बालकनी थी। बनती इमारत में से विमल ने एक बात नोट की थी कि हर बालकनी के पीछे रोशनी नहीं थी। उसने चार पांच बालकनियां ऐसी देखी थीं जो अंधेरे में डूबी हुई थीं और कार जलने के हंगामे बावजूद उनमें न कोई रोशनी प्रकट हुई थी और न कोई शख्स कमरे से निकलकर बाहर बालकनी में आया था। वैसी एक बालकनी उनके आठवीं मंजिल पर स्थित सुइट के कदम नीचे थी। तब से काफी पहले विमल बाजार से एक नायलॉन की लंबी पतली लेकिन मजबूत रस्सी, एक रबड़ चढ़ा लोहे का हुक और अपने पहनने के लिए एक एकदम स्याह काली पोशाक खरीद लाया था। पोशाक में एक कॉटन का काला थैला भी शामिल था, जिसमें आंखों की जगह दो छेद काटकर उसने उसे नकाब की सूरत दे दी थी। जो कुछ वह करने जा रहा था उससे नीलम बुरी तरह थी, लेकिन क्योंकि वह यह भी जानती थी कि विमल अपनी हट छोड़ने वाला नहीं था, इसलिए बड़े सस्पेंस भरे वातावरण में वह एकदम खामोश बैठी थी। आधी रात के बाद विमल ने अपनी बालकनी में से बाहर झांका।
से आग से स्वाहा हुई कार हटाई जा चुकी थी। फायर ब्रिगेड वाले आग बुझाकर कब के जा चुके थे। पुलिस भी घटनास्थल पर आई थी और तफ्तीश की औपचारिकता पूरी करके जा चुकी थी। नीचे अब एकदम सन्नाटा था। इमारत के दोनों कोनों पर पहले उसने कुछ आदमी टहलते देखे थे, लेकिन अब वहाँ उनमें से दो ही रह गए थे, जो दोनों कोनों पर मौजूद थे, बाकी आदमी जा चुके थे। वे दोनों सावधानी के लिए वहाँ तैनात किए गए मालूम हाते थे। अब रात के समय बिना मुनासिब शिनाख्त के किसी का बनती इमारत की तरफ़ बढ़ पाना संभव नहीं था। दूसरी मंजिल की जो बालकनी विमल का लक्ष्य थी, उसमें अभी भी अंधेरा था। होटल में मोटे तौर पर सन्नाटा ही छाया हुआ था। उसकी फालतू बत्तियाँ बुझाई जा चुकी थीं। फाइव स्टार होटल की गहमा गहमी भरी ज़िंदगी के एक और रोज का समापन लगभग हो चुका था। विमल ने अपनी काली पोशाक पहन ली। वह पोशाक काली जीन, काला हाईनेक का पुलोवर, काली नकाब, काली गोल केप, काले दस्ताने और काली अंगूठे वाली जुराबें। जूते उसने नहीं पहने थे, रिवॉल्वर उसने पतलून की पिछली जेब में रख ली थी। हुक को उसने पहले ही रस्सी के साथ मजबूती से बाँध लिया था। रस्सी का रंग भी काला था। विमल ने हुक को बालकनी की रेलिंग के साथ मजबूती से अटकाया और धीरे धीरे रस्सी नीचे लटका दी। रस्सी नीचे लटका दी। रस्सी का दूसरा सिरा दूसरी मंजिल से भी थोड़ा आगे पहुँच गया। विमल कुछ क्षण प्रतीक्षा करता रहा, लेकिन कोई प्रतिक्रिया होती न पाकर उसने आँखों ही आँखों नीलम को आश्वासन दिया और रस्सी के सहारे बालकनी से बाहर लटक गया। नीलम बालकनी के फर्श पर बैठ गई। हुक हालाँकि रेलिंग पर से सरकने वाला नहीं था, फिर भी उसने उस पर अपने दोनों हाथ रख लिए। एक विशाल काली मकड़ी की तरह रस्सी के सहारे सपाट दीवार पर सरकता हुआ विमल नीचे बढ़ता रहा। ह फ्लोर पर एक बालकनी के पहलू से वह गुजर रहा था, लेकिन कहीं से कोई विघ्न बाधा सामने नहीं आई थी। वह दूसरी मंजिल की बालकनी तक निर्विघ्न पहुँच गया। बालकनी के भीतर खड़े होकर उसने रस्सी को दो झटके दिए। नीलम ने हौले हौले रस्सी वापस खींच ली। विमल बालकनी के बंद दरवाजे के पास पहुँचा।
उसने हैंडल घुमाकर दरवाजे को भीतर को धक्का दिया तो पाया कि दरवाज़ा भीतर से बंद नहीं था। उसने दरवाजे को थोड़ा सा खोला। दरवाज़ा एक बार हौले से चरमराया और फिर खामोश हो गया। उसने भीतर कदम रखा और सावधानी से अपने पीछे दरवाज़ा भिड़का दिया। जैसे कि उसे उम्मीद थी, वह बेडरूम था। वह एक ही कदम और आगे बढ़ा था कि एकाएक ठिठक गया। उसे लगा कि बेडरूम खाली नहीं था। पलंग पर से बड़े व्यवस्थित ढंग से चलती हुई किसी की सांसों की आवाज़ आ रही थी। उसने कान लगाकर सुना तो उसे सांसों की आवाज़ डबल थी। वह पशोपेश में पड़ गया। जिस सुइट को वह खाली समझकर आया था, वह खाली नहीं था। वह पहले खाली था तो अब खाली नहीं था। अब क्या करे वो? क्या वापस लौट जाए? नहीं। वहाँ तक पहुँच जाने के बाद अब वापस लौटने की कोई तुक नहीं थी। उसने गलियारे में झांकने का फैसला किया। वह दबे पाव बाहर के कमरे के दरवाजे की तरफ़ बढ़ा। अभी वह दरवाजे की चौखट तक ही पहुँचा था कि तरफ़ एकाएक बेडरूम में विशाल पलंग के दोनों पहलुओं में सखे दो टेबल लैंपों में से एक जल पड़ा। विमल ने फुर्ती से रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले ली और घूमकर पलंग की तरफ़ देखा। एक कमर तक नंगी नौजवान लड़की पलंग पर बैठी थी और फटी फटी आँखों से उसकी तरफ़ देख रही थी। उसके समीप एक आदमी बड़ी चैन की नींद में सोया पड़ा था। लड़की का मुँह एकाएक खुला। विमल समझ गया कि वह चीखने लगी थी। उसने रिवॉल्वर वाला हाथ उसकी तरफ़ तान दिया और कहर भरी निगाहों से उसे घूरते हुए उसे चुप रहने का संकेत किया। गला फाड़कर चिल्लाने को तत्पर लड़की की चीख उसके गले में घुटकर रह गई, लेकिन फिर उसके गले से जो थोड़ी बहुत घरघराहट निकली, वह कमरे के स्तब्ध वातावरण बहुत ज़ोर से गूंजी। आदमी ने करवट बदली और बड़ी मेहनत से आँखें खोली। उसने अपनी नींद से भरी आँखों से लड़की तरफ़ देखा। लड़की ने बड़े आतंकित भाव से अपनी एक उंगली विमल की तरफ़ उठा दी। उस आदमी ने विमल की तरफ़ देखा। एक क्षण के लिए उसके चेहरे पर ऐसे असमंजस के भाव आए, जैसे वह फैसला न कर पा रहा हो कि जो कुछ वह देख रहा था, वह हकीकत थी या सपना था। फिर एकाएक उसकी आँख से नींद उड़ गई। वह तनिक ऊँचा हुआ, उसने एक तकिए के नीचे हाथ डालने की कोशिश की। खबरदार! विमल दो कदम आगे बढ़ आया और रिवॉल्वर उसकी तरफ़ तनता हुआ बोला।
उस आदमी का हाथ रास्ते में ही ठिठक गया। वह अपलक विमल को देखने लगा। लड़की ने एक कंबल अपनी तरफ खींच लिया था और उसका एक किनारा अपने दोनों हाथों से अपनी ठोड़ी के नीचे जकड़कर अपनी नंगी छातियों को ढक लिया था। कौन हो तुम? वह आदमी बड़ी दिलेरी से बोला, तुम भीतर कैसे घुसे? मैं काले पहाड़ का सब्ज गुलजार हूं। विमल सहज भाव से बोला, और भीतर इस बालकनी के रास्ते घुसा हूं जिसका दरवाजा खुला था। उस आदमी को तुरंत कोई दूसरा सवाल न सूझा। जैसी शराफत से मैंने तुम्हारे दोनों सवालों का जवाब दिया है, विमल बोला, उम्मीद है वैसी शराफत से अब तुम मेरे सवालों का जवाब दोगे। तुम हो कौन? बताया तो। मैं तुम्हारे बाप काले पहाड़ का नजदीकी रिश्तेदार हूं। सब्ज गुलजार। तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते। अभी तो मैं यहां आया हूं। जाने की बात मैं जाते वक्त सोचूंगा। तुम बचकर नहीं जा सकते, उस आदमी ने फिर अपनी धमकी दोहराई। अच्छा, कौन रोकेगा मुझे? तुम या तुम्हारी यह बुढ़ापे की आंच? तुम तुम हो कौन? विमल ने उसका फिक्रा पूरा किया। मौजूदा हालात में इससे बेहतर सवाल तुम्हें नहीं सूझ सकता। अब अगर एकाएक विमल का स्वर बेहद कर्कश उठा, अगर अपनी खैरियत चाहते हो तो अपनी बकवास बंद करो और जो मैं पूछूं उसका जवाब दो। तुम जानते नहीं हो कि तुम किससे मुखातिब हो और कहां घुस आए हो। अगर तुम अपनी खैरियत चाहते हो तो। विमल ने गोली चला दी। गोली उस आदमी की गर्दन से थोड़ा ऊपर पलंग की पीठ में धंस गई। विमल की उस अप्रत्याशित हरकत का उस आदमी पर फौरन असर हुआ। उसके चेहरे का रंग उड़ गया, यूं बदहवास सा रिवॉल्वर की नाल की तरफ देखने लगा, जैसे निगाहों से ही वह उसमें से निकलने वाली अगली गोली को वापस ढकेल सकता हो। आतंक से लड़की की तो आंखें ही बंद हो गई। पहले तुम फैसला करो, विमल क्रूर स्वर में बोला, कि तुम अपनी खैरियत चाहते हो या नहीं। उसने जोर से थूक निगली। मैंने तेरे से एक सवाल पूछा है, हरामजादे। चा चाहता हूं चाहता हूं। गुड। बिस्तर से निकलो और कपड़े पहनो।
उस आदमी ने विमल के आदेश का पालन किया, लेकिन बिस्तर से निकलने से पहले उसने हाथ बढ़ाकर समीप ही पड़ी एक कुर्सी की पीठ पर से अपना ड्रेसिंग उठाया और फिर बिस्तर से निकला। उसने ड्रेसिंग गाउन पहन लिया। उधर दीवार के साथ लगकर खड़े हो जाओ। उस आदमी ने फौरन वैसा ही किया। तुम भी। विमल युवती की तरफ घूमा, तुम भी बिस्तर से बाहर निकलो। म? मेरे कपड़े। वह हकलाती हुई बोली। कहाँ हैं? उसने एक कोने में पड़े एक सोफे की तरफ इशारा किया। विमल उस आदमी की तरफ से निगाह हटाए बिना सोफ तक पहुंचा। उसने लड़की के कपड़े उठाए और उनका एक गोलासा बनाकर उसे लड़की की तरफ उछाल दिया। कपड़ों का गोला लड़की की छाती से टकराता हुआ उसकी गोद में जाकर गिरा। कपड़े पहनो, विमल बोला, और अपने सहब की बगल में जाकर खड़ी हो जाओ। तब तुम तुम क्या तुम तुम उधर मुंह फेरो। क्यों? ताकि मैं उठकर कपड़े पहन लूं। क्या कहने? ज्यादा नखरे मत करो, वरना ऐसे ही बाह पकड़कर साहब की बगल में खड़ी कर दूंगा। उसके शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। सुना नहीं, विमल घुड़क कर बोला। लड़की ने मजबूरन कंबल की ओट छोड़ दी। उसने निगाहें नीचे गड़ाए गड़ाए पहले अपनी अंगिया पहनी, फिर ब्लाउज पहना, फिर पेटीकोट को कंबल के नीचे कहीं ले जाकर पहना और फिर पलंग से उतरकर साड़ी बांधी। उसके बाद वह विमल से दोबारा कहलवाए बिना आदमी की बगल जा खड़ी हुई। विमल पलंग पर पहुंचा। सबसे पहले उसने उस तकिए को उठाया जिसके नीचे उस आदमी ने उसे देखते ही हाथ डालने की कोशिश की थी। वहां एक नन्ही सी पिस्तौल मौजूद थी। विमल ने पिस्तौल अपने अधिकार में कर ली। फिर वह बड़े इत्मीनान से पलंग पर बैठ गया। अपना नाम बोलो, उसने आदमी को आदेश दिया। शांतिलाल। वह आदमी बड़ी बेबसी से विमल की। उसने ड्रेसिंग गाउन पहन लिया। उधर दीवार के साथ लगकर खड़े हो जाओ। उस आदमी ने फौरन वैसा ही किया। तुम भी। विमल युवती की तरफ घूमा, तुम भी बिस्तर से बाहर निकलो।
मेरे कपड़े। वह हकलाती हुई बोली, कहाँ हैं? उसने एक कोने में पड़े एक सोफे की तरफ इशारा किया। विमल उस आदमी की तरफ से निगाह हटाए बिना सोफ तक पहुंचा। उसने लड़की के कपड़े उठाए और उनका एक गोलासा बनाकर उसे लड़की की तरफ उछाल दिया। कपड़ों का गोला लड़की की छाती से टकराता हुआ उसकी गोद में जाकर गिरा। कपड़े पहनो, विमल बोला, और अपने सहब की बगल में जाकर खड़ी हो जाओ। त तुम तुम क्या तुम तुम उधर मुंह फेरो। क्यों? ताकि मैं उठकर कपड़े पहन लूं। क्या कहने, ज्यादा नखरे मत करो, वरना ऐसे ही बाह पकड़कर साहब की बगल में खड़ी कर दूंगा। उसके शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। सुना नहीं, विमल घुड़क कर बोला। लड़की ने मजबूरन कंबल की ओट छोड़ दी। उसने निगाहें नीचे गड़ाए गड़ाए पहले अपनी अंगिया पहनी, फिर ब्लाउज पहना, फिर पेटीकोट को कंबल के नीचे कहीं ले जाकर पहना और फिर पलंग से उतरकर साड़ी बांधी। उसके बाद वह विमल से दोबारा कहलवाए बिना आदमी की बगल जा खड़ी हुई। विमल पलंग पर पहुंचा। सबसे पहले उसने उस तकिए को उठाया जिसके नीचे उस आदमी ने उसे देखते ही हाथ डालने की कोशिश की थी। वहां एक नन्ही सी पिस्तौल मौजूद थी। विमल ने पिस्तौल अपने अधिकार में कर ली। फिर वह बड़े इत्मीनान से पलंग पर बैठ गया। अपना नाम बोलो, उसने आदमी को आदेश दिया। शांतिलाल। वह आदमी बड़ी बेबसी से विमल की तरफ देखता हुआ बोला, तुम्हारा क्या नाम है? सिल्विया। वह बोली, तुम कौन हो? उसने उत्तर नहीं दिया। कॉल गर्ल, विमल बोला। उसने शांतिलाल की तरफ देखा। यह प्रोफेशन नहीं, शांतिलाल बड़े दयनीय स्वर में बोला। ओह, तो फिर क्या चीज है यह? तुम्हारी बीवी। यह कंपनी की होस्टेस है। और तुम तुम क्या हो कंपनी के? मैं कंपनी के एक जिम्मेदारी के ओहदे पर हूं। और तुम्हारे जैसे कंपनी के अफसरान को ऐसी होस्टेसें फ्री एंटरटेन करती हैं। हमेशा नहीं। टू। जब हम कोई काबिले तारीफ काम करके दिखाते हैं। ओह, तो हाल ही में तुमने कोई काबिले तारीफ काम करके दिखाया है। हाँ, और यह सिल्विया तुम्हारा इनाम है।
हाँ। यह इनाम तुम लोगों कौन देता है? खुद बखिया। बखिया का नाम विमल के मुंह से सुनकर उसके चेहरे पर हैरानी के भाव उभर आए। विमल ने बड़े चेतावनी भरे ढंग से अपना रिवॉल्वर वाला हाथ ऊंचा किया। न नहीं। नहीं। टू। मोहम्मद सुलेमान। हमारा बॉस वो है। और उसे ऐसा इनाम कौन देता है? उसे ऐसे इनामों की जरूरत नहीं होती। उसको ऐसी सारी चीजें परमानेंट मिली होती हैं। आई सी। विमल ने एक सरसरी निगाह शांतिलाल के इंतहाई शानदार इनाम पर डाली और फिर बोला, तुम ज्ञान प्रकाश डोगरा को जानते हो? शांतिलाल ने सहमति में हिलाया। तुम्हारी इस कंपनी में उसका ओहदा क्या है? वही जो मेरा है। यानी कि तुम दोनों का बॉस मोहम्मद सुलेमान है? हाँ। ऐसा इनाम डोगरा को भी सुलेमान से हासिल होता होगा। हाँ। उसका कमरा नंबर बोलो। शांतिलाल हिचकिचाया। देखो, विमल कहर भरे स्वर में बोला, मेरे सब्र का इम्तहान मत लो। और यह बात याद रखो, तसल्ली के तौर पर याद रखो कि मेरी तुम्हारे साथ कोई अदावत नहीं है। मैं किसी पूर्व निर्धारित योजना से तुम्हारे कमरे में नहीं आया। महज इत्तफाक मुझे यहां ले आया है, इसलिए क्यों खामखां अपनी और अपने इनाम की जान हलकान करना चाहते हो? 208 शांतिलाल फौरन बोला। गलियारे में कमरों के नंबर कौन से सिरे से शुरू होते हैं? बाएं से। कहां से शुरू होते हैं? 201 से। विमल को वह सच बोलता लगा। उसके कथन की पुष्टि उसकी अपनी गोलमाल तफ्तीश से भी एक लिहाज से होती थी। फिर विमल का ध्यान मेज पर रखे दो फोनों की तरफ आकर्षित हुआ। ये दो फोन कैसे हैं? उसने पूछा। एक बोर्ड से एक्सटेंशन है और दूसरा किस्तों में जवाब मत दो, दूसरा ऑटो है। वैसा ऑटो डोगरा के पास भी होगा। हाँ। उसे ऑटो पर फोन करो। इस वक्त? हाँ। और यह मत कहना कि तुम्हें उसका नंबर नहीं मालूम या तुम्हें भूल गया है। अगर तुम उसका नंबर भूल गए तो हो सकता है मैं यह भूल जाऊं कि रिवॉल्वर का घोड़ा खींचने से गोली चल पड़ती है।
लेकिन इस वक्त तो इस वक्त विमल गुर्राया, वह तुम्हारे बराबर के ओहदे का आदमी है, तुम्हारा बाप नहीं। फोन करो। शांतिलाल हिचकिचाता हुआ पलंग के समीप पहुंचा। बड़े अनिच्छापूर्ण भाव से उसने एक टेलीफोन का रिसीवर उठाया। विमल ने दूसरे टेलीफोन का रिसीवर उठाकर कान से लगाया। Yes sir. तुरंत स्विच बोर्ड ऑपरेटर का आदरपूर्ण स्वर उसके कान में पड़ा। विमल ने रिसीवर वापस रख दिया। शांतिलाल ने सही टेलीफोन का रिसीवर उठाया था। नंबर मिलाओ। विमल बोला, लेकिन खबरदार, तुम्हारे मुंह से आवाज न निकले। उधर से डोगरा की आवाज आते ही फोन रख देना। शांतिलाल ने सहमति में सिर हिलाया और फिर एक नंबर मिलाया। घंटी जा रही है। शांतिलाल बोला, उधर से कोई फोन नहीं उठा रहा। डिस्कनेक्ट करके फिर मिलाओ। शांतिलाल ने आदेश का पालन किया, लेकिन उसने फिर वही जवाब दिया कि घंटी जा रही थी, लेकिन कोई फोन नहीं उठा रहा था। विमल ने उससे रिसीवर लेकर अपने कान से लगाया। वह सच कह रहा था। घंटी जाने की टोन ईयरपीस में से आ रही थी। ऐसा हो सकता है कि जानबूझकर फोन न उठाए। उसने रिसीवर शांतिलाल को वापस थमाते हुए पूछा। नहीं, शांतिलाल बोला। क्यों? क्योंकि फोन सुलेमान का भी हो सकता है। तो फिर फोन खराब होगा। वह अपने कमरे में नहीं होगा। विमल सोचने लगा। ग्यारह बजे तक तो उसने और नीलम ने शिफ्टों में लॉबी की निगरानी की थी। तब तक तो वह होटल से बाहर कहीं गया नहीं था। उसकी बालकनी पर हुई गोलियां की बौछार की में होटल से बाहर कदम रखने की हिम्मत तो वह शायद ही करता। जरूर वह कमरे में ही था। या तो वह किसी वजह से जानबूझकर फोन नहीं उठा रहा था और या फिर खराब था। टेलीफोन रख दो, विमल ने आदेश दिया। शांतिलाल ने ऐसा ही किया। ऐसा इनाम, विमल ने सिल्विया की तरफ संकेत किया, अगर डोगरा को अभी मिल जाए तो क्या उसे हैरानी होगी? क्या वह इनाम को हासिल करने से इनकार कर देगा? ऐसे शानदार इनाम को हासिल करने से इनकार कर देगा? नहीं। लेकिन बाद में वह सुलेमान साहब से उस मेहरबानी की वजह जरूर पूछेगा। बात को छोड़ो, अगर यह इनाम अभी उसे हासिल हो जाए तो वह क्या करेगा?
वह बांस की तरह इनाम पर झपट पड़ेगा, गुड। अब रूम सर्विस को फोन करो। किस लिए? बेहतरीन स्कॉच विस्की की एक बोतल और एक तंदूरी चिकन मंगाओ। इस वक्त क्या हुआ है इस वक्त को? तुम बूढ़े आदमी हो जो आधी रात होते ही इतनी शानदार लड़की के पहलू से लगकर गए। तुम्हारी जगह काई नौजवान होता इसके साथ उसकी पलक न झपकती। तब क्या आधी रात के बाद उसका व्हिस्की और चिकन का ऑर्डर अजीब लगता। अच्छी बात है। शांतिलाल गहरी सांस लेकर बोला, टाइम्स करता हूं फोन। उसने फोन किया और निरंतर अपनी ओर तनी रिवॉल्वर की धमकी में ऑर्डर दोहरा दिया। अब मुझे बाथरूम दिखाओ। विमल ने नया आदेश दिया। शांतिलाल ने बेडरूम की ही पिछली दीवार में बने एक बंद दरवाजे की ओर संकेत कर दिया। साथ चलो। शांतिलाल भारी कदमों से उस दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैं अभी वापस आ रहा हूं। विमल खा जाने वाली निगाहों से लड़की को घूरता हुआ बोला, मेरे लौटने पर अगर तुम मुझे अपनी जगह से एक इंच भी सरकी दिखाई दी तो मैं तुम्हारे इस खूबसूरत जिस्म की तिक्का बोटी एक करके चील कौवों को खिला दूंगा। सिल्विया यूं सिर से पाव तक कांपी जैसे उसकी तिक्का बोटी एक करने को कलाल उसके सामने ही खड़ा हो। विमल शांतिलाल के पीछे हो लिया। जानबूझकर फोन नहीं उठा रहा था और या फिर खराब था। टेलीफोन रख दो, विमल ने आदेश दिया। शांतिलाल ने ऐसा ही किया। ऐसा इनाम विमल ने सिल्विया की तरफ संकेत किया, अगर डोगरा को अभी मिल जाए तो क्या उसे हैरानी होगी? क्या वह इनाम को हासिल करने से इनकार कर देगा? ऐसे शानदार इनाम को हासिल करने से इनकार कर देगा? नहीं। लेकिन बाद में वह सुलेमान साहब से उस मेहरबानी की वजह जरूर पूछेगा। बात को छोड़ो, अगर यह इनाम अभी उसे हासिल हो जाए तो वह क्या करेगा? वह बांस की तरह इनाम पर झपट पड़ेगा। गुड। अब रूम सर्विस को फोन करो। किस लिए? बेहतरीन स्कॉच विस्की की एक बोतल और एक तंदूरी चिकन मंगाओ। इस वक्त क्या हुआ है इस वक्त को? तुम बूढ़े आदमी हो जो आधी रात होते ही इतनी शानदार लड़की के पहलू से लगकर।
गए। तुम्हारी जगह काई नौजवान होता इसके साथ उसकी पलक न झपकती। तब क्या आधी रात के बाद उसका व्हिस्की और चिकन का ऑर्डर अजीब लगता। अच्छी बात है। शांतिलाल गहरी सांस लेकर बोला, टाइम्स करता हूँ फोन। उसने फोन किया और निरंतर अपनी ओर तनी रिवॉल्वर की धमकी में ऑर्डर दोहरा दिया। अब मुझे बाथरूम दिखाओ। विमल ने नया आदेश दिया। शांतिलाल ने बेडरूम की ही पिछली दीवार में बने एक बंद दरवाजे की ओर संकेत कर दिया। साथ चलो। शांतिलाल भारी कदमों से उस दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैं अभी वापस आ रहा हूं। विमल खा जाने वाली निगाहों से लड़की को घूरता हुआ बोला, मेरे लौटने पर अगर तुम मुझे अपनी जगह से एक इंच भी सरकी दिखाई दी तो मैं तुम्हारे इस खूबसूरत जिस्म की तिक्का बोटी एक करके चील कौवों को खिला दूंगा। सिल्विया यूं सिर से पांव तक कांपी जैसे उसकी तिक्का बोटी एक करने को कलाल उसके सामने ही खड़ा हो। विमल शांतिलाल के पीछे हो लिया। आधे रास्ते में उसने वापस घूमकर देखा। सिल्विया बुत बनी यथास्थान खड़ी थी। शांतिलाल बाथरूम के दरवाजे पर पहुंचा। विमल के संकेत पर उसने दरवाजा खोला और भीतर कदम रखा। विमल ने फुर्ती से रिवॉल्वर को नाल की तरफ से थाम लिया और उसका एक भरपूर प्रहार उसकी खोपड़ी के पृष्ठ भाग पर किया। शांतिलाल के मुंह से कराह निकली और वह दरवाजे पर ही ढेर हो गया। विमल ने झुककर उसकी नब्ज टटोली और उसकी अब तक उलट चुकी आंखों का मुआयना किया। वह जल्दी होश में आने वाला नहीं था। फिर भी सावधानीवश विमल ने एक प्रहार उसकी कनपटी पर भी रसीद कर दिया। फिर उसने उसे दरवाजे की चौखट पर से धकेलकर बाथरूम के भीतर किया और बाहर से दरवाजा बंद दिया। वह वापस लौटा। सिल्विया निश्चेष्ट खड़ी फटी फटी आंखों से उसे देख रही थी। तभी कॉल बेल बजी। पूछो कौन है? विमल ने आदेश दिया। कौन? सिल्विया उच्च स्वर में बोली। रूम सर्विस मैडम। बाहर से आवाज आई। जाकर दरवाजा खोलो। विमल उसके फूल जैसे नाजुक एक कपोल रिवॉल्वर की नाल से टहोकता हुआ बोला और वेटर को भीतर बुलाओ।
अगर तुमने यहाँ से फूटने की कोशिश की, मेरा मतलब है, अगर तुमने वेटर की सूरत अपना हिमायती आया पाकर उसके साथ ही यहाँ से खिसक जाने की कोशिश की या भीतर की स्थिति का किसी तरह का संकेत देने की कोशिश की तो याद रखना, मैं चौखट से बाहर की तरफ तुम्हारा कदम उठते ही तुम्हें यही से शूट कर दूंगा। समझ गई? उसने जल्दी जल्दी सहमति में सिर हिलाया। अब जाकर दरवाजा खोलो और वेटर को यहां लेकर आओ। वह फौरन दरवाजे की तरफ बढ़ गई। विमल ने बेडरूम के दरवाजे की ओट ले ली। रिवॉल्वर की नाल को उसने सिल्विया की पीठ की तरफ तान दिया। सिल्विया ने दरवाजा खोला। चौखट पर हाथ में ट्रे लिए एक नौजवान वर्दीधारी वेटर खड़ा था। ट्रे में एक अर्धवृत्ताकार ढक्कन से ढकी हुई एक प्लेट थी। एक व्हिस्की की बोतल थी, एक सोडा साइफन था, एक आइस बकेट थी और दो गिलास थे। के दो गिलास इस बात की तरफ इशारा कर रहे थे कि या तो वेटर को शांतिलाल साहब को उस रात मिले इनाम की खबर थी और या फिर दूसरी मंजिल के साहब लोगों के कमरों में रात के वक्त लड़कियों की मौजूदगी वहां की आम बात थी। सिल्विया ने वेटर को भीतर आने का संकेत किया। वेटर भीतर दाखिल हुआ। दरवाजे पर ऑटोमेटिक डोर क्लोजर लगा होने की वजह से सिल्विया के उसको छोड़ते ही वह अपने आप बंद हो गया। सिल्विया ने वेटर को बेडरूम की तरफ चलने का संकेत किया और स्वयं उसके पीछे पीछे चल दी। दोनों आगे पीछे चलते हुए विमल की बगल से गुजरते बेडरूम में दाखिल हुए। वेटर ने आगे बढ़कर ट्रे मेज पर रख दी। सिल्विया उससे परे हो गई और फटी फटी आंखों से विमल की तरफ देखने लगी। विमल आगे बढ़ा। तभी वेटर वापस घूमा। उसके चेहरे पर पहले से ही जूद आतंक के भावों से लगता था कि किसी प्रकार उसे अपने सिर मंडराते खतरे का इल्हाम हो गया था। खबरदार! विमल सांप की तरह फुंफकारा, मुंह से आवाज न निकले। आवाज तो उसके मुंह से क्या निकलती, उसकी सूरत से तो ऐसा लग रहा था जैसे उसका हार्ट फेल हो जाने वाला था। वर्दी उतारो, विमल ने आदेश दिया, दोबारा न कहना पड़े। वेटर ने फौरन आदेश का पालन किया। अब वह अंडरवियर और बनियान पहने विमल के सामने खड़ा था। विमल उसके समीप पहुंचा।
पलंग के समीप कालीन बिछे फर्श पर शांतिलाल के स्लीपर पड़े थे। स्लीपर उठाओ, विमल बोला। वेटर स्लीपर उठाने को झुका। विमल ने एक भीषण प्रहार उसकी खोपड़ी पर किया। वह फौरन बेहोश होकर विमल के कदमों में लौट गया। विमल उसे भी शांतिलाल के साथ बाथरूम में बंद कर आया। वापस आकर उसने अपने कपड़ों के ऊपर ही वेटर यूनिफॉर्म पहन ली। बाहर गलियारे में कोई संतरी जैसा जीव तो नहीं तैनात होता। विमल ने लड़की को घूरते हुए पूछा। सिल्विया ने इनकार में सिर हिलाया। सच कह रही हो? सिल्विया ने पहले से ज्यादा जोर से सिर हिलाकर हामी भरी। विमल ने सिर से गोल्फ केप उतारकर, लेकिन चेहर से नकाब उतारे बिना ही वेटर की पगड़ी अपने सिर पर रख ली। उसने अपने काले दस्ताने उतारकर गोल्फ कप के साथ वेटर की वर्दी की एक जेब में ठूंस लिए और पैरों में जुराबों के ऊपर ही वेटर के जूते पहन लिए। जूते उसे बड़े थे, लेकिन उसने कौन सा दो चार मील चलना था। वह उस ट्रे के पास पहुंचा। उसने अर्धवृत्ताकार ढक्कन को प्लेट पर से उठाया और प्लेट में मौजूद तंदूरी चिकन को पलंग पर फेंक दिया। उसने प्लेट में अपनी रिवॉल्वर रखी ढक्कन वापस प्लेट पर रख दिया। शांतिलाल की खिलौना सी पिस्तौल उसके वेटर की वर्दी की जेब में रख ली थी। उसने ट्रे उठा ली और सिल्विया से बोला, चलो। कहाँ? वह फंसे स्वर में बोली। बाहर गलियारे में और फिर डोगरा के कमरे में। तुम और इसमें लदा हुआ माल डोगरा का ईमान है। वह सवाल करेगा। तुम कभी पहले उसे ईमान में मिल चुकी हो? सिल्विया ने बड़ी शर्मिंदगी महसूस करते हुए सहमति में सिर हिलाया। फिर तो वह तुम्हें और तुम्हारी आवाज को बखूबी पहचानता होगा। उसने फिर हामी भरी। यानी कि तुम्हें आया जानकर दरवाजा तो वह तुम्हें खोलेगा ही खोलेगा। ठीक। हाँ। गुड। एक बार दरवाजा खुल जाने के बाद मैं उसे सवाल करने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। तुम तुम कौन हो? अच्छा, तुम्हें भी सूझ गया यह सवाल पूछना। विमल व्यंगपूर्ण स्वर में बोला। वह खामोश रही। मैं अमिताभ बच्चन हूं और तुम उस फिल्म की साइड हीरोइन हो जिसकी की यह शूटिंग हो रही है।
उसने व्याकुल भाव से विमल की तरफ देखा। चलो। विमल फिर बोला। वह तुरंत आगे बढ़ी। विमल ट्रे उठाए उसके पीछे पीछे चलने लगा। दोनों ने सुइट से बाहर कदम रखा। कोई होशियारी दिखाने की कोशिश मत करना। विमल चेतावनी भरे स्वर में बोला, मैं पलक झपकते ही ढक्कन के नीचे से रिवॉल्वर निकालकर तुम्हें शूट कर सकता हूँ। मेरा होशियारी दिखाने का कोई इरादा नहीं। वह फंसे स्वर में बोली, मुझे अपनी जान बहुत प्यारी है। गुड। तुम आगे आगे चलो। लेकिन तेज चलकर मेरे और अपने बीच फासला बढ़ाने की कोशिश मत करना। अच्छा। चलो। गालियारा खाली था और रात के उस वक्त उसमें नीमा अंधेरा था। वहां की तेज बत्तियां बुझाई जा चुकी थीं। गलियारा अगर खाली न होता तो विमल के चेहरे पर चढ़ी काली नकाब उसके लिए समस्या बन सकती थी, लेकिन विमल ने गलियार में नकाब दिखाने और लड़की और अपनी सूरत दिखाने के दो खतरों में से एक को चुनना था और उसने पहले को चुना था। वे निर्विघ्न 208 नंबर कमरे के दरवाजे के सामने पहुंच गए। विमल के संकेत पर सिल्विया ने कॉल बेल बजाई। भीतर से उत्तर न मिला। थोड़ी देर बाद उसने फिर कॉल बेल बजाई। जवाब नदारद। जरा दरवाजा चेक करो। विमल सिल्विया के कान में फुसफुसाया। सिल्विया ने हैंडल घुमाकर दरवाजे को भीतर को धक्का दिया। दरवाजा खुला था। विमल के संकेत पर उसने दरवाजे को थोड़ा और ज्यादा खोल दिया। दोनों ने भीतर कदम रखा। उसके पीछे दरवाजा अपने आप बंद हो गया। भीतर धुप अंधेरा था। वह भीतर मालूम नहीं होता। सिल्विया फुसफुसाई। खामोश। विमल दांत भींचकर बोला। उसने ट्रे को धीरे से फर्श पर रख दिया, अंधेरे में ही टटोलकर प्लेट का ढक्कन उठाया और नीचे से रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले ली। कोई बत्ती जलाओ। विमल फुसफुसाया। उस मंजिल में सभी सुइट एक जैसे थे, इसलिए सिल्विया को मालूम था कि स्विच बोर्ड कहाँ था। उसने एक स्विच दबाया। तुरंत ड्राइंग रूम में रोशनी फैल गई। ड्राइंग रूम खाली पड़ा था।
विमल ने दरवाजे को भीतर से चिटकनी लगा दी। उसने रिवॉल्वर की नाल से सिल्विया की पसलियों को टहोका। सिल्विया आगे बढ़ी। उसकी ओट लेता हुआ विमल आगे बढ़ा। वे बेडरूम की चौखट पर पहुँचे। विमल के संकेत पर सिल्विया ने वहाँ की भी एक बत्ती जलाई। बेडरूम भी खाली था। विमल बाथरूम में और बालकनी पर झाँक आया। वहाँ भी कोई नहीं था। कहाँ चला गया हरामजादा? फिर एकाएक उसे एक ख्याल आया। उसने बेडरूम में बनी विशाल वार्डरोब के दरवाजे खोल खोलकर भीतर झांकना आरंभ किया। कहीं कोई कपड़ा नहीं था। कहीं कोई जूतों का जोड़ा तक नहीं था। कहीं कोई सूटकेस तक नहीं था। वह दोबारा बाथरूम में पहुँचा। उसने वॉशबेसिन के ऊपर की शीशे की अलमारी खोली। वहाँ एक टूथ ब्रश तक नहीं था। न कोई टॉयलेट का सामान, न कोई शेविंग सेट। सुइट खाली था। वहाँ अब कोई नहीं रहता था। इसीलिए बाहर का दरवाज़ा खुला था। डोगरा वहाँ से खिसक चुका था। विमल की सारी मेहनत बेकार गई थी। क्रोध में एक बारगी तो वह तड़फड़ाया कि अगर उसका बस चलता तो वह सारे होटल को आग लगा देता। हरामजादा वह दांत पीसकर बोला, खिसक गया, हरामजादा। सिल्विया ने उसके चेहरे पर ऐसे हिंसक भाव देखे कि वह घबराकर दो कदम पीछे हट गई। वापस चलो। वह सांप की तरह फुंफकारा। कहा? सिल्विया हकलाई। शांतिलाल के सूट में। और कहा? सिल्विया ने सहमति में सिर हिलाया। विमल ने रिवॉल्वर को वापस ढक्कन के नीचे प्लेट में रखा और ट्रे उठा ली। दोनों ने आगे पीछे फिर गलियारे में कदम रखा। गलियारा पूर्ववत खाली था। वे वापस शांतिलाल के सूट में पहुँचे। विमल ने दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया। सबसे पहले उसने वेटर की वर्दी को तिलांजलि दी। उसने अपनी गोल्फ केप और दस्ताने फिर से पहन लिए। वेटर की वर्दी की जेब से शांतिलाल की खिलौने सी पिस्तौल निकालकर उसने अपनी पतलून की जेब में रख ली और ट्रे में से अपनी रिवॉल्वर बरामद करके हाथ में ले ली। क्या शांतिलाल को मालूम हो सकता है? विमल बोला कि डोगरा अपना यहाँ का सूट खाली करके कहाँ चला गया है।
सिल्विया ने इनकार में सिर हिलाया। मैं कई घंटों से यहाँ हूँ। मेरे यहाँ आने के बाद से शांतिलाल ने स्वीट से बाहर कदम नहीं रखा था। लेकिन जब मैं यहाँ आई थी, तब डोगरा आपने स्वीट में था। मैंने उसे अपने स्वीट के दरवाजे पर खड़ा देखा था। अब तुम ही सोचो कि शांतिलाल को कैसे मालूम होगा कि डोगरा कहाँ चला गया। लेकिन अगर वह चाहे तो मालूम कर तो सकता है। जरूरी नहीं। लेकिन अगर कर भी सकता है तो कल सुबह से पहले नहीं कर सकता। डोगरा का एकाएक यू अपना स्वीट खाली कर जाना साबित करता है कि वह किसी को अपनी खबर नहीं होने देना चाहता। सुलेमान को भी नहीं। सुलेमान को उसका मौजूदा पता मालूम हो सकता है। लेकिन शांतिलाल इतनी रात गए इतनी मामूली बात के लिए सुलेमान को डिस्टर्ब करने का हौसला नहीं कर सकता। यह मामूली बात नहीं। तुम्हारे लिए मामूली बात नहीं होगी, लेकिन सुलेमान ये तो यह मामूली बात ही होगी। तुम्हारी कतरनी तो एकाएक बहुत चलने लगी है। पहले तो तुम्हारे मुंह से बोल नहीं फूट रहा था। सिल्विया ने उत्तर न दिया। बाहर एक कार को आग लगने से मचे हंगामे की खबर है तुम्हें? हाँ, वह बोली। तुम उस घटना से पहले यहां पहुंची थी या बाद में? पहले, बहुत पहले। हूं। अब मैं तुम्हारा क्या करूं? सिल्विया ने प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। मेरे लिए सहूलियत का तरीका तो यही है कि मैं तुम्हें गोली मार दूं। तुरंत सिल्विया के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। अभी थोड़ी देर पहले जैसे एकाएक उसमें थोड़ा हौसला और ठहराव पैदा हुआ था, वैसे ही एकाएक वह गायब हो गया। यह तजुर्बा तो हमें हो चुका है, विमल उसे घूरता हुआ बोला कि यहाँ चली गोली की आवाज बाहर नहीं जाती। गगो गोली मत चलाना, वह हकलाती हुई बोली। ओके, गोली नहीं चलाता। विमल बड़ी दयातंदारी दिखाता हुआ बोया, वेटर और शांतिलाल जैसे ही तुम्हारी भी गत बनाकर मैं तुम्हें बाथरूम बंद कर जाता हूँ। ऐसा न करना। वह फरियाद करती हुई बोली, मैं तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? कुछ नहीं, लेकिन बिगाड़ सकती हो। मैं मैं कुछ नहीं करूंगी। मैं जो कुछ करती हूँ पैसा कमाने के लिए करती हूँ, अपनी बूढ़ी माँ और अपने छोटे भाई बहनों को पालने के लिए करती हूँ। मेरा इन लोगों से और कोई वास्ता नहीं है।
जानकर खुशी हुई, फिर समझ लो कि तुम्हारी जान बच गई। सिल्विया ने चैन की एक लंबी सांस ली। यही बात मैं तुम्हें समझाना चाहता था, लेकिन तुम समझदार हो, बात को पहले से ही समझती हो कि मेरे बारे में अपनी जुबान खोलने से तुम्हें कोई फायदा नहीं, अलबत्ता नुकसान हो सकता, बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। मैं तुम्हारे बारे में अपनी जुबान नहीं खोलूंगी, लेकिन शांतिलाल जानता है, वेटर जानता है कि तुम मेरे बारे में जानती हो। वे दोनों सुबह तक होश में नहीं आने वाले, कल शाम से पहले इन्हें मैं नहीं मिलने वाली। उसके बाद इन्होंने तुम्हारे बारे में मेरी जुबान खुलवा भी ली तो तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा। शाबाश, बहुत समझदार हो तुम। चुपचाप यहां से निकल जाओ। शुक्रिया। आमतौर पर तो ऐसी असाइनमेंट से तुम्हें दिन में ही निजात मिलती होगी। हाँ। तुम होटल में रहती हो? नहीं। अगर किसी ने तुम्हें टोका तो तुम क्या जवाब दोगी? मैं कह दूंगी कि शांतिलाल का मुझसे मन भर गया था और उसी ने मुझे चलता कर दिया था। गुड, जाओ। वह फुर्ती से कमरे से बाहर निकल गई। विमल ने दरवाजा भीतर से बंद कर दिया। वह फौरन बालकनी पर पहुंचा। नीचे ब्लॉक के दोनों किनारों पर दो पहरेदार अभी भी मौजूद थे, लेकिन वातावरण के सन्नाटे में कोई अंतर नहीं आया था। विमल बालकनी के पहलू में पहुंचा। उसने जेब से एक सिगरेट लाइटर निकाला और उसे जल्दी जल्दी तीन बार जलाया, बुझाया। फिर उसने लाइटर जेब में डाल लिया और रस्सी के अपने सामने प्रकट होने की प्रतीक्षा करने लगा। सिल्विया अगर कोई मिसेस पिंटो के वेश्यालय की कॉल गर्ल होती तो शायद वह विमल से अपना वादा निभा लेती, वह होटल से निकलती और चुपचाप अपनी राह लगती, लेकिन वह कंपनी की होस्टेस थी और कंपनी में वह रुतबा उन्हीं लड़कियों को हासिल होता था जिनकी वफादारी की मोहम्मद सुलेमान को गारंटी होती थी। ऐसी सारी होस्टेसें भरपूर ऐशो आराम के साथ होटल में ही रहती थीं और उन्हें मोटी तनख्वाहें मिलती थीं। गलियारे में कदम रखने के बाद तीन चार कदम वह बड़े सहज भाव से चली। फिर ज्यों ही उसके कानों में पीछे दरवाजा बंद होने की आवाज पड़ी, उसे जैसे पंख लग गए। वह बगोले की तरह डोगरा के खाली कमरे में दाखिल हो गई। झपटकर वह टेलीफोनों वाली टेबल के पास पहुंची। उसने जल्दी जल्दी एक नंबर डायल किया। तुरंत संपर्क स्थापित हुआ।
वह बिना कॉमा फुल स्टॉप लगाए पूरी रफ्तार से बोलती हुई लाइन के दूसरे सिरे पर मौजूद व्यक्ति को सारी स्थिति समझाने लगी। विमल अभी अपनी बालकनी से दो मंजिल परे ही था कि नीचे ब्लॉक के दोनों सिरों मौजूद दो पहरेदारों के पास एकाएक कई आदमी प्रकट हुए और फिर सब नीम अंधेरी राहदारी में फैल गए। होटल को बड़ी खामोशी से घेरा जा रहा था। छठी मंजिल के करीब रस्सी के सहारे अधर लटका हुआ विमल और तेजी से रस्सी चढ़ने की कोशिश करने लगा। शांतिलाल के सुइट के बंद दरवाजे को जबरन तोड़कर खोल दिया जा चुका था। कई आदमी शांतिलाल की बालकनी पर प्रकट हुए। सब नीचे दाएँ बाएँ झाँक रहे थे। दगाबाज सिल्विया के लिए विमल के मुँह से निकला। उसने जरूर बदमाशों को बताया था कि उसने खुद कबूल किया था कि वह बालकनी के रास्ते आया था और हर किसी ने यही समझ लिया था कि वह नीचे से ऊपर आया था। तभी बालकनी में मौजूद आदमियों में से एक की निगाह बालकनी के पहलू में दीवार के साथ लटके रस्सी के सिरे पर पड़ी। वह रस्सी कैसी है? वह बोला। एक अन्य आदमी उसके पास पहुँचा। रस्सी को देखकर उसने एकाएक हाथ बढ़ाकर उसे थाम लिया। उसने रस्सी को खींचा तो वह ऐंठकर स्थिर हो गई। उसने ऊपर झांका। नीम अंधेरे में उसे अपने से बहुत ऊपर दीवार के साथ तनिक हरकत का आभास मिला। फिर कोई काली सी चीज दीवार के साथ हिली। उस आदमी ने फुर्ती से अपनी एक जेब से एक रिवॉल्वर और दूसरी से एक साइलेंसर निकाला। उसने साइलेंसर को रिवॉल्वर की नाल पर चढ़ाया और ऊपर दीवार के साथ हिलती डुलती काली चीज का निशाना बनाकर दो फायर किए। विमल बाल बाल बचा। दोनों गोलियाँ उसके समीप दीवार से कहीं टकराई। तभी उसका हाथ बालकनी की रेलिंग पर पड़ा। वहाँ उकड़सी बैठी नीलम ने हुक पर से अपने हाथ हटा लिए और उसकी बाहें थाम ली। दोबारा गोली चलने से पहले विमल बालकनी में था। नीचे रिवॉल्वर वाला आदमी आँखें फाड़ फाड़ कर ऊपर देख रहा था। जो हरकत उसे पहले दिखाई दी थी, वह अब दिखाई देनी बंद हो गई थी। विमल ने हुक को रेलिंग में से निकल जाने दिया। रस्सी भरभराती हुई नीचे को गिरी। उसका हुक बालकनी से बाहर सिर निकालकर ऊपर झांकते रिवॉल्वर वाले के थोबड़े से टकराया।
लोहे के भारी हुक ने उसकी नाक तोड़ दी। रस्सी नीचे राहदारी में जाकर गिरी। तुरंत वहाँ आसपास मौजूद तीन चार आदमी उसकी तरफ लपके। रस्सी देखकर सब ऊपर झांकने लगे। फिर उनमें से एक रस्सी की खबर भीतर पहुँचाने के लिए वहाँ से भागा। विमल नीलम की बाह पकड़कर उसे लगभग घसीटता हुआ भीतर ले गया। उसने बालकनी का शीशे का दरवाजा भीतर से बंद कर दिया, लेकिन फिर तुरंत ही कुछ सोचकर उसने उसके पल्ले एक दूसरे से मिले रहने दिए, लेकिन चिटखनी खोल दी। बेडरूम में केवल दो फुटलाइट जल रही थीं, जिनकी वजह से वहाँ बड़ी मामूली रोशनी थी। बाहर ड्राइंग रूम में अंधेरा था। क्या हो गया था? नीलम व्याकुल भाव से बोली, इंतजार करते करते मेरे तो प्राण ही निकल गए थे। जैसी बेहरमी मैं मर्दों के साथ दिखा सकता हूँ, वैसी औरतों के साथ नहीं दिखा सकता, इसलिए घपला हो गया था। विमल जल्दी जल्दी अपनी काली पोशाक उतारता हुआ बोला, तुम भी जल्दी से कपड़े उतारो। मैं? वह हड़बड़ा गई। हाँ, यहाँ काले पहाड़ के आदमी किसी भी क्षण पहुँच सकते हैं। यहाँ? हाँ। रस्सी की लंबाई से उन्हें अंदाजा हो जाएगा कि वह ऊपर कौन सी मंजिल से नीचे लटकाई गई थी। बड़ी हद। उन्हें एक मंजिल का धोखा हो सकता है। वे सातवीं, आठवीं और नौवीं मंजिल के हमारी स्थिति वाले कमरों को चेक करने जरूर आएँगे। शायद वे यहाँ की तलाशी भी लें। हाय राम! फिर तुम अपनी यह काली पोशाक भी रस्सी की तरह बाहर क्यों नहीं फेंक देते? नहीं फेंक सकता। इससे उन्हें गारंटी हो जाएगी कि उनका चोर होटल में ही कहीं ठहरा हुआ है। रस्सी से तो ऐसा लगता है जैसे कोई बाहरी आदमी यहाँ आया था। इस वक्त चोर की तलाश वक्ती होगी, लेकिन कपड़े फेंकने से वे आगे के लिए भी सावधान हो जाएँगे और फिर आने वाले दिनों में होटल के एक एक मेहमान की हकीकत समझने में कसर नहीं छोड़ेंगे। उस तरह हम ज्यादा फंस जाएँगे। हम सुबह ही होटल छोड़ देंगे। यूँ एकाएक होटल छोड़ने वालों को तो वे और भी ज्यादा बारीकी से चेक करेंगे। विमल बोला। उसने अपनी काली पोशाक का एक गोलासा बनाया और उसे विशाल डबल बेड में पायताने कंबलों के नीचे छुपा दिया। उसी गोले में दोनों रिवॉल्वरें भी थीं। ओह! नीलम के मुँह से निकला।
इस वक्त हमें हनीमूनिंग कपल का रोल ही बचा सकता है। विमल बोला। संपूर्ण नग्नावस्था में चलता हुआ वह वार्डरोब तक पहुँचा। वहाँ से अपना ड्रेसिंग गाउन निकालकर उसने पलंग के समीप पड़ी कुर्सी की पीठ पर डाल दिया। वहीं से नीलम की नाइटी निकालकर उसने यूँ पलंग के पास फर्श पर फेंक दी, जैसे उसने कामांध होकर उसे अपनी नवविवाहिता बीवी के जिस्म से नोचकर उतारा हो। तब तक नीलम ने भी अपने सारे कपड़े उतार डाले थे। पलंग में विमल तीखे स्वर में बोला। विमल ने सूटकेस में से उसका कुंदन सेट, नथ, टॉप्स और दोनों कड़े निकालकर मेज पर डाल दिए। हनीमूनिंग कपल में चीजें संभाल कर रखने जितना सब्र भला कहाँ होता है। विमल लपक कर बाहर के दरवाजे की चिटकनी और सेफ्टी लैच खोल आया। फिर वह नीलम के साथ बिस्तर में दाखिल हो गया। उसने नीलम के बाल बिखरा दिए। उसके होठों की लिपस्टिक पोंछ सी दी और उसके एक दो निशान अपने गालों पर बना लिए। फिर उसने नीलम को अपनी बाहों में भर लिया। नीलम ने उसकी छाती के साथ अपना सिरस्टा लिया। दोनों को एक दूसरे के तेजी से धड़कते दिल का भरपूर एहसास हो रहा था। नींद का अभिनय करते हुए, लेकिन पूरी तरह जागते हुए बड़े सस्पेंस के वातावरण में वे प्रतीक्षा करने लगे। उसी क्षण उन्हें बाहर से अपने दरवाजे के सामने रुकते भारी कदमों की आवाजें सुनाई दीं। इसमें एक नवविवाहित जोड़ा है। बाहर कोई बोला, जो हनीमून मनाने के लिए चंडीगढ़ से यहाँ आया हुआ है। दरवाजा खटखटाओ। कोई अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। दरवाजे पर बड़ी सभ्य दस्तक पड़ी। नीलम ने अंधेरे में आतंकित भाव से विमल की तरफ देखा। आँखें बंद। विमल उसके कान में फुसफुसाया, इस वक्त हमें दीन दुनिया का होश नहीं है। अपार तृप्ति के बाद हम थककर सोए हैं। हम दरवाजे पर पड़ती दस्तक जैसे मामूली आवाज नहीं सुन सकते। नीलम ने कसकर आँखें बंद कर लीं और इतनी ही कसकर विमल के साथ लिपट गई। फिर दस्तक, इस बार पहले से लंबी, पहले से ऊँची। विमल प्रतीक्षा करता रहा। दरवाजा तो खुला है, एकाएक कोई बाहर से बोला। फिर विमल को अपनी पीठ पीछे से दो तीन आदमियों सूट के भीतर कदम रखने की आवाज आई। वे लोग सारे फ्लैट में फिरने लगे। एकाएक विमल ने बड़ी बेचैनी से करवट बदली।
उस वक्त एक आदमी बाथरूम के दरवाजे पर था, एक वार्डरोब का दरवाज़ा खोलने जा रहा था और एक बालकनी के भीतर दाखिल हो रहा था। पलंग पर हरकत की आवाज़ सुनकर सब अपने अपने स्थानों पर थमककर खड़े हो गए। विमल तकियों के सहारे तनिक ऊँचा हुआ और सशंक स्वर में बोला, कौन है? कोई उत्तर न मिला। उसने टेबल लैंप का स्विच ऑन किया। उसने एक आतंकित निगाह बारी बारी तीनों पर डाली और बौखलाए स्वर में बोला, कौन हो तुम लोग? तभी नीलम ने भी कुनमुनाकर आँखें खोली। उसने अपनी बाहें समेटी। उसकी कलाइयों में मौजूद हाथीदांत का चूड़ा सोने की चूड़ियों से टकराकर खनका। फिर उसके मुँह से एक घुटी हुई चीख निकली और उसने कंबलों के नीचे डुबकी सी भरी। लेकिन उन तीनों आदमियों द्वारा उसके कमर तक नंगे, भरपूर नौजवान गुलाबी जिस्म की एक झलक देख लिए जाने से पहले नहीं। हम होटल के सिक्योरिटी स्टाफ के आदमी हैं। बालकनी के पास खड़ा एक काला सूटधारी आदमी घूमकर दो कदम आगे बढ़ा और बड़े अदब से बोला, होटल में एक चोर घुस आया है। लेकिन तुम लोग यूँ एकाएक मेरे सूट में कैसे घुस आए? विमल कुर्सी की पीठ पर पड़े ड्रेसिंग गाउन की तरफ़ हाथ बढ़ता हुआ बोला, दरवाज़ा खुला था, साहब जवाब मिला। यह नहीं हो सकता। तुमने जबरन दरवाज़ा खोला है। दरवाज़ा खुला था, साहब। सूट वाला ज़ोर देकर बोला। उसकी निगाह मेज पर पड़े नीलम के कुंदन सेट, नथ, टॉप्स और कड़ों पर पड़ी, आपको इतनी लापरवाही से काम नहीं लेना चाहिए, साहब। आपके कीमती जेवरात चोरी हो सकते हैं। फाइव स्टार होटल में? विमल गाउन की बाहों में अपनी बाहें फंसाता हुआ बोला। इंसान की नीयत का क्या पता लगता है, साहब? पता नहीं कब किस चीज़ पर बद हो जाए। तब तक विमल का जिस्म गाउन से ढक चुका था। वह बिस्तर से बाहर निकल आया और उसकी डोरियाँ बांधने लगा। किस्सा क्या है? विमल बोला। मैंने अर्ज़ किया न, सूट वाला बोला कि होटल में चोर घुस आया है। आपके सूट का दरवाज़ा खुला था। वह अभी भी यहीं कहीं छुपा बैठा हो सकता है। आप जरा देख लीजिए। मैं नहीं। विमल डरकर एक कदम पीछे हटता हुआ बोला, वह हथियार बंद हो सकता है।
फिर हम देख लें। शौक से। तीनों ने बत्तियाँ जलाकर बड़ी बारीकी से फ्लैट की तलाशी ली। नीलम कंबल को ठोड़ी तक खींचे एक सशंक कबूतरी की तरह बितर बितर सब नजारा देख रही थी। तलाशी लेने वालों को कहीं से कुछ हासिल न हुआ। आपको तकलीफ हुई, सूट वाला बोला, उसके लिए हम माफी चाहते हैं। माफी तो हुई। विमल बोला, लेकिन चोर यहाँ आया नहीं हो सकता। जी। अगर वह यहाँ आया होता तो वह मेज पर पड़े जेवर न चुराता। वह उस तरह का चोर नहीं था। तो किस तरह का चोर था? आप नहीं समझेंगे। दरवाजा बंद कर लीजिए। तीनों फुर्ती से बाहर निकल गए। विमल ने दरवाजा भीतर से बंद कर लिया और शांति की एक मील लंबी सांस ली। वह बाल बाल बचा था। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। Asterisk asterisk asterisk. Dogra marine drive पर स्थित एक होटल में मौजूद था। वह बड़ी बेचैनी से कमरे में चहलकदमी कर रहा था और सोहल के बारे में सोच रहा था। शाम होने को चली थी और अपने उत्कंठा वर्तमान मूड में अभी तक उसने लंच तक नहीं किया था। वह रुस्तम भाई को तीन बार फोन कर चुका था। फोन पर वह उसे केवल पहली ही बार मिला था और उसने उसे खबर दी थी कि अभी तक वह उस सरदार को तलाश करने में कामयाब नहीं हो सका था। उसके बाद हर बार उसे यही जवाब मिला था कि रुस्तम भाई कहीं गया हुआ था। हरामजादा जरूर जानबूझकर उससे बात करने से बच रहा था, डोगरा ने वितृष्णापूर्ण भाव से सोचा। घोरपड़े को भी वह कई बार फोन कर चुका था। उससे उसकी हर बार बात हुई थी और उसे हर बार यही जवाब मिला था कि अभी तक उसे सोहल का कोई सुराग नहीं मिला था। सुलेमान ने उसे विशेष रूप से आदेश दिया था कि वह अपने व्यक्तिगत काम के लिए कंपनी के आदमी न लगाए, लेकिन डोगरा फिर भी किसी तरह उसके आदेश का उल्लंघन करने का हौसला कर रहा था। वह घोरपड़े और उसके आदमियों से विमल की तलाश करवा रहा था।
कंपनी के होटल से आनन फानन निकाला जाना उसे अपने लिए भारी तौहीन का काम लगा था और वह इस बात के लिए अभी तक भुनभुना रहा था। वह जानता होता कि उससे होटल से आनन फानन कूच कर जाने की वजह से पिछली रात उसकी जान बच गई थी तो वह इस कदर न भुनभुना रहा होता। वह एक कुर्सी पर ढेर हो गया और बालकनी के पार दिखाई देते समुद्र की तरफ देखने लगा। वह कई क्षण खामोश बैठा रहा और अपनी मानसिक शक्तियों को अपने अधिकार में करने की कोशिश करता रहा। उसका मस्तिष्क तनिक स्थिर होता था तो उसे लगने लगता था कि वह खामखाह उस सरदार के बच्चे को हवा बना रहा था। वह खामखाह उससे डर रहा था। वह कंपनी का आदमी था, काले पहाड़ का आदमी था। उसके सामने सोहल की क्या बिसात था? कुछ भी नहीं। वह उसे मक्खी की तरह मसल सकता था। यूं टांगों में पूंछ दबाए सुलेमान साहब के पास पहुंच जाना भी उसकी नादानी थी, ऐसी नादानी थी जिससे उसे फायदा तो रत्ती भर नहीं हुआ था, अलबत्ता नुकसान कई हो गए थे। सबसे बड़ा नुकसान तो उसे यही हुआ था कि होटल की किले जैसी सुरक्षा उससे छिन गई थी। लेकिन उस सोहल के बच्चे का भी तो हौसला देखो। अनजाने में ही डोगरा दांत पीसने लगा, कंपनी के होटल पर गोलियां बरसाने पहुंच गया। सुलेमान साहब के पास जाने का उसे और नुकसान यह हुआ था कि अब सोहल से निपटना उसके लिए इम्तहान बन रहा था। उसे वॉच किया जा रहा था कि वह इस इम्तहान में पास होता था या फेल। डोगरा खूब जानता था कि अगर उसने कंपनी की छत्रछाया में रहना था, न सिर्फ रहना था बल्कि अपना खोया हुआ सम्मान भी वापस हासिल करना था, तो उसके लिए सोहल को ठिकाने लगाना इंतहाई जरूरी था। और यह काम सोहल से बचते फिरने से या छुपते फिरने से नहीं हो सकता था। बम इतना बड़ा शहर था, वहां उस वाहिद आदमी को तलाश करने में हफ्तों महीनों लग सकते थे। अपने इम्तहान में पास होकर दिखाने के लिए इतना लंबा वक्त उसे सुलेमान साहब नहीं देने वाले थे। तो फिर क्या करे वह? कैसे निपटे वह इस सरदार के बच्चे से? सोहल से उसकी हार का मतलब कंपनी के हाथों उसकी मौत हो सकता था। उसे कंपनी के हित में खलास किया जा सकता था, यह बात उसे बखूबी समझाई जा चुकी थी।
दूसरों के भरोसे यूँ हाथ पर हाथ रखकर छुपे बट रहने से काम नहीं चलने वाला था। उसके विवेक ने उसे राय दी, ऐसे तो वह न इधर का रहने वाला था, न उधर का। ऐसे तो अगर सोहल ने उसे खलास न किया तो कंपनी उसे खलास कर देगी। उसे फौरन खुद कुछ करना चाहिए था। लेकिन क्या? क्या? वह कुर्सी से उठा और फिर चहलकदमी करने लगा। घोरपड़े और उसके आदमियों को वह ज्यादा दिन तक विमल की तलाश में नहीं लगाए रह सकता था। काम लंबा खींचने से उसकी खबर सुलेमान साहब को हो सकती थी, जो कि वह हरगिज नहीं चाहता था। तो एकाएक वह थमक कर खड़ा हो गया। भगवान! उसके मुँह से निकला, मुझे यह बात पहले क्यों नहीं सूझी? विमल एक बार उसकी जान लेने में नाकामयाब हो जाने के बाद चुपचाप तो बैठ नहीं जाने वाला था। देरसवेर यह भी उसे मालूम हो ही जाना था कि वह अब कंपनी के होटल में नहीं था। इसका मतलब यह था कि जैसे घोरपड़े के आदमी और रुस्तम भाई के आदमी सारी बंबई में उसे तलाश कर रहे थे, वैसे वह भी तो डोगरा को तलाश कर रहा होगा। अगर वह सरदार की इस तलाश को आसान कर दे तो क्या वह एक चूहे की तरह डोगरा के जाल में नहीं आ फंसेगा? उसके परेशान हाल दिमाग में इतनी मामूली बात पहले क्यों नहीं आई थी कि सरदार वहां जरूर पहुंचेगा जहां उसे डोगरा के होने की भनक मिलेगी। वह पिंजरे को चूहे के पास ले जाने की कोशिश कर रहा था, जबकि वह चूहे को पिंजरे के पास ज्यादा सहूलियत से बुला सकता था। वह फौरन टेलीफोन के पास पहुंचा और घोरपड़े का नंबर डायल करने लगा। Asterisk asterisk asterisk. विमल और नीलम अगले रोज बहुत देर से सोकर उठे। विमल ने सबसे पहले बालकनी में जाकर बाहर झांका। बाहर सब कुछ नॉर्मल था। उसने दरवाजा खोलकर गलियारे में झांका। गलियारे में आवाजाही थी, लेकिन उसे कोई संदिग्ध व्यक्ति दिखाई न दिया। उसे ऐसा कोई आभास न मिला जो यह साबित करता कि उनके सूट पर खासतौर से किसी की निगाहें टिकी हुई थीं। हैवी ब्रेकफास्ट के बाद पूरी लकदक के साथ वे अपने सूट से निकले। विमल एक एयरबैग उठाए था, जिसमें नीलम की एक सादी पोशाक के अलावा उसका हिप्पी परिधान, उसका सरदार वाला मेकअप, कल वाली काली पोशाक और दोनों रिवॉल्वर थीं।
हिप्पी परिधान की तो खैरियत थी, लेकिन बाकी चीजों की उसके पास मौजूदगी उन्हें फंसवा सकती थी। उनकी गैरहाजिरी में उनके सुइट की तलाश फिर से सुई तलाश करने जैसी बारीकी से हो सकती थी। उन चीजों का उनकी गैरहाजिरी में उनके सुइट में रहना खतरनाक हो सकता था। दस मिनट वे बड़ी तन्मयता से रिसेप्शन पर बंबई के दर्शनीय स्थानों के बारे में पूछताछ करते रहे। दोनों पूरी दक्षता से हनीमूनिंग कपल का रोल अदा कर रहे थे। फिर उन्होंने एक टैक्सी बुलवाई और उस पर सवार हो गए। वे तुलसी लेक पहुंचे। वहां पहुंचने तक विमल को गारंटी हो गई कि कोई उनके पीछे नहीं लगा हुआ था। थोड़ी देर बाद एक अन्य टैक्सी पर सवार होकर वे जुहू वापस लौटे। चुपचाप उस स्थान पर पहुंचे जहां पिछली रात उन्होंने पीटर परेरा की टैक्सी छुपाई थी। टैक्सी यथास्थान मौजूद थी। वे टैक्सी में सवार हो गए। विमल ने टैक्सी आगे बढ़ाई और उसे एक और ज्यादा सुनसान स्थान पर ले जाकर रोका। वहां दोनों ने अपनी लकदक वाली पोशाकें उतार दीं। विमल ने अपना हिप्पी परिधान पहन लिया और नीलम ने भी एक जीन और एक मामूली सा टॉप पहन लिया। उसने सारे जेवर ही नहीं, अपना मेकअप तक रुमाल से पोंछकर चेहरे से गायब कर दिया। विमल ने अपनी काली पोशाक और उससे संबंधित सामान एक खड्डा खोदकर रेत में दबा दिया। उसने शांतिलाल वाली नन्ही पिस्तौल नीलम को थमा दी। मैं इसका क्या करूं, वह हड़बड़ाकर बोली। रख लो, विमल बोला, शायद काम आए, लेकिन मुझे तो यह चलानी नहीं आती। वह क्या मुश्किल काम है, जिसको गोली का निशाना बनाना हो उसकी तरफ नाल का रुख करके बस यह घोड़ा ही तो खींचना होता है जरा सा, बस, और नहीं तो क्या। ठीक है। नीलम ने पिस्तौल अपने बैग में डाल ली। अब क्या इरादा है? उसने पूछा। अब हमने कमाठीपुरे चलना है, विमल बोला, घोरपड़े नाम के उस आदमी की फिराक में जिसका कल तुमने पीछा किया था। वह तो बहुत खतरनाक दादा था और वह इलाका भी बहुत खतरनाक है। होगा। इस वक्त घोरपड़े के अलावा कोई और लीड हमारे सामने नहीं है जो कि हमें डोगरा तक पहुंचा सके। लीड क्या होती है?
सूत्र, जरिया, साधन, मैंने तुमसे कभी पूछा नहीं। तुम कुछ तुम पढ़ी लिखी भी हो कि नहीं? मैं मिडिल पास हूं। वह बड़े गर्व से बोली। विमल ने बहुत मीठी निगाहों से उसकी तरफ देखा। उस वक्त नीलम उसे बहुत अबोध, बहुत नेकनीयत, बहुत खूबसूरत लगी। उसने टैक्सी को उस तन्हा जगह से निकाला और उसे मेन रोड पर ले आया। घोरपड़े एकाएक नीलम बोली, बदमाशों से ताल्लुक रखता आदमी तो शर्तिया है, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि वह डोगरा से ताल्लुक रखता आदमी है? हमने होटल की प्राइवेट लिफ्टों के रास्ते से उसकी आवाजाही ही तो देखी है। इससे वह डोगरा से ताल्लुक रखता आदमी कैसे साबित होता है? पीटर को डोगरा के पास घोरपड़े ही लेकर गया था। पीटर ने कहा भी था कि वह डोगरा का कोई खास आदमी लगता था। शायद वह इतना खास न हो कि हमारे किसी काम आ सके। अब छोड़ो भी, जो होगा सामने आ जाएगा, अच्छी बात है। वे कमाठीपुरे के इलाके में पहुंचे। विमल ने टैक्सी एक सुरक्षित स्थान पर खड़ी कर दी। नीलम ने उसे वह इमारत दिखाई, उसकी पिछले रोज की रिसर्च के मुताबिक जिसकी सबसे ऊपरली मंजिल पर घोरपड़े रहता था। दोनों बेशुमार सीढ़ियां तय करके घोरपड़े के दरवाजे पर पहुंचे। झूल रहा था। अब नीलम बोली। इंतजार, विमल बोला। दोनों वापस सीढ़ियां उतर गए। अंधेरा होने से थोड़ी देर पहले अपने दो चमचों के साथ घोरपड़े ने अपने घर वाली इमारत में कदम रखा। सड़क के मोड़ पर स्थित एक गंदे से रेस्टोरेंट में बैठे विमल और नीलम ने उसे देखा। उन्होंने पांच मिनट इंतजार किया और फिर रेस्टोरेंट से बाहर निकल आए। वे घोरपड़े के दरवाजे पर पहुंचे। दरवाजा भीतर से बंद था। भीतर से लोगों के बातें करने की आवाजें आ रही थीं, यानी कि उसके दोनों चमचे भीतर मौजूद थे, यानी कि उन्हें तीन आदमियों से निपटना पड़ना था। विमल सोचने लगा, वापस चलते हैं। नीलम फुसफुसाई, जब इसके साथी चले जाएंगे तो फिर आ जाएंगे।
नहीं, विमल भी वैसे ही फुसफुसाया, क्या पता। ये साथी भी इसके साथ ही रहते हों? या जब साथी यहाँ से जाएँ तो यह भी उनके साथ ही चल दे। तो सोचने दो। नीलम खामोश हो गई। उस्ताद, कोई भीतर से अपेक्षाकृत ऊँचे स्वर में बोला, वह इत्तफाक से मिल जाए तो दूसरी बात है, वरना इतने बड़े शहर में एक आदमी को ढूंढना क्या कोई हँसी खेल है। ढूंढना पड़ेगा। दूसरी आवाज़ आई, वरना डोगरा मेरी ऐसी तैसी फेर देगा। लेकिन कोई तरीका तो हो, तीसरी आवाज़ आई, उसका कोई ठिकाना तो हो, कोई ज़रिया तो हो। अगर वह वाकई इतना बड़ा डाकू है तो उसको ढूँढने की जगह हमें उसकी खबर पुलिस को कर देनी चाहिए कि वह बंबई में है। फिर पुलिस अपने आप बंबई का चप्पा चप्पा छान मारेगी। फिर या तो वह गोली खा जाएगा या फांसी पर चढ़ जाएगा। अगर हमने उसको मारने के लिए उसे तलाश करना है तो यह तरीका क्या बुरा है? उस्ताद, यह ठीक कह रहा है। इस मामले में हम पुलिस जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के रसूख, दबदबे और सलाहियात का मुकाबला नहीं कर सकते। डोगरा ने भी इस बारे में मेरी राय पूछी थी, लेकिन तब मैंने कह दिया था कि पुलिस को खबर करना गलत था। उस्ताद, डोगरा से दोबारा बात करके देखो। मैं करूंगा। अभी फोन कर लो। वह खफा हो जाएगा। अभी उसका फोन आता ही होगा। तब मैं उससे यह बात कहूंगा। यानी कि अभी उन लोगों का वहां से टलने का इरादा नहीं लगता था। तैयार? विमल बोला, फिर उसने दरवाजे पर दस्तक दी। कौन? भीतर से पूछा गया। मैं। मैं कौन? नाम बोलो। कालीचरण। क्या चाहते हो? मैंने घोरपड़े से बात करनी है। मैं होटल से आया हूं। मुझे सुलेमान साहब ने भेजा है। तुरंत दरवाजा खुला। दरवाजा खुद घोरपड़े ने खोला था। उसने बड़े संदिग्ध भाव से पहले विमल को, फिर नीलम को और फिर विमल को देखा। रास्ते से हटो, विमल बड़े अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। घोरपड़े एक तरफ हट गया। विमल और नीलम भीतर दाखिल हुए। इन्हें चलता करो, विमल बोला। क्यों? घोरपड़े बोला। जो बात मैं तुम्हें कहने आया हूं वह इनके सुनने लायक नहीं। लेकिन बात क्या है?
मैं बात तुम्हें इनके सामने बता सकता हूँ, लेकिन बाद में तुम ही पछताओगे कि मैंने ऐसा किया। घोरपड़े कुछ क्षण खामोश रहा और फिर संदिग्ध भाव से बोला, तुमने सुलेमान साहब का नाम लिया था। हाँ, मैं उनका खास आदमी हूँ। उन्होंने ही मुझे तुम्हारे पास भेजा है। लेकिन यह तो नियम के खिलाफ है। सुलेमान साहब कभी मुझसे सीधे संपर्क स्थापित नहीं कर सकते। अगर उनका मुझसे कोई मतलब होता तो वे डोगरा साहब से बात करते। तुम्हें नहीं मालूम? क्या? तुम डोगरा के लेफ्टिनेंट हो, फिर भी तुम्हें नहीं मालूम? अरे, क्या नहीं मालूम? डोगरा ने भी तुम्हें नहीं बताया। साले! घोरपड़े झुंझला गया। वह मुट्ठियाँ भींचे विमल की तरफ बढ़ा, मसखरी करता है। डोगरा का पत्ता कट गया है, विमल जल्दी से बोला। घोरपड़े रास्ते में ही थमक गया। उसकी भिंची हुई मुट्ठियाँ खुल गई। उसके चेहरे पर गहन आश्चर्य और अविश्वास के भाव प्रकट हुए। क्या? फिर उसके मुंह से निकला, तुम्हारे बॉस का पत्ता कट गया है। छोकरे! घोरपड़े एकाएक कहर भरे स्वर में बोला, अगर यह बात गलत निकली तो तेरी खैर नहीं, और अगर यह बात सही निकली और तुमने अपनी यह बकवास बंद करके मेरी बात न सुनी तो तुम्हारी खैर नहीं। विमल बोला, इन दोनों पर निगाह रखना। घोरपड़े ने चमचों को आदेश दिया, ये भागने न पाएं। दोनों ने सहमति में सिर हिलाया। एक ने आगे बढ़कर दरवाजे को भीतर से बंद कर दिया और उसके साथ पीठ लगाकर खड़ा हो गया। दूसरे ने एक खटके वाला चाकू निकाल लिया। नीलम सहमकर विमल के कंधे से लिपट गई। विमल ने आश्वासनपूर्ण भाव से उसका कंधा थपथपाया। उसका दूसरा हाथ पतलून की बेल्ट में खुंसी रिवॉल्वर से ज्यादा दूर नहीं था। वह बड़ी सहूलियत से जब चाहता उन तीनों को शूट कर सकता था। घोरपड़े एक ओर पड़े टेलीफोन के पास पहुंचा। उसने एक नंबर डायल किया। काफी देर तक कोई जवाब न मिलने पर उसने लाइन काटकर एक दूसरा नंबर डायल किया। इस बार तुरंत जवाब मिला।
घोरपड़े ने पहले कोई कोड शब्द सा बोला, जिसे कि विमल समझ न सका और फिर कहा, डोगरा साहब का दूसरा नंबर खराब मालूम होता है। उसके सूट में लाइन। दो क्या? सूट खाली पड़ा है। वे अब होटल में नहीं रहते। अच्छा अब कहाँ हैं वो? मालूम नहीं। कमाल है। उसने रिसीवर रख दिया और बड़बड़ाया, कमाल है। सुबह से छह बार तो डोगरा साहब मुझसे फोन पर बात कर चुके हैं। उन्होंने तो मुझे बताया नहीं कि अब वे होटल में नहीं थे। तुम्हें यह बताने में विमल बोला कि उन्हें वहां से निकाला जा चुका था, हद तक न होती। अपने एक मामूली आदमी के सामने उनकी नाक न कट जाती। मैं मामूली आदमी नहीं हूं। वह फुंफकारा। मुझे मालूम है। तुम डोगरा के खास आदमी हो। उसके लेफ्टिनेंट हो। लेकिन अपने साहब लोगों के मुकाबले तो तुम मामूली आदमी हो। वह खामोश रहा। अब तुम लगे हाथों मेरे बारे में सुलेमान साहब को भी फोन कर लो। घोरपड़े ने दोबारा फोन की तरफ हाथ न बढ़ाया। बेवकूफ के बच्चे। एकाएक विमल सांप की तरह फुंफकारा, अब क्या मैं सुलेमान साहब को जाकर यह रिपोर्ट दूं कि तुम किसी तरक्की के काबिल नहीं हो? क्या? कि तुम किसी इनाम के काबिल नहीं हो? कक क्या उसकी निगाह अपने आप ही नीलम की तरफ उठ गई। सुलेमान साहब से हासिल होने वाले छप्पर फाड़कर टपके जैसे इनामों के बारे में उसने बहुत कुछ सुना हुआ था। कि तुम हरगिज भी डोगरा की जगह लेने काबिल नहीं हो। डोगरा की वजह घोरपड़े के मुंह से निकला। जब डोगरा का पत्ता कटा है तो उसकी जगह कोई लेगा कि नहीं लेगा? लेगा। एकाएक उसके चेहरे पर से संशय के समस्त भाव गायब हो गए, दफा हो जाओ, वह अपने साथियों से बोला, नीचे सड़क पर जाकर मेरा इंतजार करो। जब तक मैं न बुलाऊं, ऊपर न आना। चलो निकलो। अपने उस्ताद के रवैये में हुए उस अप्रत्याशित परिवर्तन से उसके दोनों चमचे सकपकाए, लेकिन उनकी हुक्मदूली की हिम्मत न हुई। दोनों फौरन वहां से बाहर निकल गए। घोरपड़े ने आगे बढ़कर दरवाजा मजबूती से भीतर से बंद कर दिया। वह दरवाजे के पास से हटकर विमल और ल के सामने आ खड़ा हुआ। चेचक के दागों से भरे उसके मोटे भद्दे चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कराहट आई। वह बड़े प्रेम भाव से बोला, अब बोलो।
मैं खाक बोलूं, विमल तीखे स्वर में बोला, तुमने अपनी खोपड़ी से काम लिया होता तो तुम खुद ही न समझ गए होते कि हालात क्या करवट बदल रहे हैं। क्या यह बहुत पेचीदी बात थी जो तुम्हारे भेजे में नहीं घुसी कि अगर डोगरा का पत्ता कट जाए तो उसबे आदमियों में उसकी जगह लेने लायक आदमी कौन हो सकता है? मैं मैं, क्या मैं? और कौन? Plus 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 plus. लेकिन मुझे पता नहीं था कि डोगरा साहब की होटल से छुट्टी हो चुकी है। उसकी न सिर्फ होटल से छुट्टी हो चुकी है, बल्कि बहुत जल्द उनको खलास किए जाने का भी हुक्म होने वाला है। क्या यह काम होटल में इसलिए नहीं किया गया था क्योंकि ऐसा करने से होटल की नेकनामी पर हर्फ आ सकता था? डोगरा को भी इस बात का एहसास हो गया है कि उसको खलास किया जा सकता है, इसलिए वह गायब हो गया है, कहीं जा छुपा है। गायब हो गया है, छुप गया है। लेकिन मुझे तो वह दिन में कई बार फोन कर चुका है। मुझे मालूम है। सुलेमान साहब को उससे यही उम्मीद थी कि अभी फिलहाल वह तुमसे संपर्क रखेगा, इसीलिए मुझे यहाँ तुम्हारे पास भेजा गया है। उसने पहले फोन किया है तो अभी फिर भी करेगा, लेकिन जैसे उसने पहले तुम्हें भनक नहीं पड़ने दी थी कि वह होटल से नहीं कहीं और से बोल रहा था, वैसे ही अब भी नहीं पड़ने देगा। लेकिन इस बार उसका फोन आने पर तुमने मालूम करने की कोशिश करनी है कि वह कहाँ छुपा हुआ है। घोरपड़े ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। विमल ने अपनी जेब से अपना पाइप निकाला और बड़ी लापरवाही से उसे सुलगाने की क्रिया में रत हो गया। यह घोरपड़े अपने होठों पर जुबान फेरता हुआ बोला, लड़की कौन है? यह रोजी है। विमल बोला। नीलम बहुत इठलाकर बड़े चित्ताकर्षक ढंग से मुस्कराई। घोरपड़े की लार टपक गई। रोजी, विमल बोला, तुम्हारा इनाम। वह एक क्षण ठिठका और फिर बड़े अर्थपूर्ण स्वर में बोला, हो सकती है। हो सकती है? हाँ। तुम जानते हो होगे कि काम के आदमियों की सुलेमान साहब कितनी कदर करते हैं और इनाम के काबिल काम करके दिखाने वालों के लिए उनका पहला इनाम क्या होता है। घोड़े ने सहमति में सिर हिलाया। इस बार यूं उसने नीलम की तरफ देखा जैसे वह उसे आंखों ही आंखों में हजम कर जाना चाहता हो। मुझे करना क्या होगा? घोरपड़े बोला।
बहुत ऊंचा उठने के लिए, होटल में डोगरा वाला स्वीट हासिल करने के लिए, सुलेमान साहब का हमप्याला हमनीवाला बनने के लिए, काले पहाड़ के कानों तक अपना नाम पहुंचाने के लिए तो अभी तुम्हें बहुत कुछ करना होगा, लेकिन डोगरा की फौरन जगह लेने के लिए तो तुमने सिर्फ इतना करना है कि तुमने उसकी मुकम्मल छुट्टी करवाने में मेरी मदद करनी है। उसे खलास करना होगा। वह काम मैं करूंगा। इस काम के लिए मुझे खास तौर से तैनात किया गया है। देखो, विमल ने अपनी जैकेट सरकाकर पतलून की बेल्ट में खुसी हुई रिवॉल्वर उसे दिखाई, जिसका कि घोरपड़े पर प्रत्याशित प्रभाव पड़ा। तुमने सिर्फ यह पता लगाने में मेरी मदद करनी है कि डोगरा है कहाँ। यह कैसे पता लगेगा? उसका फोन नहीं आएगा, स्टूपिड। वह अभी तुम पर भरोसा कर रहा है। वह समझ रहा है कि अभी तुम्हें नहीं मालूम कि उसका पत्ता कट चुका है। मैंने आकर न बताया होता तो मालूम होता भी नहीं तुम्हें। इस बार जब वह फोन करे तो तुम उसको मस्का मारकर उससे मालूम करने की कोशिश करना कि वह कहाँ टिका हुआ है। घोरपड़े ने सहमति में सिर हिलाया। लेकिन उसे तुम पर शक न होने पाए, विमल चेतावनी भरे स्वर में बोला। तो नहीं होगा। घोरपड़े छाती फुलाकर बोला, मैं। तभी एकाएक फोन की घंटी बज उठी। घोरपड़े ने चिहुक कर फोन की तरफ देखा। वही होगा, विमल गंभीरता से बोला। घोरपड़े फोन की तरफ बढ़ा। विमल उसके साथ लपका। वह फोन उठाने लगा तो विमल बोला, अगर वही हो तो उसे तसल्ली कराकर कि तुम ही बोल रहे हो, फोन मुझे दे देना। दूंगा। उसे शक हो जाएगा। घोरपड़े बोला। मुझे ऐसा होता लगेगा तो फोन मैं तुम्हें वापस पकड़ा। ठीक है। उसने सहमति में सिर हिलाया और फिर फोन उठा लिया। हाँ साहब, वह बड़े अदब से बोला, नमस्ते साहब, मैं घोरपड़े बोल रहा हूँ। आप ही के काम में लगा हुआ था डोगरा साहब। यहां होता तो फोन सुनता न। बस मैं अभी अभी यहां पहुंचा हूं। जी मैं सुन रहा हूं। फिर एकाएक उसने फोन विमल के कान से लगा दिया। सुनो, डोगरा की आवाज विमल के कानों में पड़ी टाइम्स, यूं वह सोहल का बच्चा ढूंढे नहीं मिलने वाला। यूं वह मिल भी जाएगा तो बहुत वक्त लगेगा और मैं चाहता हूं कि यह काम जल्द से जल्द हो जाए। उसको फंसाने की मैंने एक तरकीब सोची है।
क्या साहब? विमल भरसक घोरपड़े के स्वर की नकल करता हुआ बोला। सोहल अभी भी बदस्तूर मेरी तलाश कर रहा होगा। मैं चाहता हूं उसकी तलाश कामयाब हो जाए। जी। तुम अंडरवर्ल्ड में यह खबर फैला दो कि डोगरा साहब अब होटल सीव्यू को छोड़कर अपने बांद्रा वाले फ्लैट में रहने लगा है। मैं सुरजीत वाले फ्लैट की बात कर रहा हूं। समझ गए? जी हां। लेकिन यह बात ऐसी चतुराई से फैलाई जानी चाहिए कि उसे शक न हो। वह सुने तो यही समझे कि इत्तफाक से इस बात की भनक उसके कान में पड़ गई है। वह रुस्तम भाई पर भी दोबारा हाथ डाल सकता है, इसलिए मैंने उसे भी समझा दिया है कि दोबारा अगर वह सरदार का बच्चा उस पर चढ़ दौड़े तो थोड़ी बहुत हील हुज्जत के बाद वह उसे बता दे कि मैं बांद्रा वाले फ्लैट में था। सोहल को यह बात जंच भी जाएगी। उसकी निगाह में उसे उस फ्लैट को दोबारा टटोलना नहीं सूझ सकता था और इसीलिए उसे मैं अपने लिए सुरक्षित समझ सकता था। समझ गए? जी हाँ। फिर अपने चार पांच आदमियों को उस फ्लैट के और फ्लैट वाली इमारत के इर्द गिर्द यह समझाकर फैला दो कि जो ही सोहल वहां कदम रखे, उन्होंने उसको खलास कर देना है। ठीक है। ठीक है साहब। विमल तनिक खांसता हुआ बोला, मैं अभी सब इंतजाम करवाता हूं साहब। आप अब होटल में नहीं है साहब? नहीं, वह तुम्हारी आवाज को क्या हो गया है? गले में कुछ अटक गया है साहब। विमल पहले से जोर से खांसता हुआ बोला, मैं अभी पानी पीकर आपसे बात करता हूं। उसने रिसीवर कान से हटाया और माउथपीस पर हाथ रखता हुआ घोरपड़े से बोला, उसे मेरी आवाज पर शक हो गया है। तसल्ली कराओ उसको और पूछो कि वह कहां से बोल रहा है। घोरपड़े ने सहमति में सिर हिलाया। उसने फोन अपने हाथ में लेकर कान से लगा लिया और सुसंयत स्वर में बोला, अब आवाज ठीक हो गई है साहब। तनिक हंसा और कौन बोलेगा साहब? इस फोन को तो मेरे सिवाय कोई हाथ भी नहीं लगाता। साहब, पहले भी यही आवाज थी। जरा गले में कुछ फंस गया था, इसलिए थोड़ा फर्क आ गया था। उस आदमी की वजह से आपका दिल दहला हुआ है। न साहब, इसीलिए मैं माफी चाहता हूं साहब। आप फिक्र न कीजिए, अभी सब इंतजाम हो जाएगा। कोई नतीजा सामने आए तो होटल में मैं आपको खबर कर दूंगा। आप होटल में नहीं हैं।
घोरपड़े ने हैरानी जाहिर की, ओ, जब तक वह आदमी मर नहीं जाता, तब तक के लिए आपने होटल छोड़ दिया है। तो फिर मैं आपसे कहाँ संपर्क करूँ? अब कहाँ है आप? यही बताना हो सकता है कि काम हो गया है या उसमें कोई अड़चन आ गई है। आप खुद तो फोन कर लेंगे, लेकिन अगर कोई ऐसी इमरजेंसी आन खड़ी हुई जिसमें आपके फोन आने का इंतजार करना वक्त की बर्बादी लगने लगा, तो फिर आप ही खफा होंगे कि बात आपको फौरन नहीं मालूम हो सकी। लेकिन साहब, हर्ष भी क्या है अगर। घोरपड़े के चेहरे पर एकाएक वितृष्णा के भाव आ गए। उसने रिसीवर कान से हटा लिया। क्या हुआ? विमल व्यग्रता से बोला। लाइन कट दी साले ने। घोरपड़े बोला। ओह! विमल निराश स्वर में बोला, अब कैसे पता लगे कि वह कहाँ से बोल रहा था? मैंने तो उसे बहुत पटाया, लेकिन साला मानकर नहीं दिया। मुझे तुम्हारी ही बात सच लगती है। क्या? उसे भी इस बात का डर सता रहा मालूम होता है कि कहीं उसे खलास न कर दिया जाए और ऊपर से सीधे मिला कोई ऑर्डर मुझे भी उसके खिलाफ न कर दे। और नहीं तो क्या? विमल बोला। वह खुश था कि घोरपड़े पर उसका विश्वास पूरी तरह बैठ चुका था और अब उसका दिमाग भी वैसी ही बातें सोच रहा था जैसी विमल ने बड़े मनोवैज्ञानिक ढंग से उसके दिमाग में बिठाई थीं। लेकिन मैं भी साले की नस नस से वाकिफ हूं। घोरपड़े मुंह बिगाड़कर बोला, मैं चुटकियों में पता लगा लूंगा कि वह कहाँ गर्क हुआ है। अच्छा, विमल के मन में नई उम्मीद जागी, कैसे? डोगरा पक्का औरतखोर है। औरत के बिना वह एक दिन नहीं रह सकता। वह जहां भी होता है, रात को मिसेस पिंटो के वेश्यालय से एक लड़की जरूर तलब करता है। आज की रात भी वह लड़की के बिना नहीं गुजारने वाला। वह जहां भी होगा, मिसेस पिंटो की एक कॉल गर्ल उसके साथ जरूर होगी। और मिसेस पिंटो ने कॉल गर्ल को एस्थरा का पता बताकर ही तो उसके पास भेजा होगा। कहने का मतलब है कि डोगरा और किसी को अपना मौजूदा पता बताए या न बताए, उसने मिसेस पिंटो को अपना पता जरूर बताया होगा, क्योंकि उसके बिना वह डोगरा के पास लड़की कैसे भेजेगी।
मिसेस पिंटो तुम्हें बताएगी, विमल संदिग्ध भाव से बोला कि उसने डोगरा के पास कहाँ लड़की भेजा थी। क्यों नहीं बताएगी? जरूर बताएगी। घोरपड़े पूरे विश्वास के साथ बोला, आखिर उसकी आंखों के सामने उसके उज्जवल भविष्य के सपने लहरा रहे थे। नहीं बताएगी तो मैं चमड़ी नहीं उधेड़ दूंगा, हरामजादी की गुड। तो चले मिसेस पिंटो के यहां। हाँ, चलते हैं, लेकिन पहले जरा मैं सुलेमान साहब को हालात से वाकिफ करा दूं। उनका नंबर डायल करो। उनका नंबर तो वह खेदपूर्ण स्वर में बोला, मुझे मालूम नहीं। ओह हाँ, सुलेमान साहब का प्राइवेट नंबर तुम्हें कहाँ मालूम होगा। हटो, मैं करता हूं फोन। वह फोन के पास से हट गया। विमल ने नीलम को एक गुप्त संकेत किया और वह स्वयं फोन के पास पहुंचा। नीलम बड़े मादक अंदाज से मुस्कराती हुई घोरपड़े को देखने लगी। घोरपड़े का सारा ध्यान नीलम की तरफ लग गया। विमल ने अनाप शनाप एक नंबर डायल किया। उसे बिजी टोन सुनाई देने लगी। कुछ क्षण वह खामोश रहा और फिर यूं बोला, जैसे संपर्क स्थापित हो गया हो, मैं कालीचरण बोल रहा हूं। सुलेमान साहब से बात करवाओ। वह कुछ क्षण रिसीवर कान से लगाए खड़ा रहा और फिर बड़े अदब से बोला, साहब, मैं कालीचरण बोल रहा हूं, कमाठीपुरे से। डोगरा साहब का वह खास आदमी मुझे मिल गया है। उसने हालत को समझने में बड़ी समझदारी दिखाई है और वह असल काम में हर तरह का सहयोग देने को तैयार है। आपका ख्याल गलत नहीं निकला है। यह आदमी सरासर तरक्की के काबिल है। मैं आपसे बात कराता हूं उसकी। जी जी अच्छा, चलिए ऐसे ही सही। नमस्ते साहब, मैं फिर खबर करूंगा। उसने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया और नीलम पर दिलोजान से कुर्बान हुए घोरपड़े की तरफ घूमा। मैं तुम्हें फोन पर शाबाशी दिलाना चाहता था, विमल बोला, लेकिन सुलेमान साहब लगता है कि खुद तुम्हारी पीठ ठोकना चाहते हैं। उन्होंने कहा है कि बाद में तुम्हें अपने मैं साथ उनके सूट में लेकर आऊं। घोरपड़े फूलकर कुप्पा हो गया। वह सातवें आसमान पर उड़ने लगा। वह कुछ कर दिखाने के लिए तड़पने लगा। चलो, वह बड़े जोश से बोला। विमल और नीलम उसके साथ हो लिए।
विमल द्वारा सुलेमान साहब को की टेलीफोन कॉल ने घोरपड़े को बहुत प्रभावित किया था। अब उसके मन में विमल और उसके मिशन के बारे में कैसा भी कोई संशय नहीं रह गया था। वैसे उसको असली शीशे में इस बात ने उतारा था कि डोगरा के होटल से निकाल दिए जाने की अत्यंत गोपनीय खबर कालीचरण उस तक लाया था। डोगरा का खास आदमी होने के बावजूद जो बात उसे नहीं मालूम थी, वह कालीचरण को मालूम थी। क्यों न मालूम होती? आखिर वह सुलेमान साहब का आदमी था। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। डोगरा अपने होटल के सूट में पलंग पर लेटा हुआ था। खाना उसने नहीं खाया था, लेकिन व्हिस्की की दो तिहाई बोतल वह खाली कर चुका था। मिसेस पिंटो को वह फोन कर चुका था और उसे ठीक से समझा चुका था कि उसे उस रात कैसी लड़की चाहिए थी। अपनी पसंद बयान करते समय उसके मानस पटल पर उस लड़की की आकृति उभर रही थी, जिसने पिछली रात उसे सुलेमान के सूट का दरवाज़ा खोला था। एक तरह से उसने उसी लड़की को बयान कर दिया था। उसे लड़की का नाम संध्या बताया गया था और वह आठ बजे वहां पहुंचने वाली थी। घोरपड़े के यहाँ घंटे घंटे बाद निरंतर फोन करते रहने के बाद अभी थोड़ी देर पहले उसकी घोरपड़े से बातचीत हुई थी। पता नहीं क्यों उस बातचीत ने उसे आंदोलित कर दिया था। पता नहीं क्यों उसे लग रहा था कि वह दो आदमियों से बातें कर रहा था। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था? जरूर वह उसका वहम था। वहम ही होगा, वरना यह कैसे हो सकता था कि वार्तालाप के ऐन बीच में उसे घोरपड़े की आवाज में फर्क लगने लगता और फिर उसकी आवाज अपने आप ठीक हो जाती। वो कह तो रहा था उसके गले में कुछ फंस गया था। गले में कुछ फंस जाने से आवाज में फर्क तो आ जाता है। वह खामखा वहम कर रहा था। लेकिन अगर यह उसका वहम था तो उसके दिल को चैन क्यों नहीं आ रहा था? उसने हाथ बढ़ाकर व्हिस्की का गिलास उठाया और लेटे-लेटे ही उसमें से एक घूंट भरा।
अब तो सिर्फ वक्त की बात थी, उसने अपने आप को तसल्ली दी। विमल का उसके जाल में फंसना अवश्यंभावी था और फिर घोरपड़े और उसके आदमी बखूबी उसका काम तमाम कर सकते थे। एकाध दिन की बात थी, उसके बाद चैन ही चैन था। चैन के लिए ही आज उसने मिसेस पिंटो के वेश्यालय की सबसे महंगी कॉल गर्ल तलब की थी। उसे बताया गया था कि वह मुश्किल से 18 साल की थी और उसका जिस्म ऐसा था जैसे संगमरमर में से तराशा गया हो। कभी सुरजीत का जिस्म भी तो वैसा ही था। सुरजीत की याद भर आने से वह झुंझला गया। यह कोई वक्त था उसे याद करने का। फिर वह जबरन संध्या के नंगे जिस्म की कल्पना करने की कोशिश करने लगा। उस कोशिश में उसकी आंखों में गुलाबी डोरे तैर गए और उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। उसने घड़ी पर निगाह डाली। आठ बजने में केवल दस मिनट बाकी थे। उसने अपनी पतलून की जेब में से अपना पर्स निकाला और उसके भीतर मौजूद नोट गिनने लगा। पच्चीस सौ रुपये उसने वितृष्णापूर्ण भाव से बोला बोला। दो हजार रुपये उसने संध्या को देने थे और वह अभी कंपनी के लिए मिसेस पिंटो का रियायती रेट था। उसने सौ सौ के बीस नोट पर्स में से निकाले। मेज पर होटल की छपी हुई स्टेशनरी पड़ी थी। वहां से उसने एक लिफाफा उठाया और उसमें बीस नोट बंद कर दिए। लिफाफा उसने मेज पर डाल दिया। कल उसने रुपया निकलवाने बैंक भी जाना था, जबकि वह सोहल की मौत से पहले स्वीट से बाहर कदम भी नहीं रखना चाहता था। लेकिन चेक को होटल वालों के माध्यम से भी कैश करवाया जा सकता था। उसे अपने आप पर गुस्सा गुस्सा आने लगा कि क्यों उसका मस्तिष्क इतना जड़ हो गया था कि उसे इतनी मामूली बात नहीं सूझी थी। तभी कॉल बेल बजी। उसने पलंग पर से उठाकर अपना ड्रेसिंग गाउन पहन लिया। मेज पर पड़ी अपनी रिवॉल्वर उठाकर उसने गाउन की जेब में रख ली और दरवाजे की तरफ बढ़ा। रास्ते में उसने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। आठ बजने में पांच मिनट बाकी थे। कौन? दरवाजे पर पहुंचकर उसने सवाल किया। संध्या। बाहर से एक मधुर आवाज आई। डोगरा ने रिवॉल्वर वाली जेब में हाथ डाले डाले दरवाजा खोला।
बाहर एक अनी सुंदरी खड़ी थी। डोगरा को देखकर वह मुस्कराई और बोली, हल्लो। उस रोज पहली बार डोगरा के चेहरे पर रौनक आई। उसने लड़की का मुस्कराकर स्वागत किया और उसे भीतर बुलाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। संध्या को देखकर उसकी तबीयत खुश हो गई थी। सुलेमान की जिस लड़की से रश्क खाकर उसने संध्या को बुलाया था, वह अब संध्या के मुकाबले में उसे आलुओं का बोरा लग रही थी। संध्या मुश्किल से अट्ठारह साल की लंबी ऊँची कद्दावर, गोरे चिट्टे रंग वाली लड़की थी। उसके चेहरे पर बच्चों जैसी निश्चलता थी, लेकिन जिस्म नौजवान औरत जैसे भरा पूरा था। पोशाक के नाम पर वह एक टाइट जीन और स्कीवी पहने थी, जो उसके जिस्म पर चमड़ी की तरह मढ़ी हुई थी। कहने को वह हर जगह से ढकी हुई थी, लेकिन डोगरा को उसके स्प्रिंग की तरह कसे हुए जिस्म की एक एक लकीर नुमाया होती लग रही थी। मिसेस पिंटो ने माल कहा था, उससे बेहतर माल भेजा था। बैठो, डोगरा बोला। वह मुस्कराती हुई सोफे पर बैठ गई। डोगरा भी उसकी बगल में बैठ गया। कुछ खाओगी? डोगरा ने पूछा। खा लूँगी। वह बड़े मीठे स्वर में बोली। कुछ पियोगी? पी लूँगी। व्हिस्की? जो आपको मुनासिब लगे। खाया डोगरा ने भी कुछ नहीं था। उसने रूम सर्विस को फोन करके व्हिस्की की नई बोतल और ढेर सारा खाने पीने का सामान मंगाया। संध्या ने खाया तो तबीयत से, लेकिन पीने के नाम पर वह एक ही पैक को चुसकती रही और उसमें सोडा डालती रही। वह समझ गया कि लड़की को ग्राहक को कंपनी की खास ट्रेनिंग दी गई थी। मिसेस पिंटो कहती थीं, एकाएक संध्या बोली कि आप कंपनी के आदमी हैं? हाँ। डोगरा बोला। तो फिर आप यहाँ कैसे? किसी वजह से कुछ दिन मुझे यहाँ रहना पड़ रहा है। बाद में वहीं पहुँच जाऊँगा, जहाँ कंपनी के बड़े ओहदेदार रहते हैं। होटल सीव्यू में। मैं वहाँ गई हूँ। अच्छा। किसके बुलावे पर? संध्या ने दो नाम बताए। डोगरा जलकर कबाब हो गया। जलने की कोई वजह नहीं थी, लेकिन फिर भी जलकर कबाब हो गया। ऐसी शानदार लड़की किसी और के पहलू में लेटी तो क्यों लेटी? फिर अपने ऐसा सोचना ही उसे मूर्खता लगने लगा। वह एक कॉल गर्ल थी, जो उसकी कीमत अदा कर सकता था, वह उसकी रातों का मालिक बन सकता था।
लेकिन वे लोग आप जैसे भले नहीं थे। संध्या बोली, आप बहुत अच्छे हैं। अच्छा। डोगरा फिर खुश हो गया। आप ओहदे में भी उससे बड़े लगते हैं। बराबर ही हूं, अलबत्ता मेरा काम जिम्मेदारी का ज्यादा है। आपका क्या काम है? उसने बड़े भोलेपन से पूछा। जवाब में डोगरा बड़ी बारीकी से उसे अपना काम समझाने लगा। फिर एकाएक इत्तफाक से उसकी घड़ी पर निगाह पड़ गई तो वह बोलता बोलता बीच में ही रुक गया। दस बज गए थे। जरूर उसकी अक्ल पर पत्थर पड़ गए थे। जरूर नशे और सोहल की दहशत ने उसका दिमाग खराब कर दिया था। वह गप्पे लड़ा रहा था। इतनी महंगी लड़की के साथ गप्पे लड़ा रहा था। उसकी उस रात का वह मालिक था जिसके दो घंटे गुजर भी चुके थे और अभी तक उसने उसकी उंगली तक नहीं छुई थी। लड़की बेहद समझदार थी। वह डोगरा की निगाह का मतलब समझ गई। बेडरूम में चलते हैं, वह मादक स्वर में बोली। डोगरा ने सहमति समय गर्दन हिलाई। वह उठकर बेडरूम की तरफ चल दी। बेडरूम में जाकर लड़की ने सबसे पहले अपनी सैंडलें उतारी, फिर कटे हुए बालों में से हेयरपिन और क्लिप निकाले, फिर स्कीवी उतारकर उसे बहुत सलीके से तह करके एक कुर्सी पर रखा, फिर दोनों हाथ पीठ पीछे ले जाकर अपनी काले रंग की जालीदार अंगिया के हुक खोले और अंगिया को अपने असाधारण आकार के पुष्ट स्तनों के ऊपर से उतार एक कुर्सी की पीठ पर टांगा, फिर बड़ी कठिनाई से अपनी जीन उतारी और उसे दोहरा करके स्कीवी के ऊपर रखा और फिर अंत में काला अंडरवियर उतारा। डोगरा की पलक नहीं झपक रही थी। वह मुंह बाए बुत बना सब कुछ देख रहा था। लड़की ने उसे देखकर पलकें फड़फड़ाई, मुस्कराई। उसने अपने दोनों हाथ सिर से ऊपर ले जाकर एक तौबाशिकन अंगड़ाई ली और फिर पंजों के बल खड़ी होकर एक बैले डांसर जैसा पोज बनाकर बोली, कैसी लग रही हूँ? शानदार। डोगरा के मुंह से निकला। उसकी भूखी निगाह उसके सांचे में ढले जिस्म के एक एक इंच पर फिर रही थी। करिश्मा साज। अब देखें आप कैसे लगते हैं।
डोगरा को शर्म आ गई। उसने कैसा लगना था? कह एक थुलथुल, बेडौल जिस्म वाला अधेड़ावस्था भी पार कर चुका आदमी था। उस ताजी खिली कली के मुकाबले में उसने तो किसी बिजली गिरे पेड़ का ठूंठ ही लगना था। इधर आओ, उसने आदेश दिया। संपूर्ण नग्नावस्था में छोटे छोटे कदम रखती हुई वह उसकी तरफ बढ़ी। वह काफी समीप आ गई तो डोगरा बाज की तरह उस पर झपट पड़ा। उसने एतराज नहीं किया। कितनी ही देर वह खड़े खड़े ही उसका अंगंग टटोलता रहा, सहलाता रहा, नोचता रहा। फिर अंत में उसने उसे उसे पीछे पलंग पर धकेल दिया। वह पलंग पर चित्त लेट गई। उसकी संगमरमर जैसी गोरी बाहें उसके निमंत्रण में फैल गई। डोरा ने जल्दी जल्दी अपने सारे कपड़े अपने जिस्म से अलग किए और फिर उस पर ढेर हो गया। अगले दो घंटों में लड़की ने उसे जन्नत का नजारा करा दिया। वह कमसिन थी, लेकिन नादान नहीं थी। वह भोली थी, लेकिन नातजुर्बेकार नहीं थी। मर्द को, खासतौर से डोगरा जैसे मर्द को, तृप्त करने के वह सारे लटके जानती थी। वह यूं ही तो मिसेस पिंटो के वेश्यालय की सबसे महंगी कॉल गर्ल नहीं मानी जाती थी। फिर पता नहीं कब डोगरा लड़की के ऊपर से लुढ़क गया और खर्राटे भरने लगा। कोई दो बजे के करीब उसकी दोबारा नींद खुली। उसने आंखें खोलीं और एक कोहनी पर उचककर अपने पहलू में लेटी संध्या की तरफ देखा। वह पलंग पर चित्त लेटी हुई थी। जो कंबल उसने ओढ़ा हुआ था वह उसकी कमर खम से नीचे तक ढलक गया था और उसे उसकी सांसों के साथ बड़े यांत्रिक ढंग से उठते गिरते उसके उन्नत उरोज दिखाई दे रहे थे। बेडरूम में फैली मध्यम नीली रोशनी में उसका जिस्म शीशे की तरह चमक रहा था। उसके बाल बिखरे हुए थे, होंठ आधे खुले हुए थे और उनमें से उसके मोतियों जैसे दांत नीली रोशनी में खूब चमक रहे थे। डोगरा को फिर अपने में पहले से कहीं ज्यादा प्रबल कामवासना जागती महसूस हुई। उसने लड़की को जगाया। लड़की में तुरंत प्रतिक्रिया हुई। उसने करवट बदली। उसकी दोनों बाहें उठीं और वह लता की तरह उसके साथ लिपट गई। डोगरा ने उसे फिर दबोच लिया। उस वक्त उसके मस्तिष्क में अपनी काम पिपासा शांत करने का इकलौता ख्याल न होता तो रात के सन्नाटे में हुई वह हल्की सी खटकी आवाज उसने जरूर सुन ली होती, जो उसी क्षण बाहर से बाथरूम की खिड़की खोले जाने की वजह से हुई थी।
वह कुछ क्षण लड़की को अपने साथ लगाए रहा, फिर वह करवट बदलकर उसके ऊपर आ गया। अब उसका मुंह बाथरूम के दरवाजे की तरफ था। उसे लगा कि दरवाजा धीरे धीरे खुल रहा था, लेकिन उसने उसे अपना वहम समझा। उस वहम को दिमाग से निकालकर अभी वह अपनी मुकम्मल तवज्जो लड़की की तरफ कर पाया था कि दरवाज़ा पूरा खुल गया और उसे बाथरूम में से बाहर कदम रखता हुआ सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल दिखाई दिया। वह बिजली की फुर्ती से लड़की पर से हटा और उसने एक कुर्सी की पीठ पर तिरस्कृत से पड़े उस ड्रेसिंग गाउन की तरफ छलांग लगाई जिसकी जेब में उसकी रिवॉल्वर मौजूद थी। Asterisk asterisk asterisk. Mrs Pinto का सायन के इलाके में एक पुराने अंदाज का लेकिन बड़ा आलीशान बंगला था, जहां की शाम को वह हमेशा होती थी। शाम को वह कभी कहीं नहीं जाती थी, लेकिन उस रोज वह कहीं गई हुई थी। घोरपड़े ने मालूम करके विमल को बताया कि वह किसी की शादी पर गई थी और आधी रात से पहले लौटकर नहीं आने वाली थी। इंतजार के अलावा कोई चारा नहीं था। उनकी तकदीर अच्छी थी, जो मिसेस पिंटो वक्त से पहले वापस आ गई, वह ग्यारह बजे ही लौट आई। मिसेस पिंटो लगभग पचास साल की औरत थी, जिस सारी जिंदगी बचपन तक वेश्यावृत्ति के धंधे में गुजरी थी। जब से उसे कंपनी के ओहदेदारों की पैटर्नेज हासिल हुई थी, तब से तो उसका धंधा बहुत ही फलाफूला था और वह बहुत संपन्न ही नहीं, बहुत दिलेर भी हो गई थी। आखिर उसका बिजनेस कंपनी से था। एक तरह से वह भी काले पहाड़ की प्रजा थी। उसका नब्बे प्रतिशत धंधा तो कंपनी वालों के लिए ही था। कंपनी का बच्चा बच्चा उसे जानता था और कंपनी के बच्चे बच्चे को वह जानती थी, इसलिए वह घोरपड़े को भी जानती थी। वह जानती थी कि घोरपड़े डोगरा का लेफ्टिनेंट था और डोगरा कंपनी का ओहदेदार था। उसके साथ आए विमल को देखकर वह यही समझी कि वह कंपनी का कोई नया रंगरूट था जिसने कोई इनाम के काबिल काम कर दिखाया था और घोरपड़े उसे वहां किसी लड़की के साथ सेक्स करने आया था। लेकिन मिसेस पिंटो का ख्याल गलत निकला। घोरपड़े ने उससे डोगरा का पता पूछा। तुम डोगरा साहब के खास आदमी हो, मिसेस पिंटो से घूरती हुई बोली, तुम्हें अपने बॉस का पता नहीं मालूम? नहीं मालूम, घोरपड़े बड़े सब्र से बोला, इसीलिए तुमसे पूछ रहा हूं। अगर तुम्हें नहीं मालूम तो मुझे क्या मालूम होगा? तुम्हें जरूर मालूम होगा। घोरपड़े खा जाने वाली निगाहों से उसे घूरता हुआ बोला, क्यों जरूर मालूम होगा? यह तुम्हें मालूम है।
वैसे वजह मेरे ही मुंह से सुनना चाहती हो तो बात दूसरी है। मिसेस पिंटो ने व्याकुल भाव से पहलू बदला। आज डोगरा साहब का यहां फोन नहीं आया। घोरपड़े फिर बोला। किस लिए? मिसेस पिंटो बोली। उसी लिए जिसलिए अक्सर आता है। वह खामोश रही। आज डोगरा साहब के लिए कहाँ लड़की भेजी है तुमने? मैं नहीं बता सकती। मिसेस पिंटो कठिन स्वर में बोली। क्यों नहीं बता सकती? मेरा इन बातों से क्या मतलब? अगर तुम डोगरा साहब का पता जानना चाहते हो तो जाकर किसी और से न पूछो। और किसी को नहीं मालूम। तो फिर डोगरा साहब अपना पता किसी को नहीं मालूम होने देना चाहते होंगे। तुम उनके खास आदमी हो। अगर उन्होंने तुम्हें अपना पता खुद नहीं बताया तो जाहिर है कि वे नहीं चाहते कि तुम्हें उनका पता मालूम हो। मेरे से जुबान दराजी मत कर बुढ़िया। घोरपड़े एकाएक हत्थे से उखड़ गया। एक मिनट में डोगरा साहब का पता बोल, नहीं तो मैं तेरा गला काट दूंगा। और घोरपड़े ने अपनी जेब से चाकू निकाल दिया। आखिर उसने कालीचरण को, सुलेमान साहब के आदमी को भी तो प्रभावित करना था। मिसेस पिंटो सहमकर एक कदम पीछे हट गई। घोरपड़े वह तीव्र विरोधपूर्ण स्वर में बोली, तुम मुझसे इस तरह पेश नहीं आ सकते। मेरा काम खामखाह के झमेलों में पड़ना नहीं है। अगर डोगरा साहब ने तुम्हें अपना नाम नहीं बताया तो जरूर इसकी कोई वजह होगी। बाद में जब उनको पता लगा कि तुम्हें उनका पता मैंने बताया था तो जरा सोचो वे मेरी क्या गत बनाएंगे। तुम्हें कुछ नहीं होगा। तुम्हारे कहने से क्या होता है? मैं गारंटी करता हूं तुम्हें कुछ नहीं होगा। तुम्हारी गारंटी की क्या कीमत है? तुम कंपनी के कोई बड़े ओहदेदार थोड़े ही हो। नहीं हूं तो हो सकता हूं। जब हो जाओ तब आना मुझ पर रोब गांठने। आ तो अब मैं गया ही हूं। और जिस काम से मैं आया हूं उसे किए बिना मैं यहां से जाने वाला भी नहीं हूं। मिसेस पिंटो, तुम सीधे से नहीं बोलोगी तो डोगरा का पता मैं तुम्हारे हलक में हाथ देकर निमाल लूंगा।
और वह दृढ़ कदमों से मिसेस पिंटो की तरफ बढ़ा। मेरे पास न आना, मिसेस पिंटो दहशत भरे स्वर में बोली। फिर एकाएक वह घूमी और दरवाजे की तरफ लपकी। घोरपड़े बाज की तरह उस पर झपटा। उसने मिसेस पिंटो को बालों से पकड़कर बड़ी बेरहमी से वापस घसीट लिया। फिर उसने चाकू का फल उसके पेट में सटा दिया और कहर भरे स्वर में बोला, बहुत बकवास हो चुकी। एक सेकंड में डोगरा का पता बोलो, वरना पेट फाड़कर बाहर निकाल दूंगा। बताती हूं, बताती हूं, वह हांफती हुई बोली। घोरपड़े ने उसके बालों से अपनी पकड़ थोड़ी ढीली की। होटल नटराज, सुइट नंबर 412, मैरीन ड्राइव। अगर यह पता गलत हुआ तो जानती हो न मैं तुम्हारी क्या गत बताऊंगा। बाई जीसस, डोगरा ने मुझे इसी पते पर लड़की भेजने के लिए कहा था। घोरपड़े ने उसे छोड़ दिया। चलो, वह विमल से बोला। विमल ने इनकार में सिर हिलाया। अब क्या है? घोरपड़े सकपकाया। हमारे यहां से निकलते ही यह डोगरा को फोन पर खबर कर देगी कि तुमने इससे जबरन डोगरा का पता कुलवाया है। फिर जब तक हम मैरीन ड्राइव पहुंचेंगे तब तक डोगरा के सूट में उल्लू बोल रहे होंगे। यह ऐसी दगाबाजी करने की हिम्मत नहीं कर सकती। यह जरूर करेगी। मैं हरगिज नहीं करूंगी, मिसेस पिंटो बोली। तुम हमारी पीठ फिरते ही सबसे पहला काम ही यही करोगी। बाई जीसस, मैं। शटअप। तो फिर क्या किया जाए? घोरपड़े चिंतित स्वर में बोला। विमल सोचने का अभिनय करने लगा। इसे साथ ले चलें, घोरपड़े ने सुझाव दिया। नहीं, यह खामखाह का सिरदर्द पालने जैसा काम होगा। टू, तुम यहां इसके सिरहाने बैठो, मैं मैरीन ड्राइव जाता हूं। अगर इस औरत ने पता गलत बताया हुआ तो मैं तुम्हें यहां फोन कर दूंगा, फिर तुम इसकी मिजाजपुरसी करके दोबारा इससे सही पता पूछना। मैंने सही पता बताया है, मिसेस पिंटो ने फरियाद की। शटअप, बीच में मत बोलो। वह खामोश हो गई।
अगर पता सही हुआ तो असल काम विमल बड़े अर्थपूर्ण स्वर में बोला, मैं खुद कर लूँगा। असल काम मुझे सौंपा गया है। उसके लिए मैंने बताया ही था कि मुझे खास तौर पर तैनात किया गया है। तुम अपने हिस्से का काम कर चुके हो। तुम्हारा काम था डोगरा का पता लगाने में मेरी मदद करना, जिसे कि तुम बहुत खूबसूरती से अंजाम दे चुके हो। तुम अकेले सब संभाल लोगे? हाँ। मुझे इन कामों का बहुत तजुर्बा है। यह कोई पहला मौका नहीं है, जबकि सुलेमान साहब ने मुझे ऐसा कोई काम सौंपा है। माजरा क्या है? मिसेस पिंटो व्याकुल भाव से बोली। तुम फिर बीच में बोली, विमल खा जाने वाली निगाहों से उसे घूरता हुआ बोला। वह फिर सहमकर चुप हो गई। ठीक है फिर? विमल घोरपड़े से बोला। ठीक है। घोरपड़े बोला, मैं यहीं इसके सिरहाने बैठता हूँ। असल काम को अंजाम देने में अड़ंगे आ सकते हैं, इसलिए मुझे टाइम लग सकता है, लेकिन मैं आज यह काम कर जरूर डालूंगा। फिर भी अगर दिन चढ़े तक मैं यहाँ वापस न लौटूं और मेरा फोन न आए तो समझ लेना उल्टे मेरा काम हो गया। ऐसा हो सकता है? हो तो नहीं सकता, लेकिन फिर भी बता रहा हूं। रोजी रोजी का क्या होगा? रोजी फिलहाल मेरे साथ जा रही है। ओह! घोरपड़े के चेहरे पर मायूसी आ गई। बेवकूफ मत बनो, विमल तनिक हंसता हुआ बोला, इस वक्त तुम इस औरत को संभालोगे या अपना इनाम हासिल करोगे? ये दोनों काम कहीं एक साथ होने वाले हैं? तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन तुम खातिर जमा रखो, वह तुम्हारा इनाम है, तुम्हें ही मिलेगा। तुम्हारी उम्मीद से पहले तुम्हें मिलेगा। ठीक है। घोरपड़े को मिसेस पिंटो के सिरहाने बैठा छोड़कर विमल वहां से विदा हो गया। नीलम बंगले से थोड़ी दूर टैक्सी में बैठी थी। वह बड़ी बेचैनी से पहलू बदल रही थी। क्या बात है, वह रुआं से स्वर में बोली, जहां जाते हो बैठ ही जाते हो। सॉरी। विमल टैक्सी में सवार होता हुआ बोला, मजबूरी थी। डोगरा का पता लगा। हाँ। घोरपड़े कहाँ रह गया? विमल ने उसे सारी बात बताई। कोई घपला तो नहीं हो जाएगा? कैसा घपला? घोरपड़े की तरफ से या मिसेस पिंटो की तरफ से?
या दोनों की तरफ से? उम्मीद तो नहीं, फिर भी कुछ हो जाए तो मर्जी वाहेगुरु की। नीलम खामोश रही। मैरीन ड्राइव पहुंचे। रास्ते में उन्होंने फिर अपने नवविवाहित जोड़ा लगने वाले कपड़े पहन लिए थे। उन्होंने टैक्सी एक स्थान पर छुपा दी, एक और टैक्सी पकड़ी और होटल नटराज पहुंचे। तब तक आधी रात हो चुकी थी। वहां उन्होंने स्वयं को प्लेन का ट्रांजिट पैसेंजर बताया, जिन्होंने अगले रोज फिर प्लेन पकड़ना था और इसलिए वो अपना भारी सामान एयरपोर्ट ही छोड़ आए थे। रिसेप्शन के पीछे लग इंडेक्स में विमल को 412 में कोई कार्ड लगा न दिखाई दिया। क्या डोगरा वहां नहीं था? क्या मिसेस पिंटो ने धोखा दिया था? उनसे कमरे की चाय पूछी गई तो उन्होंने चौथी मंजिल पर कमरा मांगा। उन्हें बताया गया कि उस मंजिल पर केवल सूट थे। उसने 412 की मांग की तो बताया गया कि वह उपलब्ध नहीं था। विमल को तनिक तसल्ली हुई। फिर 413 उन्हें मिल गया। दोनों वहां पहुंचे। उन्होंने दरवाजा भीतर से बंद कर लिया। विमल अपने सूट का और उस फ्लोर का मुआयना करता रहा और चुपचाप डोगरा के फ्लैट में पहुंचने की कोई तरकीब सोचता रहा। एक ही तरीका उसे सूझा कि वह इमारत के बाहर मुश्किल से एक फुट चौड़े प्रोजेक्शन पर उतर जाता और उस पर चलता हुआ बगल के सूट की बालकनी तक पहुंचता। उसने वही तरीका अपनाया। उसने चेहरे पर सरदार वाले मेकअप का अंग दाढ़ी मूछ लगा ली और सिर पर पगड़ी बांध ली। नंगे पांव वह प्रोजेक्शन पर उतर गया। नौचे इतनी रात गए भी सड़क पर भरपूर ट्रैफिक चल रहा था। नीलम सांस रोके मन ही मन भगवान से उसकी मंगल कामना करती हुई उसे प्रोजेक्शन पर इंच इंच आगे सरकता देखती रही। कोई दस मिनट बाद विमल उसे बंगल की बालकनी फांदता दिखाई दिया तो उसकी जान में जान आई। विमल ने बालकनी के शीशे के दरवाजे से भीतर झांकने की कोशिश की तो पाया कि शीशों के आगे भारी पर्दे पड़े हुए थे, जिनकी वजह से भीतर झांक पाना असंभव था। भीतर हल्की नीली रोशनी जलती होने का आभास उसे मिल रहा था, लेकिन भीतर से किसी प्रकार की रंच मात्र भी आहट उस तक नहीं पहुंच रही थी।
उसने निशब्द दरवाजे के पल्लों को हिलाया डुलाया। बालकनी का दरवाज़ा भीतर से बड़ी मजबूती से बंद था। वह सोचने लगा। फिर उसे बालकनी से थोड़ा और आगे एक खिड़की खुली दिखाई दी। क्या वह खिड़की उसी सुइट से संबद्ध हो सकती थी? देखना होगा। वह बालकनी के पहले सिरे पर पहुँचा। नीलम ने उसे फिर प्रोजेक्शन पर उतरते देखा। उसकी फिर सांस सूखने लगी। फिर इंच इंच सरकता बड़ी मेहनत से विमल उस खिड़की तक पहुँचा। वह खिड़की क्या थी? एक तरह से रोशनदान था, जो इतना ऊँचा था कि विमल अपने पंजों पर उचक उसके भीतर झाँक पाया। भीतर अंधेरा था, लेकिन उसे लगा कि वह बाथरूम था। बाथरूम की खिड़कियाँ ही यूँ ऊँची होती थीं और रोशनदान लगती थीं। उसने खिड़की के पल्लों को धक्का दिया तो दोनों भीतर की तरफ़ खुल गए। एक पल्ला हल्की सी खट की आवाज़ के साथ पीछे दीवार से कहीं टकराया। विमल स्तब्ध खड़ा हो गया। लेकिन जब उस आवाज़ की प्रतिक्रिया स्वरूप भीतर से कोई आवाज़ न हुई तो वह समझ गया कि वह खट की आवाज़ भीतर सुनी नहीं जा सकी थी। नहीं जा सकती थी या आवाज़ सुनने के लिए भीतर कोई मौजूद नहीं था। वह खिड़की की दहलीज का सहारे लटक गया और फिर ऊपर को उचका। बड़ी कठिनाई से वह खिड़की तक पहुँच पाया। कितनी ही देर वह खिड़की पर ही बैठा भीतर की आहट लेने की कोशिश करता रहा। कहीं कोई आहट न थी। भीतर उतरने से पहले उसने एक बार नीचे सड़क पर झांका। उसके शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। इतनी ऊंचाई से नीचे गिरने पर उसके परखच्चे उड़ सकते थे। वह खिड़की के सहारे भीतर की तरफ़ लटक गया और फिर निःशब्द नीचे फर्श पर कूद गया। कुछ देर जहाँ उसके पांव पड़े, वह वहीं बुत बना खड़ा आहट लेता रहा। खामोशी, कहीं कोई आहट नहीं, कहीं कोई आवाज़ नहीं। वह दबे पांव आगे दरवाजे की तरफ़ बढ़ा। पैरों से वह नंगा था, इसलिए उसके कदमों की आहट कतई नहीं हो रही थी। दरवाजे के पास पहुंचकर उसने उसके हैंडल को थामा और इंच इंच करके उसे अपनी तरफ़ खींचना शुरू किया। दरवाज़ा धीरे धीरे खुलने लगा। उसे बेडरूम के विशाल पलंग पर किसी की मौजूदगी का आभास मिला।
उसने रिवॉल्वर जेब से निकालकर हाथ में ले ली और दरवाजे को पूरा खोलकर बेडरूम के नीम अंधेरे में कदम रखा। पलंग पर से एक साया बिजली की फुर्ती से समीप ही पड़ी एक कुर्सी की तरफ झपटा। नीम अंधेरे में भी विमल ने उस साये को साफ पहचाना। वह ज्ञान प्रकाश डोगरा था। उसका हाथ ड्रेसिंग गाउन पर पड़ा। ड्रेसिंग गाउन की जेब में पड़ी रिवॉल्वर पर भी पड़ा, लेकिन उसकी हड़बड़ी में रिवॉल्वर की नाल जेब में कहीं उलझ गई और जब उसने रिवॉल्वर को जेब से बाहर खींचा तो जेब भी और साथ में सारा गाउन भी खींचता चला आया। विमल चंद ही कदमों में पलंग के समीप पहुंच गया। उसके पाव की एक भरपूर ठोकर डोगरा के रिवॉल्वर के साथ उलझे हाथ पर पड़ी। रिवॉल्वर पर से डोगरा का हाथ हट गया और रिवॉल्वर गाउन समेत धप्प से कालीन बिछे फर्श पर जाकर गिरा। डोगरा का आधा शरीर पलंग पर था और आधा पलंग से बाहर लटका हुआ था। विमल के हाथ में रिवॉल्वर देखकर वह वैसी ही हास्यास्पद स्थिति में फ्रीज हो गया। बत्ती जलाओ, विमल ने आदेश दिया। डोगरा के शरीर में कोई हरकत न हुई। यानी कि मेरी शक्ल ठीक से देखे बिना जहन्नुम रसीद होना चाहते हो? विमल ने रिवॉल्वर उसकी तरफ तानी, ठीक है, जलाता हूं। वह आतंकित स्वर में बोला, जलाता हूं। उसने तेज रोशनी से संबद्ध बेड स्विच ऑन किया। संध्या ने अपना शरीर ढक लिया। वह बड़े सहज भाव से विमल की तरफ देख रही थी। वह शांतिलाल की सहेली की तरह आतंकित नहीं थी। शायद वह सोच रही थी कि जो कुछ हो रहा था उससे उसका कोई मतलब नहीं था। जरूर वह पक्की प्रोफेशनल थी। विमल को उसका वह रवैया पसंद आया। वह लड़की सिल्विया की तरह उसे धोखा नहीं देने वाली थी। वह अपनी जुबान बंद रख सकती थी। एक फालतू खून करना उसके लिए जरूरी नहीं था। अपने विमल कहर भरे स्वर में बोला, पुराने खिदमतगार को पहचाना डोगरा साहब? सोहल। डोगरा होठों में बुदबुदाया, सोहल। विमल ने एक झापड़ डोगरा के चेहरे पर रसीद किया। उस झापड़ का काम डोगरा को चोट पहुंचाना नहीं, उसे अपमानित करना था। यह उसके लिए डूब मरने का मुकाम था कि वह बखिया की बादशाहत का एक इतना बड़ा ओहदेदार एक छोकरी के सामने एक मामूली आदमी से थप्पड़ खा रहा था। उस थप्पड़ ने न केवल डोगरा को अपमानित किया, उसका रहा सहा मनोबल भी तोड़ दिया।
डोगरा साहब तो विमल लड़की से बोला, यहाँ से स्ट्रेचर पर और आगे मुर्दा गाड़ी पर जाएँगे। तुम कैसे विदा होना चाहती हो? ऐसे ही या चलकर? चलकर? वह सहज भाव से बोली। तो उठकर कपड़े पहनो और चलकर दिखाओ। वह बड़े निर्विकार भाव से पलंग से नीचे उतरी। वह अपने कपड़ों के पास पहुँची और जल्दी जल्दी लेकिन बड़े सलीके से एक एक कपड़ा अपने जिस्म पर उसकी मुनासिब जगह पहुँचाने लगी। दो मिनट में उसने कपड़े पहन लिए और दो मिनट में उसने गुजारे लायक बाल भी संवार लिए और चेहरे पर बिखरी हुई लिपस्टिक के निशानों को भी साफ कर लिया। डोगरा उसे तैयार देखकर विमल डोगरा से संबोधित हुआ, यह यहाँ से पुलिस के पास जाएँ। नहीं। डोगरा के गले से फटे बाँस जैसी आवाज निकली। या तुम्हारे किसी और हिमायती के पास? नहीं। नहीं। सुना साहब ने क्या कहा? सुना लड़की बोली। साहब के मुँह से अच्छी तरह सुन लो। विमल बोला। उसने डोगरा की मोटी तोंद में रिवॉल्वर की नाल खुबोई। किसी से बात नहीं करनी। डोगरा तुरंत यूँ बोला, जैसे कोई घिसा हुआ रिकॉर्ड चल रहा हो, यहाँ के बारे में किसी से कुछ नहीं कहना। तुम्हारा लिफाफा उधर मेज पर पड़ा है, उसे उठाओ और सीधी घर जाओ। लड़की ने सहमति में सिर हिलाया। उसने मेज पर से सौ सौ के नोटों से भरा लिफाफा उठाकर अपने पर्स में रखा और बिना उन दोनों पर दोबारा दृष्टिपात किए वहाँ से विदा हो गई। विमल ने फर्श पर गिरा डोगरा का गाउन उठाया। उसका वजन ही बता रहा था कि उसमें रिवॉल्वर थी। उसने जेब से रिवॉल्वर निकाल ली और गाउन पलंग पर फेंक दिया। वह दरवाजे पर पहुँचा। दरवाजा खुला था। लड़की दरवाजा बाहर से बंद नहीं कर गई थी, यही इस बात का पर्याप्त प्रमाण था उसका अपनी जुबान खोलने का कोई इरादा नहीं था। उसने दरवाजे को भीतर से अंध कर दिया और वापस डोगरा के पास लौटा। तब तक वह पलंग से निकाल आया था और उसने अपने नंगे जिस्म को गाउन से ढक लिया था। अपना माल कहाँ रखते हो? विमल बोला। डोगरा ने एक ओर पड़ी अपनी पतलून की तरफ इशारा कर दिया।
विमल ने पतलून उठाई और उसमें से डोगरा का पर्स बरामद किया। पर्स में केवल पांच सौ रुपए थे। बस। वह पर्स डोगरा के मुंह पर मारता हुआ बोला, यही औकात है तुम्हारी? डोगरा खामोश रहा। उसने जोर से थूक निगली। मुझे अपना पचास हजार रुपया चाहिए। मुझे अपना वो रुपया चाहिए जिसे डकार तुम गए थे, लेकिन जिसे गबन करने के इल्जाम में जेल में गया था। बोलो, क्या किया था तुमने उस रुपए का? डोगरा ने डरते डरते उसे बता दिया कि उसने रुपए का क्या किया था। ओह, विमल बोला, तो तुमने एक तीर से दो शिकार किए थो। कंपनी को वह रकम वापस लौटाकर तुम अपने बाप काले पहाड़ के प्रकोप से भी बच गए और मुझे जेल भिजवाकर तुमने मेरी बीवी भी हथिया ली। कितने होशियार हो तुम, शुरू से ही कितने होशियार हो तुम। उस रोज अगर तुमने मेरे फ्लैट में पीछे से मुझ पर आक्रमण न कर दिया होता तो शायद मैंने अपनी बीवी का खून कर डाला होता, तो शायद बाद में मैंने तुम्हारा भी खून कर डाला होता, लेकिन तुमने अपनी एक चालाकी से अपनी सारी समस्याओं का हल निकाल लिया। तुमने एक तीर से दो कहा कई शिकार किए। कितने ज्यादा होशियार हो तुम। डोगरा ने फिर जोर से थूक निगली। तो मेरा रुपया तुमने कंपनी को सौंप दिया है, तो अब अपनी रकम मुझे तुम्हारे बाप बखिया से वसूल करनी होगी। सोहल, डोगरा डरते डरते बोला, अगर रुपए की बात है तो बस मैं जितना चाहो दे सकता हूं। कल सुबह मैं तुम्हें तुम्हारे लिए अब कोई और सुबह नहीं होने वाली सोहल, मैं तुम्हें मालामाल कर दूंगा। क्यों नहीं? और फिर उसी माल से मेरी माँ जी उठेगी, उसी माल से मुझे मेरी बेगैरत बीवी पतिव्रता बनकर मुझे फिर हासिल हो जाएगी, उसी माल से मुझे सरकार के घर से अपने तमाम गुनाहों की माफी मिल जाएगी, उसी माल से मैं फिर सरदार रुरेंद्र सिंह सोहल नाम का तनख्वाह कमाने वाला सफेद पोश बाबू बन जाऊंगा। उसी माल से मेरी तिनका तिनका हो चुकी जिंदगी की नोक पलक फिर संवर जाएगी। वही माल मुझे यह भी भुला देगा कि मेरी जिंदगी का बेड़ा गर्क करने वाले शख्स का नाम ज्ञान प्रकाश डोगरा है और मैंने उस हरामजादे का खून पी जाना है। आखिरी शब्द कहते कहते विमल के चेहरे पर ऐसे हिंसक भाव आ गए थे कि डोगरा के प्राण कांप गए। मुझे माफ कर दो, वह गिड़गिड़ाया, मैं तुम्हारा गुनहगार हूं। मैं बहुत जलील आदमी हूं। क्यों मेरे नापाक खून से अपने हाथ रंगते हो? मुझे माफ कर दो सोहल, माफ कर दो। एकाएक डोगरा विमल के पैरों में गिर पड़ा।
विमल ने बड़े नफरतपूर्ण ढंग से पाव की ठोकर मारकर उसे धकेल दिया। अपने किसी भगवान को मानते हो, विमल उसकी तरफ उसी की रिवाल्वर तानता हुआ धीरे से बोला, उसे याद कर लो। नहीं। आतंक से उसकी आंखें फट पड़ी, नहीं। सोहन, गोली न चलाना। मुझे न मारना। मुझे। विमल ने फायर किया। एक ही गोली ने डोगरा का भेजा उड़ा दिया। विमल ने साफ साफ उसकी आंखों से जीवन ज्योति बुझती देखी। वह वहीं धप्प से कालीन बिछे फर्श पर ढेर हो गया। उसका भेजा सारे कालीन पर बिखरा पड़ा था और खून कालीन का लाल रंग और लाल होता जा रहा था। उसने संतुष्टि निगाह डोगरा पर डाली और फिर अपनी रिवॉल्वर उसकी लाश पर ही फेंक दी। उसने अपनी पगड़ी, फिफ्टी और दाढ़ी मूछ भी अपने चेहरे से उतारकर रिवाल्वर के पीछे लाश पर उछाल दी। उसने जोर से लाश पर थूका। उसका इंतकाम पूरा हो गया था। एक पति के तौर पर जिस जिल्लत और रुसवाई का शिकार उसे होना पड़ा था, कम से कम उसका बदला उसने ले लिया था। उसके साथ दगाबाजी करने वाली उसकी बीवी और उस पर जुल्म ढाने वाला उसका यार दोनों जहन्नुम रसीद हो चुके थे। लेकिन वह अपनी तमाम दुश्वारियों के बाद भी सलामत था। मौत का निशाना तक बन चकने के बावजूद सलामत था। शायद यही ऊपर वाले का इंसाफ है। वाहे गुरु सच्चे पातशाह। वह होठों में बुदबुदाया जिसके सिर ऊपर तू स्वामी, वो दुख कैसे पावे। फिर दोबारा डोगरा की लाश पर निगाह डाले बिना वह वहां से बाहर निकल गया। समाप्त। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें।